जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन है। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे होंगे, बहुत बेहतरीन होंगे। और प्यारे बच्चे, गागर में सागर बहुत शानदार सीरीज आप लोगों के लिए चल रही है SSC GD के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए। और प्यारे बच्चे, ये हमारा फाइनल रिवीजन होता है। आप सब लोगों ने बहुत मेहनत की है, आप सब लोगों ने इतिहास को पढ़ा और प्यारे बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ा, आपकी परीक्षा के लिए सफिशियंट भी है। और प्रश्नों की बात करें, मैं आपको बता चुका हूं कि हिस्ट्री एक माइनर यानी बोले तो एक छोटा हिस्सा है SSC GD के टोटल एग्जाम का, लेकिन एक एक प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। और प्यारे बच्चे, जो भी आपने पढ़ा है अब तक, जहां कहीं से भी पढ़ा है, थ्योरी क्लासेस जो भी आपने की है या नोट्स जो भी आपने पढ़े हैं, ये गागर में सागर आप प्यारे बच्चे अपने एग्जाम से पहले जरूर करके जाना। जो भी मैं आपको प्यारे बच्चे इसमें डिलीवर करूं वो जरूर आप एक बार रीड आउट करके जाएंगे, ठीक है। तो एक बार एक मुस्कुराहट के साथ में, एक स्माइल के साथ में लिखेंगे भैया वी आर रेडी। और प्यारे बच्चे 170 क्वेश्चन की एक क्लास हम लोग बहुत अच्छे से और बहुत शानदार तरीके से, यानी टोटल 170 क्वेश्चन आपके लिए होंगे और जिसमें हम लगभग सारे मेजर क्वेश्चन आपके कवर कर रहे होंगे। तो एक बार शुरू करेंगे प्यारे बच्चे आपका आज के पहले प्रश्न को। और पहला क्वेश्चन है, शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना की गई है। जो शास्त्रीय संगीत है, अगर हम बात करें संगीत को किस में बताया गया है, ऋग्वेद में, अथर्ववेद में, यजुर्वेद में या फिर सामवेद में। तो आप कहेंगे भैया ऋग्वेद में तो आपका अगर हम बात करें मंत्रों की बात की गई है। अथर्ववेद की हम प्यारे बच्चे अगर आपसे बात करते हैं तो अथर्ववेद में आपका जादू टोना, वशीकरण, कृषि आदि की बात की गई है। यजुर्वेद में युद्ध संबंधित मंत्र हैं प्यारे बच्चे। और संगीत के बारे में किसमें बताया गया है, सामवेद में बताया गया है। मैं आपसे पूछना चाहूंगा सामवेद को पढ़ने वाले को क्या कहते हैं? जो सामवेद के मंत्रों को पढ़ता है उस पढ़ने वाले को क्या कहा जाता है या वो पढ़ने वाला क्या कहलाता है, ठीक है। इसका प्यारे बच्चे उपवेद मत भूलना और उपवेद आप किसी का मत भूलना। उपवेद की बात करते हैं तो कौन सा है आपका, गंधर्व वेद है। कौन सा है? गंधर्व वेद है। और इसी का ब्राह्मण ग्रंथ अगर मैं बात करूं आपसे कि सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है, तो आप कहेंगे पंचविश है और षड्विश है। क्या बोलेंगे? पंचविश है प्यारे बच्चे और आपका षड्विश है। और इसके अलावा आपका छांदोग्य आता है, जैमिनी आता है, किसका है वो, इसी के हिस्से हैं। होत्रा होत्रा होत्रा, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है, वो सारे बच्चे गलत हैं। और जिन बच्चों का आंसर आ रहा है प्यारे बच्चे उद्गाता एकदम से सही है। नीरज प्रतापगढ़ सही आंसर देते हुए। पोल क्रिएट करते रहो।
ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन संख्या प्यारे बच्चे टू, उपनिषद शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? उपनिषद, आपने उपनिषद पढ़े तो प्यारे बच्चे उप का मतलब क्या होता है आपका? उप धन निषद। उप का मतलब आ, निषद मतलब निकट। गुरु के निकट बैठ करके ज्ञान प्राप्त करना, क्या मतलब होता है इसका? पास बैठना। क्या अर्थ होता है प्यारे बच्चे इसका? इसका अर्थ होता है पास बैठना। उपनिषदों की कुल संख्या की बात करें तो कितने होंगे? बोलेंगे उपनिषदों की भैया जी अगर हम कुल संख्या की बात करते हैं तो कुल संख्या इसकी है 108। क्या बोलेंगे? 108 उपनिषद हैं। और उपनिषद को हम ब्रह्म विद्या, कभी ना भूलना, उपनिषद को ही हम ब्रह्म विद्या, कई बार पूछता है आपसे ब्रह्म विद्या के नाम से किसको जाना जाता है या वेदांत के नाम से किसको जाना जाता है, तो वेदांत और ब्रह्म विद्या हम किसको बोलते हैं? उपनिषद को कहते हैं। उपनिषद के बारे में सारी जानकारी प्यारे बच्चे रखते होंगे। आगे चलते हैं, क्या बोलेंगे? याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? जो याज्ञवल्क्य और प्यारे बच्चे गार्गी, मैंने आपको बताया था याज्ञवल्क्य एक बहुत विद्वान व्यक्ति थे, गार्गी एक विदुषी थी, इन दोनों के संवाद हैं, यानी गार्गी ने प्रश्न किए हैं और याज्ञवल्क्य ने उनका जवाब दिया है। तो इसका वर्णन किसमें है? बृहदारण्यक उपनिषद में है। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। बृहदारण्यक क्या है? बृहद यानी कि बड़ा, ये सबसे बड़ा उपनिषद है। क्या है ये? ये सबसे बड़ा उपनिषद है। और प्यारे बच्चे मैं आपसे पूछूं सबसे छोटा उपनिषद कौन सा है, तो क्या आंसर आएगा? आप कहेंगे सबसे छोटा भैया जी मांडूक्योपनिषद है। क्या कौन सा है? मांड्यू, क्या बोलोगे? मांडूक्योपनिषद। मांडूक्योपनिषद है आपका जो सबसे छोटा उपनिषद है, सबसे छोटा उपनिषद है। अब यहां पर एक महत्वपूर्ण बात आती है, अगर मैं आपसे पूछूं कि जैसे संवाद इन्होंने दे दिया, अगर कठोपनिषद की हम बात करते हैं तो कठोपनिषद में कौन सा संवाद दिया गया है, तो आप कहेंगे भैया जी इसमें यम नचिकेता संवाद दिया गया है। ज्वालोपनिषद की प्यारे बच्चे मैं आपसे बात करूं तो आप कहना इसमें चार आश्रम बताए गए। बोला ना, व्यक्ति को 25 वर्ष तक ब्रह्मचारी, 25 से 50 तक आपका गृहस्थ, और गृहस्थ के बाद में प्यारे बच्चे क्या फिर वानप्रस्थ 50 से 75, और फिर 75 से 100 संन्यास ग्रहण कर लेना चाहिए। तो ज्वालोपनिषद में क्या बताए गए हैं? चार आश्रम बताए गए हैं। क्या बताए गए हैं? इसमें चार आश्रम बताए गए हैं। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते बहुत पूछा जाता है प्यारे बच्चे। सत्यमेव जयते तो क्या बोलेंगे? ये मुंडक उपनिषद से लिया गया है भैया। कहाँ से? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। और वहीं पर इसमें प्यारे बच्चे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है आपसे, निष्काम कर्म, क्या बोलेगा? निष्काम कर्म के बारे में कौन से उपनिषद में बताया गया है?
क्या बोलते हैं कि बिना कर्म की भावना के आपको काम करना चाहिए, आपको कर्म फल की चिंता नहीं होनी चाहिए। ये ईशा उपनिषद है, जिसको हम क्या बोलते हैं? ईशोपनिषद कहते हैं। क्या बोलते हैं? ईशोपनिषद जिसको हम कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, सर्वाधिक प्राचीनतम पुराण कौन सा है? सबसे पुराना, यानी कि अगर बात करें प्यारे बच्चे जो सबसे ही पुराना पुराण है, तो पुराण अगर हम बात करते हैं तो पुराणों की संख्या कितनी है? जैसे वेद की संख्या चार है, वेदांग की संख्या छह है। वेदांग बोलते हैं शिक्षा, कल्प, ज्योतिष, व्याकरण, निरुक्त, छंद, तो छह हमारे वेदांग हैं। वही हम बात करें पुराण, तो सबसे पुराना पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण है। क्या बोलेंगे? और पुराणों की संख्या प्यारे बच्चे कितनी बोलेंगे आप? पुराण की संख्या कितनी है? क्या बोलोगे? पुराणों की संख्या भैया जी अठारह है। कितनी है? पुराणों की संख्या है अठारह। अच्छा मुझे बताएं, जैसे मैंने आपसे कहा था कि एसएससी आजकल विष्णु, भगवान विष्णु के अवतारों से बहुत क्वेश्चन पूछ रही है, तो प्यारे बच्चे एक बार बोलेंगे भगवान विष्णु के कितने अवतार हैं? तो क्या बोलोगे? भगवान विष्णु के अवतार कितने हैं प्यारे बच्चे? तो आप कहेंगे उनके अवतार हैं भैया दस। प्राचीनतम पुराण पूछा आपसे, पूछ ले सबसे बड़ा पुराण, सबसे बड़ा पुराण कौन सा है? तो आप कहेंगे सबसे बड़ा पुराण है जी स्कंद पुराण। कौन सा है प्यारे बच्चे? स्कंद पुराण सबसे सबसे बड़ा है। अच्छा, जब मत्स्य पुराण की बात आती है तो तब बात आती है भगवान विष्णु के पहले अवतार की। इनके पहले अवतार कौन है प्यारे बच्चे? तो आप कहना मत्स्य है पहले अवतार। क्या बोलोगे? मत्स्य यानी मछली, जिनको हम मत्स्य अवतार बोलते हैं। मछ मतलब मछली के रूप में भगवान विष्णु का ओरिजिन हुआ। फिर आपका वराह अवतार इनका आता है और आपका तीसरा इनका आता है प्यारे बच्चे कूर्मा अवतार। क्या बोलते हैं इसको? कच्छप भी हम बोलते हैं, कछुआ भी हम बोलते हैं। फिर नरसिंह का अवतार आता है और अभी एसएससी की बात करें तो वामन अवतार सबसे ज्यादा पूछा गया है। भगवान विष्णु जिन्होंने ढाई डग में पूरी पृथ्वी नाप ली थी, याद है? जो राजा बलि थे, राजा बलि जो अपने आप को दानवीर समझते थे, उनको घमंड हो गया तो भगवान विष्णु ने कैसे उनको ज्ञान दिया। तो क्या बोलोगे? पांचवा अवतार कौन है? वो वामन है। छठे अवतार बताएंगे प्यारे बच्चे कौन है? सातवें अवतार आप मुझे बताएंगे, आठवें, नौवें और दसवें अवतार जिनका आना अभी बाकी है। तो छठे अवतार कौन है? वो भगवान परशुराम है। सातवें अवतार भगवान श्री राम है। आठवें अवतार प्यारे बच्चे भगवान श्री कृष्ण है। कौन है? भगवान श्री कृष्ण है। नवे अवतार बुद्ध जी को माना गया है और दसवें अवतार कल्कि, जिनका आना अभी बाकी है। कहते हैं जब कल्कि आएंगे तो ये कलयुग खत्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक नई दुनिया का ओरिजिन होगा, एक नई दुनिया का उदय होगा। तो क्या बोलेंगे? वो कल्कि अवतार होगा। निम्नलिखित में से कौन त्रिपिटक में शामिल नहीं है?
त्रिपिटक बहुत अच्छे से आप त्रिपिटक के बारे में जानते होंगे कि त्रिपिटक का संबंध भैया जी बौद्ध धर्म से है। किससे है? बौद्ध धर्म से है त्रिपिटक। और अगर हम त्रिपिटक की बात करते हैं तो क्या सुत्तपिटक उसमें आता है? हाँ जी। विनय पिटक आता है? हाँ जी। अभिधम्म पिटक आता है? तो कौन सा नहीं आता? बुद्ध पिटक नाम का कोई पिटक नहीं है। क्या बोलेंगे? बुद्ध पिटक नाम का कोई भी पिटक भैया जी नहीं है। सुत्त पिटक भगवान बुद्ध के शिष्य थे आनंद, इन्होंने इसका संकलन किया। विनय पिटक की हम बात करेंगे प्यारे बच्चे, उपाली इनके शिष्य थे, इन्होंने इसका संकलन किया। और अभिधम्म पिटक प्यारे बच्चे ये मोगली पुत्र थे। कौन थे? ये मोगली पुत्र थे, इन्होंने क्या किया, इसका आपका संकलन किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है। और सुत्त पिटक की बात करें तो इसमें बुद्ध के उपदेश हैं। क्या बोलोगे? बुद्ध के उपदेश, जो भगवान बुद्ध ने उपदेश दिए वो प्यारे बच्चे, और साथ में धार्मिक जो भी विचार हैं, जो धार्मिक विचार हैं वो किसमें है आपका? वो सुत्त पिटक में है। अच्छा, विनय पिटक कहता है कि जो भिक्षु होंगे और जो भिक्षुणी होंगे उनके अनुशासन के नियम क्या होंगे। तो आपका विनय पिटक में क्या दिया है? अनुशासन के नियम दिए हैं। क्या दिए हैं? डिसिप्लिन के नियम इसमें दिए हुए हैं प्यारे बच्चे। और अभिधम्म पिटक की अगर हम बात करें तो इसमें संघ के नियम दिए हैं, जो बौद्ध संघ होता है उसके नियम इसमें बताए गए हैं। ठीक है। अच्छा, मैंने आपको एक शब्द बताया था कि त्रिपिटक को हम और क्या कहते हैं, त्रिपिटक को और किस नाम से जाना जाता है। और अभी एसएससी एमटीएस ने पूछा था कि पाली, क्या बोलेंगे, पाली कैनन के नाम से किसको जाना जाता है। तो त्रिपिटक को प्यारे बच्चे, क्योंकि बौद्ध धर्म की भाषा पाली है, तो पाली कैनन किसको बोलते हैं, तो आपका आंसर आएगा पाली कैनन भैया जी त्रिपिटक को ही कहते हैं। एक प्यारे बच्चे अंगुत्तर निकाय है, ठीक है, अंगुत्तर निकाय याद रखेंगे। इसमें क्या बताया गया है आपका, अंगुत्तर निकाय में बताया गया है भिक्षुओं को उपदेश। जो भिक्षु थे उनको बुद्ध जी ने क्या उपदेश दिए, क्या उनको डायरेक्शन उन्होंने बताई, ये अंगुत्तर निकाय में बताया। अच्छा, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, मुझे बताओ अंगुत्तर निकाय में और क्या बताया गया है? बड़ी एक चर्चित चीज बताई गई है इतिहास की, तो आप कहेंगे भैया वही बताया गया है जो जैन धर्म के भगवती सूत्र में बताया गया है। तो वो क्या है? आप कहेंगे सोलह महाजनपदों के बारे में बताया गया है। इसके बारे में सोलह महाजनपदों के बारे में बताया गया है। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है जिसका जोड़ा एकदम से सही है? मध्य पाषाण काल की कुछ जगह दे रखी है और उनकी अवस्थिति दे रखी है। आदमगढ़ होशंगाबाद में है, भीमबेटका महाराष्ट्र में है, पलामू मध्य प्रदेश में है और गिदलूर ये कर्नाटक में है।
तो अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, इसमें आदमगढ़ जो है होशंगाबाद में मध्य प्रदेश में एकदम से सही दिया गया है। किसमें? मध्य प्रदेश में एकदम से सही है। भीमबेटका महाराष्ट्र में नहीं है, मध्य प्रदेश में है। पलामू सारे बच्चों को पता होना चाहिए, पलामू कहाँ है? झारखंड में है। और गिदलूर कहाँ पर है? ये आंध्रा में है। कहाँ पर है? आंध्रा प्रदेश में। यानी ना कर्नाटक गलत हो गया और पलामू मध्य प्रदेश भी गलत हो गया। तो कुछ स्थलों की प्यारे बच्चे हम बात करें, इसमें बड़े इंपॉर्टेंट है। महदहा, क्या बोलेंगे? मध्य पाषाण काल का महदहा स्थल कहाँ पर है? तो महदहा स्थल आप बोलेंगे भैया जी वो यूपी में है। कहाँ पर है? यूपी में है। तारू तारू कहाँ पर है? तारू तारू ये नए आपका एकदम से रिसेंट के क्वेश्चन है, असम में है। कहाँ पर है? असम में है प्यारे बच्चे। कोल्डी हवा आप बताएंगे, ये आपको पता होना चाहिए। कोल्डी हवा जो स्थल है ये प्यारे बच्चे कहाँ है? चोपानी माडो मैं आपसे पूछूं, चोपानी माडो कहाँ पर है ये आप बताएंगे। मेहरगढ़ मैं आपसे पूछ लूं, मेहरगढ़ बहुत पूछा जाता है, ये कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो कोल्डी हवा क्या बोलोगे भैया जी? चौपानी माडो दोनों के दोनों यूपी में है। कोल्डी हवा से क्या कि किस साक्ष्य मिले थे? धान के साक्ष्य मिले थे। और मेहरगढ़ कहाँ पर है प्यारे बच्चे? ये पाकिस्तान में है। मेहरगढ़ कहाँ पर है? ये पाकिस्तान। नेक्स्ट, नवदा टोली किस राज्य में अवस्थित है? नवदा टोली एक प्यारे बच्चे आपका क्या बोलेंगे स्थल है, पुरातात्विक स्थल। ये किस राज्य में है? गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश में है? क्योंकि नवदा टोली से क्या प्राप्त हुआ है? यहां से फसल के साक्ष्य प्राप्त हुए। क्या प्राप्त हुआ है? फसल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं प्यारे बच्चे। गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या एमपी में है। क्या बोलोगे? एमपी में। ऐसे ही फसल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट है। इनाम गांव, क्या बोलोगे? इनाम गांव कहां पर है? बोलेंगे एक बार, इनाम गांव स्थल पुरातात्विक कहां पर है? नेवाशा कहां पर है प्यारे बच्चे? और ताम्रवती कहां पर है? क्या बोलेंगे? ताम्रवती कहां पर है? तो इनाम गांव और नेवासा की अगर हम बात करते हैं, दोनों के दोनों महाराष्ट्र में है। और ताम्रवती कहां पर है प्यारे बच्चे? ये आपका राजस्थान में है। कहां पर है? ये आपका राजस्थान में है। चलो भाई नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा है जिसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? मैंने आपको बताया था छोटे पत्थरों का प्रयोग माल को, उसको बोलते हैं माइक्रोलिथिक। और चालकोलिथिक किसको बोलेंगे? तो पुरापाषाण काल को बोलेंगे, नवपाषाण काल को बोलेंगे या ताम्रपाषाण युग को। किसको बोलते हैं? आपका ताम्रपाषाण युग को कहते हैं। ताम्रपाषाण यानी कि जब तांबा प्रयोग हुआ। अच्छा मुझे बताएं एक बार, मनुष्य द्वारा प्रयोग की गई पहली प्यारे बच्चे धातु कौन सी थी? तो आप कहेंगे भैया अगर पहली धातु आपसे पूछे तो आप कहेंगे तांबा।
तांबे के बाद में मनुष्य कहाँ पर आया? तांबे के बाद में मनुष्य कांसा की तरफ बढ़ा और कांसे के बाद में फिर लोहा। तो क्या बोलोगे? पहले कॉपर था, कॉपर के बाद में ब्रॉन्ज पर आ गए। तो ब्रॉन्ज क्या है? ये अलॉय है, ये एक अलॉय है, कॉपर और टिन से मिलकर के बनता है, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो प्यारे बच्चे अगर आपसे पूछे पहली धातु, तो धातु में आंसर लिखना तांबा, लेकिन पूछ ले पहली मनुष्य द्वारा प्रयोग की गई मिश्र धातु कौन सी थी, तो आप कहेंगे वो कांसा थी, क्योंकि कांसा एक मिश्र धातु है, एक अलॉय है। लोहा, तो प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे? चाकोलिथिक क्या बोलते हैं आपका? ताम्रपाषाण युग को बोलते हैं। हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? हड़प्पा के बारे में जानकारी आपको कैसे प्राप्त होती है? बोलेंगे एक बार शिलालेखों से, पक्की मिट्टी की मोहरों पर जो अंकित लेख हैं, पुरातात्विक खुदाई से, या फिर उपरोक्त सभी से प्राप्त होती है। तो शिलालेख मिले हैं क्या? नहीं जी भैया, पक्की मिट्टी की मोहरों पर अंकित लेख है नहीं। पुरातात्विक खुदाई, तो जानकारी का सबसे इंपोर्टेंट प्यारे बच्चे सोर्स क्या है कि एक्सकेवेशन किया जाए। क्या किया जाए? पुरातात्विक खुदाई की जाए। ठीक है, तो पुरातात्विक खुदाई जो है ये सबसे अच्छा स्रोत है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? जो हड़प्पा की जगह पर, ये सारी चीजें आपके प्यारे बच्चे फिंगर टिप्स होनी चाहिए। कुछ भी मैं आपको बताता हूं वो चीजें आपको तैयार करनी होंगी। ठीक है, बोलेंगे एक बार। चन्हुदड़ो क्या हड़प्पा का स्थल है? कोट दीजी क्या हड़प्पा का स्थल है? सोहगोरा और देशलपुर, तो क्या बोलेंगे भैया हमने सोहगोरा नहीं पढ़ा है। क्या बोलेंगे? सोहगोरा हमने नहीं पढ़ा है। चन्हुदड़ो की बात करते हैं, ये सिंधु नदी पर पाकिस्तान में है। कहां पर? सिंध पाकिस्तान। कोट दीजी की बात करें सिंधु पाकिस्तान, और देसलपुर ये बहादुर नदी पर कहाँ है प्यारे बच्चे? गुजरात में है। कहाँ पर? बहादुर नदी पर गुजरात में है, तो सोहगोरा नहीं है। अगर मैं आपसे पूछ लूं क्या कुणाल एक स्थल है, ये किस राज्य में है? मैं आपसे पूछूं रंगपुर किस राज्य में है? मैं पूछूं अमरी किस भारतीय राज्य में है? तो कुणाल आप कहेंगे हरियाणा में है, रंगपुर आप कहेंगे भैया जी ये गुजरात में है, अमरी भारत के किस राज्य में? एक बार कमेंट सेक्शन में बोलोगे। अमरी मैंने आपको अपने ही हाथ से प्यारे बच्चे लिखाया है। तो अमरी जो स्थल है क्या बोलोगे भैया जी भारत में नहीं है, ये पाकिस्तान में। कहां पर है? पाकिस्तान में ये है। देखो कुछ बच्चों का आंसर आता हुआ पाकिस्तान एकदम से सही, कुछ ने हरियाणा राजस्थान ही बता दिया। ऐसा मत करो, जो तुम नहीं जानते हो ना उसको कमेंट में नहीं लिखना है, ठीक है। जो जानते हो उसको भी मत लिखो, लेकिन आपको आज के बाद अगर ये प्रश्न आता है तो गलत नहीं करना है, ठीक है।
मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? भारत के गुजरात राज्य में, भारत के पंजाब राज्य में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में प्यारे बच्चे जो लरकाना जिला है, कौन सा? लरकाना जिला में स्थित है। पंजाब में क्या है आपका प्यारे बच्चे? रोपड़ है। क्या है? पंजाब में रोपड़ है। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कालीबंगन पहले तो ये बताओ प्यारे बच्चे किस राज्य में है? तो आपका आंसर आएगा चट्टान कटौती की वास्तुकला के लिए जाना जाता है, बंदरगाह के लिए भैया इसको जाना जाता है, कपास की खेती के लिए इसको जाना जाता है, या मिट्टी के पात्रों के लिए इसको जाना जाता है। तो क्या आंसर आएगा? आप कहेंगे भैया कालीबंगन से मिट्टी के प्राप्त प्राप्त हुए, क्या बोलेंगे? पात्र। और किस नदी के किनारे है ये? घग्गर नदी के किनारे है। किसके? घग्गर नदी के किनारे है। राजस्थान में अमलानंद घोष जी ने इसकी खोज की थी और सबसे प्रमुख था यहाँ पर जुते खेत। क्या बोलोगे? जुते खेत, ठीक है। बेलनाकार मोहर कहाँ से प्राप्त हुई थी? बेलनाकार मोहर ये आपकी प्यारे बच्चे कालीबंगन से प्राप्त हुई। अग्निकुंड कहाँ से मिले थे? अग्निकुंड ऊंट की हड्डी की अगर हम बात करें तो ऊंट की हड्डी ये कहाँ से प्राप्त हुए थे प्यारे बच्चे? तो आप कहेंगे भैया ये हमको प्राप्त हुए कहाँ से? कालीबंगन से प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? मैंने आपको बताया था पूरी हड़प्पा सभ्यता के जो नगर थे वो दो भागों में विभाजित थे। सिर्फ एक नगर था जो प्यारे बच्चे तीन भागों में विभाजित था, वो कौन सा था? वो धोलावीरा था। अच्छा बोलो धोलावीरा किस नदी के किनारे? तो क्या बोलोगे? धोलावीरा भैया जी लूनी नदी के किनारे है और लूनी नदी के किनारे ये कहाँ पर है? गुजरात में है। यहाँ से सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मिली धोलावीरा से, खेल के मैदानों के साक्ष्य मिलते हैं यहाँ से। खेल के मैदान यहाँ पर थे। और प्यारे बच्चे जो नेवले की मूर्ति मिली है, नेवले की मूर्ति बनी मिली है आपका, जो किसकी बनी हुई थी? पत्थर की बनी हुई थी। ये कहाँ से मिली है? धोलावीरा से। तो क्या बोलोगे? धोलावीरा से हमको ये प्राप्त होता है। अच्छा मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे, पानी की निकासी की व्यवस्था जो ड्रेनेज सिस्टम था उसकी एक बेहतरीन व्यवस्था ये कहाँ से मिलती है हमको? पानी की निकासी की व्यवस्था ये प्यारे बच्चे हमको कहाँ से प्राप्त होती है? बोलेंगे एक बार पानी की निकासी की व्यवस्था बोलेंगे फटाफट से यहीं से प्राप्त होती है भैया। कुछ बच्चे तो लोथल कह रहे हैं, नहीं प्यारे बच्चे गलत हो जाएगा, लोथल को बंदरगाह के लिए जाना जाता है। बहुत बढ़िया, धोलावीरा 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 धोलावीरा, बहुत गजब, बहुत शानदार। क्या बोलेंगे? यहीं से प्राप्त होती है। ये सबसे अच्छा उत्तर लिखा है सबसे छोटे शब्दों में। कौन है नाम दिखाएंगे? यहीं से, काजल गौतम, वेरी गुड बच्चा। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए।
और नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर दे। हड़प्पा, लोथल, कालीबंगन और मोहनजोदड़ो। देखेंगे प्यारे बच्चे, हड़प्पा से क्या मिला हमको? समाधान। लोथल से हमको गोदीबाड़ा, यही तो था लोथल प्यारे बच्चे, जो प्यारे जहां से क्या बंदरगाह निर्मित था, जहां से हम व्यापार करते थे। कालीबंगन से क्या मिला है? जुते हुए खेत मिले हैं। मोहनजोदड़ो से मोम, इसको क्या बोलते हैं, वैक्स मेथड से बनी हुई नर्तकी की ब्रॉन्ज कांसे की नर्तकी की मूर्ति मिली है। हड़प्पा से समाधान मिले हैं। तो one two four three, one two four three, चौदह का ऑप्शन डी एकदम से सही हो जाएगा। हड़प्पा कहाँ पर है प्यारे बच्चे? पाकिस्तान में हो गया। लोथल की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, गुजरात में हो गया। कालीबंगन की अगर हम बात करते हैं राजस्थान में हो गया। और मोहनजोदड़ो भी कहाँ हो गया? पाकिस्तान में हो गया। पाकिस्तान बोले या ना पाकिस्तान बोले, एक ही बात है। हड़प्पा कालीन स्थलों से अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? वो कौन सी धातु है जो हड़प्पा कालीन स्थलों से नहीं मिली है? तांबा, स्वर्ण, चांदी और लोहा। क्या बोलोगे भैया? लोहे की प्राप्ति नहीं हुई है। वो एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। कैसी थी ये? आपका ब्रॉन्ज से रिलेट करती थी, कांस्य युगीन सभ्यता थी। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे आएंगे। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। समाज मात्र सत्तात्मक था, कैसे लिपि जाती थी, आपका दाएं से बाएं किस तरह हम इसको लिखते थे, ठीक है। भावचित्रात्मक इसको हम बोलते हैं, पिक्टोग्राफी इसको हम कहते हैं। कॉमन चीजें हैं। कौन से देवता की पूजा करते थे? पशुपति, कुबड़ वाला बैल इनके लिए प्रिय, प्रिय था, उर्वरता की देवी की पूजा ये प्यारे बच्चे करते थे। तो क्या बोलेंगे, कौन सी लिपि है? तो क्या कहेंगे भैया, लिपि अज्ञात है, ये लिपि आज तक पढ़ी नहीं जा सकी। तो क्या बोलेंगे, ये क्या है आपकी अज्ञात है। ठीक है, फिर से डी आया। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंध रखता है? ब्राह्मण ग्रंथ अभी बताया था ना मैंने आपको, जैसे सामवेद के मैंने आपको बताए थे कि सामवेद का भैया आपका कौन सा है, जैमिनीय भी होता है, छांदोग्य भी होता है, पंचविश है, षडविश है। तो किससे? ऋग्वेद का। ऐतरेय है क्या? क्या गोपथ है? तो गोपथ तो आप कहेंगे भैया ये तो अथर्ववेद का है। किसका है? अथर्ववेद का है। शतपथ की अगर हम बात करते हैं ये यजुर्वेद का है। किसका है? यजुर्वेद का है प्यारे बच्चे, ठीक है। तैत्रेय भी किसका है? यजुर्वेद का है। तो ऐतरेय और ऐतरेय के साथ में कौशिक की, क्या बोलोगे भैया? याद है? एक बार थम्स अप करके मुझे बताओ तो सही, एक बार थम्स अप करके बोलो भैया पता है हमको। प्लीज प्यारे बच्चे रिक्वेस्ट है, अभिषेक यादव जी, गोकुल कहाँ हो तुम, प्लीज कोई बात नहीं, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, नहीं ये कोई ब्लॉक करने की जरूरत नहीं है, मान जाए ये बच्चे हैं, बस आप अपने आप को, आपका समय इतना नहीं बचा है, बड़े ध्यान से लिखें, ठीक है। तो दिक्कत।
वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं। जो वैशेषिक दर्शन है, आप सारे बच्चों को पता होगा जो हिंदुस्तान का दर्शन है प्यारे बच्चे, उसको हम षड दर्शन या सट दर्शन यानी छह दर्शन उसमें आते हैं। छह दर्शनों में से वैशेषिक दर्शन जो है, इसके प्यारे बच्चे कौन हैं? तो आप कहेंगे कपिल मुनि तो भैया जी ये सांख्य दर्शन के हो गए। किसके हो गए? ये आपका सांख्य दर्शन के हो गए। और अक्षपाद गौतम की अगर हम बात करें तो ये न्याय दर्शन के हो गए। वैशेषिक दर्शन के हैं उलूक कणाद, और पतंजलि ऋषि ने क्या दिया था? आपका योग दर्शन दिया था। दर्शन का मतलब उसको आगे प्रोसीड करना। ऐसा नहीं है इन्होंने योग शुरू किया, योग पहले से था लेकिन उसको एक सूत्र में प्रो दिया। किसमें? एक सूत्र में, सांख्य को, न्याय को। ऐसे ही दो और हैं हमारे, एक तो पूर्व मीमांसा, बहुत पूछा जाता है, पूर्व मीमांसा दर्शन किसने दिया आप बताएंगे, और एक बार बोलो उत्तर मीमांसा दर्शन किसने दिया है। तो पूर्व मीमांसा पूछे या उत्तर मीमांसा पूछे, तो पूर्व मीमांसा किसका है? ये जैमिनी का है। और उत्तर मीमांसा प्यारे बच्चे किसका है? ये बादरायण का है। किसका है? बादरायण का है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, जिसका जोड़ा सही नहीं है? अंग, अब अंग नाम से आप समझ गए होंगे, मैं आपसे पूछूं अंग क्या है, बॉडी पार्ट मत बता देना, आप कहोगे अंग भैया एक क्या है, महाजनपद है, और महाजनपदों की राजधानी भी थी। तो अंग की क्या करते थे? चंपी करते थे, खोपड़ी की करते थे नहीं? बोलेंगे भाई फटाफट से। कोसल की प्यारे बच्चे अहिच्छत्र है क्या? नहीं, कोसल की तो है श्रावस्ती। क्या बोलोगे? कोसल की तो जी श्रावस्ती। याद है या नहीं है? वत्स की, वत्स कैसे हो, मत्स्य विराट है। एक तुमसे पूछूंगा मैं, और एक का अगर तुमने उसका उत्तर सही बता दिया तो मैं समझ जाऊंगा तुम्हारे सारे याद है। अश्मक जो सबसे दक्षिणी महाजनपद था, महाजनपदों के बारे में भगवती सूत्र में बताया गया, आपका अंगुत्तर निकाय में इनकी संख्या कितनी थी महाजनपदों की? सोलह महाजनपद थे। कौन सी में? छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, छह सौ बीसी में इनका एग्जिस्टेंस था। प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, बहुत बढ़िया। पोटली जी, पोटली, पोटली, हाँ पोटली बोलो या क्या बोलो, पोर्टल बोलो। तो ये पोटली, पोर्टल, पैठान ये किसकी थी? ये अस्मक की, इसी के नाम है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन भयानक सेना का स्वामी कहा जाता? और एक प्रॉमिस लिख के जाओ, बोलो भैया प्रॉमिस पेपर से पहले जाएंगे तो पढ़ के जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चे, फिर से रिपीट कर रहा हूं, ठीक है।
क्या बोलेंगे, किसे उग्रसेन या भयानक सेना का स्वामी कहा जाता है? तो महापद्मनंद को, घनानंद को, शिशुनाग को या फिर बिंबिसार को कहा जाता है। ये राजाओं के नाम सुने सुने से लग रहे हैं या नहीं? बोलेंगे भाई घनानंद बता रहा है एक बच्चा, क्या नाम है इसका? एम्पायर 47। तुम्हारा एम्पायर खत्म कर दूंगा भाई मैं। महापद्मनंद, इन्हीं को हम बोलते हैं अपरो परशुराम। ठीक उत्तर देना मेरे दोस्त, अपरो परशुराम किसकी उपाधि है? अपरो परशुराम इन्हीं की उपाधि है। सर्व छत्रांतक किसकी उपाधि है आपका प्यारे बच्चे? क्या बोलेंगे? सर्व छत्रांतक इन्हीं की उपाधि है। और साथ में एक राट किसकी उपाधि है? एक राट महापद्मनंद की उपाधि है। ठीक है, तो महापद्मनंद ने कौन सा वंश स्थापित किया था आप सबको पता है। आपका मगध की अगर हम बात करते हैं, अच्छा मगध की राजधानी तो बता दो, मगध की राजधानी क्या थी? सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। तो आप कहेंगे भैया मगध पर चार वंश हुए, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश। तो शिशुनाग के बाद में आया नंद वंश, उसी नंद वंश के संस्थापक हैं महापद्म नंद। बोलेंगे भाई बहुत बढ़िया भाई, बहुत गजब, बहुत शानदार। गिरिब्रज बोल रहे हैं, पाटलिपुत्र बोल रहे हैं, एकदम से ठीक है। राजगृह भी जो बच्चे कह रहे हैं एकदम से सही है। तो नंद वंश के संस्थापक थे प्यारे बच्चे, लेकिन महापद्म नंद के बारे में एक चीज आपको पता होनी चाहिए, महापद्म नंद की जो कलिंग विजय है, क्या महापद्म नंद ने अशोक की तरह ही कलिंग को जीता था, और इसकी जो कलिंग विजय है उसका उल्लेख कहाँ मिलता है हमको? हाथी गुम्फा अभिलेख में मिलता है। अब एक बार बोले हाथी गुम्फा जो स्क्रिप्ट था प्यारे बच्चे, ये किसने लिखाया था? तो आप कहेंगे भैया कलिंग के एक शासक थे खारवेल, खारवेल ने इसको लिखवाया था। ठीक है, और महापद्म नंद के बाद में घनानंद याद है। घनानंद की क्या उपाधि है? इसको बोलते हैं अग्रमीज। क्या बोलते हैं इसको? अग्रमीज या जितेंद्र मीज इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? अग्रमीज या जितेंद्र मीज या जितेंद्र मीज। क्या बोलोगे? जितेंद्र मीज इसको हम कहते हैं। ठीक है, और घनानंद के बारे में आपको पता होना चाहिए कि भारत में जब सिकंदर का आक्रमण हुआ था तब किसका शासन था? तब घनानंद का शासन था। ठीक है? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? अगर हम बात करें प्यारे बच्चे जो जैन तीर्थंकर हैं, तीर्थंकर शब्द जैन धर्म से जुड़ा हुआ है और 24 तीर्थंकरों में से अधिकतम को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ है? सम्मेद शिखर पर प्राप्त हुआ है। ठीक है, पार्श्वनाथ बताएंगे प्यारे बच्चे कौन से नंबर के तीर्थंकर थे, तो मुझको एक उम्मीद जगेगी कि हमारे बच्चों को ये याद है। तो आप कहेंगे भैया ये 23वें तीर्थंकर थे और इन्होंने कितने नियम दिए थे? 4 नियम दिए थे, याद है ना? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। पांचवा नियम किसने दिया था? तो पांचवा नियम ये तो आप जानते हैं महावीर स्वामी जी ने दिया, लेकिन बताओ वो नियम कौन सा था? पांचवा नियम उन्होंने क्या दिया था? तो आप कहेंगे भैया उन्होंने नियम दिया था ब्रह्मचर्य का। किसका नियम दिया था? ब्रह्मचर्य का नियम उन्होंने दिया था। ठीक है, स्यायवाद का सिद्धांत किससे संबंध रखता है? चारवाक से, जैन से, बौद्ध से या फिर साख्य से? तो स्यायवाद किसका एक अंग है प्यारे बच्चे? चारवाक, क्या बोलोगे? ये जैन धर्म का एक सिद्धांत है। क्या बोलेंगे? ये जैन धर्म का एक सिद्धांत है। जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? जो श्वेतांबर संप्रदाय है उसके संस्थापक कौन थे? बोलेंगे एक, बोलेंगे, बात कर लेंगे प्यारे बच्चे। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत शानदार। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है ए बी बी। मैंने आपको कई बार बताया श्वेतांबर से तो स्थूलभद्र याद रखो ना। अच्छा मुझे बताओ जैन संगति कितनी हुई थी? तो जैन संगति प्यारे बच्चे, जैन संगति दो हुई। क्या बोलोगे? जैन संगीति कितनी हुई आपका? जैन संगति भैया जी दो हुई, ठीक है। पहली कहां पर हुई? पाटलिपुत्र में हुई। कहां पर? पाटलिपुत्र में हुई। दूसरी कहां पर हुई? दूसरी हुई वल्लभी गुजरात में हुई। और पहली के अध्यक्ष कौन थे? ये स्थूलभद्र ही थे, ठीक है। और वल्लभी जो दूसरी हुई थी इसके अध्यक्ष कौन थे? देवर्धि क्षमा श्रवण थे। अच्छा भद्रबाहु कौन सी शाखा के लिए है? ये दिगंबर है। दिगंबर जानते हो ना, जो दक्षिण में चले गए थे आपका, कहाँ चले गए थे? दक्षिण में। एक क्वेश्चन पूछूं, बड़ा अच्छा प्रश्न है। वो कौन व्यक्ति है जिसने श्वेतांबर शाखा का प्रचार दक्षिण में जाकर किया था? तो जो पढ़ चुके होंगे उनको पता होगा, बड़ा शानदार सा उत्तर दे दो। सामान्य ज्ञान की बहुविकल्पीय बुक कब तक आएगी भैया? अभी समय लगेगा प्यारे बच्चे, उस पर काम चल रहा है, अभी उसको लिखा जा रहा है। वेरी गुड, बहुत शानदार। तो गौतम बुद्ध की मां किस वंश से संबंधित थी? शाक्य वंश से, माया वंश से, लिच्छवी वंश से या कोलिय वंश से? तो लिच्छवी से कौन है प्यारे बच्चे? ये तो थी महावीर स्वामी की माता। क्या बोलोगे? महावीर स्वामी की माता। इनके पिता शुद्धोधन शाक्य वंश से थे। लेकिन अगर हम बात करते हैं माता कौन थी इनकी माता? महामाया। तो महामाया का संबंध कौन से वंश से था? वो प्यारे बच्चे कोलीय वंश से संबंध रखते। कौन से से? कोलीय वंश से संबंध वो रखती थी। नेक्स्ट, निम्न को सही सुमेलित कीजिए। जन्म दिया हुआ है महात्मा बुद्ध जी का, प्रथम प्रवचन दिया हुआ है, महाबोधि दिया हुआ है, त्याग दिया हुआ है। तो बोलेंगे ये कुछ प्रतीक चिन्ह है या नाम है जिनसे आप लोगों को मिलान करना है। तो क्या बोलेंगे? जन्म, महात्मा बुद्ध जी के जन्म को किससे जोड़ा जाता है? प्रथम प्रवचन तो जो सारनाथ में उन्होंने दिया, ऋषिपत्तनम में, तो उसको तो हम धर्म चक्र प्रवर्तन बोलते हैं। कितनी घटनाएं थी? चार। महात्मा बुद्ध जब घर छोड़ करके गए, महाभिनिष्क्रमण, जब ज्ञान प्राप्त हुआ तो संबोधि, पहला उपदेश दिया तो धर्म चक्र प्रवर्तन, और जब ये इनकी मृत्यु हो गई तो महापरिनिर्वाण। जन्म का प्रतीक क्या है प्यारे बच्चे? ये कमल है। जैसे मैंने आपको बताया था गर्भ में आने का प्रतीक सफेद हाथी है। महाबोधि प्यारे बच्चे इसके लिए क्या हो जाएगा आपका? बोधि वृक्ष हो जाएगा और त्याग का घोड़ा हो जाएगा। तो क्या बोलेंगे? चार, चार, दो, एक और तीन हो जाएगा। चार, दो, एक और तीन, यानी ऑप्शन डी प्यारे बच्चे एकदम से सही हो जाएगा। नेक्स्ट, बौद्ध ग्रंथ मध्यम निकाय किस भाषा में है? बौद्ध ग्रंथ मध्यम निकाय, अब अच्छे बच्चे जानते हैं मध्यम निकाय क्या है। ये सुत्त पिटक का एक भाग है। मैंने बताए थे सुत्त पिटक के पांच इंपॉर्टेंट भाग होते हैं। दीघ निकाय होता है, मध्यम निकाय होता है आपका प्यारे बच्चे, दीघ निकाय होता है, मध्यम निकाय होता है, अंगुत्तर निकाय, खुंदक निकाय आदि। ये कौन कौन से निकाय हैं? और एक निकाय मैंने छोड़ दिया, उस निकाय का नाम बताओ। मैंने बोला दीघ निकाय, मध्यम निकाय आपका प्यारे बच्चे, दीघ निकाय, मध्यम निकाय, एक अंगुत्तर निकाय और प्यारे बच्चे एक मैंने आपसे बोल दिया, अब की बार बोल दूं चौथा और संयुक्त निकाय। अब एक बार छोड़ दिया पांचवा संयुक्त। देखो बहुत सारे बच्चों ने संयुक्त लिख दिया, इस बार मैंने संयुक्त बोल दिया है। <laughs> तो मध्यम निकाय किस भाषा में है? तो बौद्ध ग्रंथ किसमें है? पाली में। लेकिन अगर हम जैन की बात करते हैं तो इनकी भाषा कौन सी है प्यारे बच्चे? इनकी भाषा है प्राकृत। क्या बोलोगे? इनकी भाषा भैया जी प्राकृत है। नेक्स्ट, सुमेलित करेंगे, इधर संगति दे रखी है और इधर अध्यक्ष दे रखे हैं। बहुत बढ़िया। खुंदक निकाय में पांच सौ उनचास कथाएं हैं। बहुत बढ़िया, <laughs> वेरी गुड। बजक बजक, अब की बार तो लिख दिया कई सारे बच्चों ने, खुंदक छोड़ा है। ठीक है, आगे आएंगे। सुमेलित कीजिए, प्रथम बौद्ध संगति, द्वितीय बौद्ध संगति, तृतीय बौद्ध संगति और चौथी बौद्ध संगति प्यारे बच्चे। और किस किस से इसका मिलान होगा तो क्या बोलेंगे भैया? प्रथम बौद्ध संगति के समय अध्यक्ष महाकश्यप, दूसरी के समय सब्बाकामी, तीसरी के मोगलीपुत्र और चौथे के वसुमित्र, ये तो लिखे हुए हैं। और चौथी में उपाध्यक्ष और आपको पता होने चाहिए अश्वघोष थे। क्या बोलोगे? अश्वघोष इसमें उपाध्यक्ष थे। ये तो सीधा सीधा मिलान हो गया, एक दो तीन चार। ये जानते हो प्यारे बच्चे कि ये कब कब हुई हैं? पहली वाली की बात करें तो चार सौ तिरासी बीसी में हुई, जब महात्मा बुद्ध जी की मृत्यु हो गई। दूसरी की बात करें तीन सौ तिरासी बीसी में हुई। अगर तीसरी की बात करें तो दो सौ पचपन बीसी में हुई। और चौथी की बात करें तो पहली शताब्दी में हुई। कब? पहली शताब्दी में हुई प्यारे बच्चे। और अगर हम बात करें किसके समय? अजातशत्रु, दूसरी कालाशोक, तीसरी अशोक और चौथी कनिष्क के समय पर हुई। स्थल की बात करें राजगृह, वैशाली, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी कुंडलवन में हुई। ठीक है, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, आर वी पी के। कोई दिक्कत? अच्छा जी, नेक्स्ट, महाभिभाषा शास्त्र के रचयिता कौन है? वो कौन व्यक्ति हैं जिन्होंने महाभिभाषा शास्त्र को लिखा है? वसुमित्र हैं, असंगत हैं, नागार्जुन हैं, या फिर अश्वघोष होंगे? या फिर अश्वघोष होंगे। बौद्ध धर्म की बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है और बहुत पूछी भी जाती है। क्या बोलेंगे? बिल्कुल प्यारे बच्चे, छह मिलियन की फैमिली ये आप लोगों की वजह से संभव हो पाई है। तो क्या बोलेंगे? वसुमित्र।
तुम ही हो, मतलब वो नहीं बोलते मेरी आशिकी अब तुम ही हो, <laughs> ये वाला सीन है तुमसे। बहुत बढ़िया। तो क्या बोलेंगे? वसुमित्र की है। अगर बौद्धों की और प्यारे बच्चे अगर हम बात करते हैं, जैसे एक पुस्तक है आपकी वासवदत्ता, क्या बोलोगे? वासवदत्ता एक पुस्तक है। एक है स्वप्न वासवदत्ता। तो थम्स अप करके उत्साह से बताओ कि कौन बता देगा इन दो जटिल प्रश्नों के उत्तर। इन पुस्तकों के लेखक कौन है? सौदरानंद के तो शायद बता सकते हैं बहुत सारे बच्चे। सौदरानंद के लेखक कौन है? बुद्ध चरित को किसने लिखा है? ये बौद्ध दर्शन की कुछ पुस्तकें हैं। बौद्ध चरित को किसने लिखा है? तो वासवदत्ता किसने लिखी है? सुबंधु ने लिखी है। किसने? सुबंधु ने। स्वपनवास दत्ता प्यारे बच्चे किसने लिखी है? भास ने। सौदरानंद किसने लिखी है? प्यारे बच्चे अश्व घोष ने लिखी है। और साथ में बुद्ध चरित भी किसने लिखी है? वो आपका अश्व घोष ने लिखी है। बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं, ठीक है। मिलिंद पन्हो, मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में, किन किन के बीच का ये संवाद है? तो क्या बोलेंगे? मिलिंद पन्हो। तो मिलिंद किसको कहा गया? आप कहेंगे मिलिंद कहा गया भैया जी किसको? मिनांडर को कहा गया। अच्छा, मिनांडर एक विदेशी शासक है, तो विदेशी शासकों में किससे इसका संबंध है? तो आप कहेंगे कि मिलिंद, राजा मिलिंद और किससे चर्चा हुई? उसकी नागसेन से हुई, बौद्ध भिक्षु नागसेन से उसकी चर्चा हुई। और प्यारे बच्चे इसके बारे में जो अभिलेख लिखता है उस अभिलेख का क्या नाम है? सिनकोट अभिलेख है। कौन बताता है इसके बारे में? सिनकोट अभिलेख, ठीक है, सिनकोट अभिलेख इसके बारे में बताता है, ठीक है। ये एक इंडो ग्रीक शासक थे। क्या थे ये? हिंद यूनानी शासक थे, एक विदेशी शासक। इंडो ग्रीक समझते हो ना, हिंद यूनानी। भारत आने वाले विदेशियों में पहले कौन आए? पहले ईरानी आए, फिर यूनानी आए। यूनानियों के बाद में प्यारे बच्चे कौन आए थे आपके? हिंद यवन आए थे, फिर आपके शक आए थे, फिर पहलव आए थे, फिर कुषाण आए थे। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? नेक्स्ट है, नैनार कौन थे? गुरुजी आप उदास क्यों लग रहे हैं? नहीं भैया मैं बिल्कुल उदास नहीं, रोहित कुमार, बस मेरी आंखें बहुत ज्यादा थकी हुई हैं और कुछ नहीं है। <laughs> उदास नहीं हूँ, मेरी आंखें बहुत ज़्यादा, आप लोगों को दिख रहा होगा आंखें मेरी सूजी हुई हैं, आंखें थकी हुई हैं मेरी बहुत ज़्यादा, ऐसे मतलब पलक लग जाती है ना बहुत देर तक <laughs> ऐसी स्थिति है। नैनार कौन थे? शैव थे, शक्त थे, वैष्णव थे या सूर्य उपासक थे? तो आप कहेंगे नैनार थे भैया भगवान शिव के उपासक। कौन थे? भगवान शिव के उपासक थे। और जो वैष्णव थे उनको हम बोलते हैं आलवार या प्यारे बच्चे अलवार हम कहते हैं। तो कई बार पूछा जाता है कि नैनार संतों की संख्या कितनी है, तो क्या बोलोगे? नैनार संख्या में थे तिरसठ और अलवार थे प्यारे बच्चे संख्या में बारह।
ठीक है, तो नैनार कौन थे? जो लोग भगवान शिव की पूजा करते थे, अलवार भगवान विष्णु को पूजने वाले। तो इन्हीं के लिए भक्ति आंदोलन चला था। भक्ति आंदोलन इन दोनों के बीच के मतभेदों को खत्म करने के लिए चला। तो कभी भी पूछे भक्ति आंदोलन किसके लिए चला प्यारे बच्चे, तो नयनार और अलवार के बीच के मतभेद को खत्म करने के लिए ये चला था। भारत में अशोक का शासनकाल था, जो सम्राट अशोक है उनका शासनकाल कब से कब तक, रिमाइंड करें और बेहतरीन सा एक उत्तर। तो आप कहेंगे भैया मौर्य साम्राज्य, इतनी मैंने तुम्हें ये चीजें कराई है ना। मौर्य साम्राज्य की अगर हम बात करते हैं 322 से चला दो सौ अट्ठानवे तक, दो सौ अट्ठानवे से तीन सौ बाईस से दो सौ, सॉरी, तीन सौ बाईस से दो सौ अट्ठानवे तक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। फिर दो सौ अट्ठानवे से दो सौ तिहत्तर कौन आया था आपका? वो आया था बिंदुसार। और बिंदुसार के बाद में दो सौ उनहत्तर से दो सौ बत्तीस कौन बैठा था? वो अशोक बैठा था। लेकिन प्यारे बच्चे क्या हम इस ऑप्शन को चुने या फिर चुने भैया दो सौ उनहत्तर से लेकर के दो सौ बत्तीस? तो मेरी बात सुनना ध्यान से, अगर दो सौ उनहत्तर से दो सौ बत्तीस दिया हुआ है ये तभी चुनेंगे। लेकिन अगर हम बात करते हैं दीपवंश जैसे या जो बौद्ध ग्रंथ है या सिंगली अनुश्रुति की बात करते हैं, सिंगली अनुश्रुति आज भी दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस मानती है। अगर ये हमारा ऑप्शन होगा तो ये चुनेंगे, और अगर हम चुनने लग गए अभी उपरोक्त में से कोई नहीं, तो आप कहेंगे यूपीपीसीएस ने इसको गलत माना है, यूपीपीसीएस ने सही उत्तर माना है कि विकल्प में दो सौ उनहत्तर को इसीलिए हटाया गया क्योंकि वो आपसे दो सौ तिहत्तर को जानना चाहता था। ठीक है, कोई दिक्कत? अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है? अशोक के बारे में प्यारे बच्चे आपको पता होना चाहिए सब कुछ। बोलेंगे एक बार कि अशोक दो सौ उनहत्तर बीसी में गद्दी पर बैठा, दो सौ इकसठ में अपनी गद्दी पर बैठने के आठवें वर्ष उसने कलिंग पर आक्रमण किया, जो तेरहवें शिलालेख में बताया गया है। तो तृतीय मुख्य शिलालेख में बताया गया है या द्वितीय में? तो क्या बोलेंगे भैया दूसरे में बताया गया है। अच्छा, कितने उनके नाम आप जरा बताएंगे मुझे, कौन से दक्षिण के राज्य थे? क्योंकि अशोक का साम्राज्य बहुत बड़ा था, दक्षिण में इसका नहीं था। तो क्या बोलेंगे? तो कौन सा था भैया? एक तो चेर के बारे में बताया, एक चोल के बारे में बताया, एक पांड्या के बारे में बताया, एक प्यारे बच्चे आपका सत्यपुत्र जिसको आप केरल कहते हैं, सत्यपुत्र के बारे में बताया। तो ये दूसरे में बताया। तीसरे में प्यारे बच्चे अधिकारियों को दौरा कराने के बारे में बोला कि अधिकारी क्या करेंगे, अधिकारी भ्रमण करेंगे, दौरा करेंगे। अगर हम बात करें नवे शिलालेख की, तो इसमें समारोहों की निंदा की उसने, बहुत सारे समारोहों की निंदा कर दी, ठीक है।
और तेरहवा आप जानती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कलिंग कलिंग विजय को बताया गया है। किसको? कलिंग विजय को। और ऐसे ही आप चौथा मत भूलना कि अशोक ने क्या किया था चौथे में, उसने बोला था भेरी घोष की जगह धम घोष। भेरी घोष कैसी नीति थी उसकी? तो आप कहेंगे भैया भेरी घोष का मतलब था कि अशोक ने अशोक ने युद्ध की नीति को छोड़ करके, युद्ध की नीति त्याग करके शांति की नीति, बौद्ध का मार्ग अपना लिया था। ठीक है, आगे मौर्य साम्राज्य का विभाजन सात वर्गों में विशेष तौर पर उल्लिखित है। जो मौर्य समाज का सात वर्गों में विभाजन हुआ, ये कहां पर बताया गया है? सात वर्गों में बांट दिया, 118 जनजाति बता दी, अट्ठावन नदी बता दी, दो प्रकार के अधिकारी बताए थे, एग्रोनोमई और एरिस्टोनोमई। एग्रोनोमई को बोला था कि वो कृषि और किससे संबंधित है? सड़क से संबंधित है। एरिस्टोनोमई को बोला था वो उद्योग और व्यापार से संबंधित है। तो प्यारे बच्चे, ये कहां पर बताया गया? ये मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका में बताया गया है। किसमें? मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका में, क्योंकि इसमें लिखा गया एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र के प्रशासन की जानकारी उसने दी थी। क्या बोला था भैया उसने प्रशासन को? तो पहले तो उसने पाटलिपुत्र को ही बोला। अच्छा, पाटलिपुत्र को क्या बोला है जरा बताएंगे मेगस्थनीज ने? मेगस्थनीज की पुस्तक है ना इंडिका, मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, तो आप क्या बोलेंगे? पाटलिपुत्र को भैया जी उसने पाली ब्रोथा कहा है। पूछा गया क्वेश्चन है एसएससी के द्वारा कि आपका क्या बोलेंगे, मेगस्थनीज ने पाटलिपुत्र को क्या कह करके पुकारा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पाली ब्रोथा, और पाली ब्रोथा के साथ में उसने बोला कि इनका जो समाज था वो केंद्रीकृत था, यानी सेंट्रलाइज्ड था। क्या बोला? केंद्रीकृत समाज इनका था। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। कौन सा केंद्र था शिक्षा का जो सबसे प्रसिद्ध था? एक बार बोले। वैशाली था, नालंदा था, तो नालंदा तो गुप्त वंश के समय पर डेवलप हुआ। तक्षशिला था क्या, या फिर उज्जैन था? तो आप कहेंगे आचार्य चाणक्य यहीं पर तो थे, प्रोफेसर कहां पर थे वो? आपका चाणक्य, जिनको हम प्यारे बच्चे विष्णुगुप्त कौटिल्य भी कहते हैं, ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, चौथा नाम बता सकते हैं, तो विष्णुगुप्त भी कहते हैं और कौटिल्य भी हम कहते हैं। इनको आचार्य चाणक्य जी को चौथा नाम बताएं तो क्या बोला जाता है उनको? भारत का मैकियावेली, भारत का मैकियावेली। तो याद रख लेना, मौर्य काल में शिक्षा के अठारह, क्या बोलेंगे, शिक्षा के प्यारे बच्चे, सॉरी अठारह नहीं, अठारह तीर्थ थे ये हम कह सकते हैं। तो प्रसिद्ध केंद्र शिक्षा के क्या है प्यारे बच्चे आपका, वो तक्षशिला था। तीर्थ क्या होते थे? तीर्थ इनके अधिकारी थे, जिसमें से दो अधिकारी आपको हमेशा पता होने चाहिए। वो दो अधिकारी कौन से हैं प्यारे बच्चे? एक तो समावर्ता।
मौर्य काल में समावर्ता अधिकारी का क्या कार्य था और एक आटविक का क्या कार्य था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं। समावर्ता था राजस्व विभाग का प्रमुख, जैसे अकबर के समय पर था ना, टोडरमल के पास कौन सा विभाग था? राजस्व विभाग। आटविक प्यारे बच्चे ये किसका था? ये वन विभाग का प्रमुख था। इसका वन विभाग का प्रमुख था। निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? मैकियावेली के प्रिंस से किसकी तुलना की जाती है? कालिदास का मालविकाग्निमित्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, सॉरी कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ठीक है, उधर भी इकोनॉमिक्स आ जाएगा, वात्स्यायन का कामसूत्र और तिरुवल्लूर का तिरुकुरल। देखो पहली बात तो ये चारों किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है, चारों ऑप्शन में जो लिखी हुई हैं आपको पता होनी चाहिए। तो किससे तुलना करती हैं? कौटिल्य का अर्थशास्त्र। तो जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसी को देख करके मैकियावेली ने, मैकियावेली क्या बोलते हैं, उसने प्रिंस पुस्तक की लिखी और प्रिंस पुस्तक जिसमें स्टेट के बारे में उसने बताया कि राजा कैसा होना चाहिए, राजा का जनता के प्रति कैसा व्यवहार होना चाहिए, ठीक है। भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? बोलेंगे भी। सबसे पहले मैंने बोला इंडो ग्रीक शासक आए, फिर प्यारे बच्चे आपका शक आए, शकों के बाद में पहलव आए, पहलवों के बाद में प्यारे बच्चे कुषाण आए। कौन आए? पहलवों के बाद में कुषाण आए। आपसे पूछ रहा है गोल्डन कॉइन ये सबसे पहले किसने चलाई थी? कुषाणों ने चलाई या हिंद यवन शासकों ने चलाई? तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आता हुआ शक, कुछ का कुषाण है, कुछ का बी, बी ज्यादा बच्चों का आंसर आ रहा है, तो क्या बोलेंगे? इंडो वैक्ट्रिन। तो हिंद यूनानी शासकों ने चलाई थी, हिंद यूनानी शासकों ने प्यारे बच्चे चलाई थी। कुषाणों ने तो प्यारे बच्चे शुद्ध सोने के सिक्के चलवाए हैं, ठीक है। अच्छा, इन्होंने चांदी के सिक्के भी चलवाए थे क्या? हाँ जी। तो इन्होंने जो चांदी के सिक्के चलवाए, उन चांदी के सिक्कों को हम क्या कहते थे? तो चांदी के सिक्के इन्होंने द्रम भी चलवाए थे, ये भी याद रखें। सोने के सिक्के तो चलवाए ही, चांदी के सिक्के द्रम भी इन्होंने चलवाए थे। तो दिक्कत बोलेंगे भाई फटाफट से, बोलते रहो भी थोड़ा थोड़ा बीच में, एकदम से डेडिकेशन के साथ पढ़ रहे हो। <laughs> अच्छी बात है, ऐसे ही पढ़ना चाहिए हमेशा। वेरी गुड, मान लेते हो तुम बात, मतलब वेरी गुड। आगे आएंगे। शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में अठहत्तर ईस्वी में हुआ था? तो आप कहेंगे भैया कनिष्क के समय पर हुआ था। कनिष्क के समय प्यारे बच्चे, क्योंकि कनिष्क अठहत्तर एडी से लेकर के एक सौ दस एडी तक गद्दी पर रहा है। और कनिष्क कौन है प्यारे बच्चे? कुषाण वंश का संस्थापक, कौन, सॉरी कुषाण वंश से इसका संबंध था, संस्थापक तो कुजुल कुडफिसेस है। अच्छा, मुझे दो व्यक्ति आप बता दें जो कनिष्क के दरबार में रहते थे, बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। दो व्यक्ति आप बता दें जिसमें से एक तो मुझे याद आ रहे हैं और बाकी मैं भूल रहा हूं इसमें, तो मैं उम्मीद करूंगा आप प्यारे बच्चे मुझे याद दिलाएंगे। एक तो चरक बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत बढ़िया।
बहुत शानदार चरक लिख रहे हैं आप सब लोग। चरक तो मैं लिख चुका हूँ, तेनालीराम इनके दरबार में नहीं है भैया, तेनालीराम साउथ से हैं, तेनाली रामाकृष्णन। बहुत बढ़िया, नागार्जुन, नागार्जुन भारत का आइंस्टीन जिनको कहते हैं, बहुत गजब। धन्वंतरी जो बच्चे लिख रहे हैं वो इनके दरबार से नहीं है प्यारे बच्चे, धन्वंतरी तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार से थे। आगे आएंगे, प्राचीन काल के भारत पर आक्रमण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? तो यूनानी पहले आए, फिर शक आए, फिर कुषाण आए, यूनानी आए, फिर कुषाण आए, फिर शक आए, शक आए, फिर यूनानी आए, फिर कुषाण आए। तो आप कहेंगे भैया जी सबसे पहले तो हकामनी साम्राज्य के ईरानी आए, ईरानियों के बाद यूनानी आए, यूनानियों के बाद हिंद यवन आए, ठीक है, और हिंद यवन के बाद फिर आए आपके शक आए, शकों के बाद में प्यारे बच्चे फिर पहलव आए और फिर कुषाण आए। तो ईरानी तो दे नहीं रखे, यूनानी दे रखे हैं, यूनानियों के बाद इंडो ग्रीक तो दे नहीं रखे, शक दे रखे हैं, पहलव दे नहीं रखे, कुषाण दे रखे हैं। तो ऑप्शन ए क्या है हमारा प्यारे बच्चे एकदम से सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे आएंगे, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, सूची एक और सूची दो। एक तो है प्यारे बच्चे राजवंश और इधर दे रखी है उनकी राजधानी। शुंग वंश की राजधानी कौन सी थी, सातवाहन वंश की राजधानी कौन सी थी, कदम्ब शासकों की राजधानी कौन सी थी, या फिर जो चंदेल शासक थे उनकी राजधानी कौन सी थी। तो क्या बोलोगे आप? कहेंगे भैया शुंग शुंग वंश की जो राजधानी थी वो थी पाटलिपुत्र। और सातवाहनों की बात करें तो पैठन, जिसको प्रतिष्ठान हम कहते हैं। तो कदम्ब की कौन सी थी आपका? बनवासी थी। और चंदेल शासकों की थी महोबा। यानी शुंग शासकों की क्या थी प्यारे बच्चे? पाटलिपुत्र चार, सातवाहनों की पैठन तीन, कदम की दो और एक, चार तीन दो एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? समुद्रगुप्त जो गुप्त वंश में प्यारे बच्चे आपका, अगर हम बात करते हैं किसकी, चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र था। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गद्दी पर आया और गद्दी पर आया तो पूरे भारत को रोंद डाला, पूरे भारत को रोंद डाला तो उत्तर भारत के कितने राजाओं को हराया ये आप बताएं, नौ की बारह। तो आप कहेंगे भैया कौन है, सॉरी ये क्वेश्चन कुछ और है। समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख पर कौन से राजा का जिक्र मिलता है, क्वेश्चन आपका ये है। ये उसके मतलब जो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख है, क्या बोलेंगे? प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख। तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख पर प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे? ये था आपका हरिषेण। किसने लिखा है? हरिषेण ने लिखा है, इस बात में तो कोई दिक्कत नहीं। तो क्या बोलेंगे, कौन से राजा का जिक्र मिलता है? जहांगीर का जिक्र।
इसका जहांगीर का जिक्र मिलता है। तो कितने राजाओं को हराया उसने? नौ प्लस बारह राजाओं को हराया। नौ राजा कहाँ के थे? उत्तर भारत के। और बारह राजा कहाँ के थे? दक्षिण भारत के थे। और प्यारे बच्चे, बहुत बार पूछा जाता है कि उसने कि दक्षिण के राजाओं के लिए कौन सी नीति का प्रयोग किया? तो दक्षिण के लिए उसने किया ग्रहण मोक्षानुग्रह। क्या बोलोगे? ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति। यानी ये जीतता तो था साम्राज्य को, लेकिन वापस उन्हीं को सौंप देता था। लेकिन आपसे कभी भी पूछे उत्तर भारत के लिए कौन सी थी, तो राज्य प्रशबोद्धरण थी। क्या बोलोगे? राज्य प्रशबोद्धरण की नीति इन्होंने अपनाई थी। कोई दिक्कत? और प्यारे बच्चे, परसों स्टैटिक जीके के बारे में जानते हो या नहीं? मैंने आपसे पहले ही कहा था, जीएस में आप कोई भी विषय बहुत गहनता से पढ़े ना पढ़ें, हिस्ट्री, भूगोल या बात करें हम इकोनॉमिक्स, किसी भी विषय को महत्व आप देना दें, आपको कौन से विषय को महत्व देना है स्टैटिक जीके को, इस बात को लिख लेना। आपसे पहले से ही कहता आया हूँ, हिस्ट्री पर बहुत ज़्यादा समय आपको देने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वेरी गुड, बहुत शानदार। परसों सुबह तो कोई दिक्कत इस बात में? समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख। समुद्रगुप्त को हम प्यारे बच्चे भारत का नेपोलियन विंसेंट स्मिथ ने कहा, ये वीणा बजाता था, ये सारी बातें हम जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे निम्नलिखित में से सही सुमेलित करें। लेखक हैं और उनकी रचना है। शूद्रक की रचना, विशाखा दत्त, कालिदास की रचना और भवभूति की रचना। तो क्या बोलेंगे प्यारे बच्चे, शूद्रक की कौन सी रचना है आपकी? मृच्छ कटिकम है। क्या है? मृच्छ कटिकम है। विशाख दत्त की रचना कौन सी है प्यारे बच्चे? मुद्रा राक्षस है। ठीक है, कालिदास जी की विक्रमोर्वशीयम है, मेघदूत हो, ऋतु संहार हो, अभिज्ञान शाकुंतलम हो। भवभूति की कौन सी है? उत्तर रामचरित्र है। तो सीधे सीधे मिलान हो गए आपका, क्या बोलेंगे? वन टू का फोर भैया जी हो गया। वन टू का फोर नहीं, वन टू थ्री का फोर हो गया। आगे आए, लीलावती के लेखक थे। लीलावती जो पुस्तक है आपकी प्यारे बच्चे, उसके लेखक कौन थे? महावीराचार्य थे, हेमचंद्राचार्य थे, भास्कराचार्य थे या कालकाचार्य थे? तो क्या बोलोगे? भास्कराचार्य। कौन थे? भास्कराचार्य थे। क्या बोलोगे प्यारे बच्चे? भास्कराचार्य थे। अब मैं आपको कुछ पुस्तकें बताने जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कर्पूर मंजरी पूछ ले आपसे, कर्पूर मंजरी लगातार परीक्षाओं में पूछी जाती है। बताएंगे इसके लेखक कौन है? अच्छे सभी छात्र जवाब देंगे। काव्य मीमांसा मैं आपसे पूछ लूं प्यारे बच्चे, काव्य मीमांसा पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, थर्ड वन मैं आपसे पूछ लूं, नाट्य शास्त्र को किसने लिखा है? नाट्य शास्त्र को किसने लिखा है? चौथा मैं प्यारे बच्चे आपसे पूछ लूं, तारावली को किसने लिखा है? तारावली को किसने लिखा है? पांचवा मैं आपसे पूछ लूं, हस्त्यायुर्वेद, क्या बोलेंगे? हस्त्यायुर्वेद प्यारे बच्चे इसके लेखक कौन है? तो क्या बोलोगे? कर्पूर मंजरी भैया जी, कर्पूर मंजरी और काव्य मीमांसा ये किसकी हैं? ये दोनों की दोनों राजशेखर की हैं। किसकी हैं? राजशेखर की हैं। नाट्यशास्त्र भैया जी भरत मुनि का है। किनका है? भरत मुनि का है। तारावली प्यारे बच्चे आपकी किसकी रचना है? कल्याण वर्मन की रचना है। इनकी रचना है? कल्याण वर्मन की रचना है। और हस्तायुर्वेद किसकी रचना है आपका प्यारे बच्चे? क्या बोलेंगे भैया जी? ये पाला काप्य की रचना है। किसकी? पाला काप्य। जैसे आप सारे बच्चे जानते हैं, आयुर्वेद तो जानते हो कि वो चिकित्सा के बारे में बताता है, तो पशु चिकित्सा का वेद कौन सा है? तो ये हस्त्यायुर्वेद, ये पशु चिकित्सा का वेद है। क्या बोलेंगे? किस वेद को पशु चिकित्सा का वेद कहा जाता है? तो कौन सा है? हस्त्यायुर्वेद है। प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्णयुग कहा जाता है? कौन सा शासनकाल था जिसको प्यारे बच्चे स्वर्णयुग कहा जाता है? तो मौर्यों का था, शुंग का था, गुप्त का था या मगध का था? तो आप क्या बोलेंगे? आप कहेंगे भैया गुप्त वंश था। क्या था? गुप्त वंश था। क्योंकि इस समय पर विद्वान व्यक्ति बहुत हुए। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कितने बेहतरीन लोग रहते थे। एक एक व्यक्ति का नाम बताओ तो आप कहेंगे महाकवि कालिदास, वराहमिहिर जैसे गणितज्ञ, धन्वंतरी जैसे चिकित्सक और बेताल भट्ट जैसे जादूगर और ज्योतिष के जानकार छपड़क जैसे लोग, प्यारे बच्चे अमर सिंह जैसे लोग, आपका घटकर्पर जैसे लोग, तो इतने महान महान लोग रहते थे। आर्यभट्ट जैसे लोग इसी समय पर आए आपका। और अगर हम बात करें, इन्होंने बहुत सारे स्थापत्य कलाएं, मंदिर आदियों का निर्माण करवाया, तो ये भारतीय इतिहास का स्वर्णयुग माना जाता है इसको। तो इनका प्रमुख उद्योग कभी पूछ ले आपसे, गुप्त काल का प्रमुख उद्योग क्या था? तो प्रमुख उद्योग एक बार नोट करके रखेंगे कि वस्त्रों का उद्योग था। और शिक्षा के लिए प्यारे बच्चे यहाँ पर नालंदा था। नालंदा किसने बनाया था आपका? कुमार गुप्त ने। नालंदा कुमार गुप्त ने स्थापित किया था प्यारे बच्चे। और इनके तीन कर भी याद रख लेना, कर एक तो आपका वेष्टी कर था, वेष्टी टैक्स था, एक भट्ट कर था और एक प्यारे बच्चे आपका चाट कर था। क्या था? चाट। वेष्टी की अगर बात करते हैं ये बेगार पर लगता था। भट्ट कर की अगर हम बात करें प्यारे बच्चे ये पुलिस टैक्स था एक, और चाट कर था आपका जो लुटेरों पर लगता था, लूट के लिए, लुटेरों पर, ठीक है। इनका धर्म क्या था? ये वैष्णव था। अब आप सोचेंगे भैया वैग क्या आपका बेगार क्या होता है? बेगार का मतलब होता है जब आप किसी से जबरदस्ती कोई कार्य कराते हैं, यानी कोई बलात् श्रम है, किसी बच्चे आदि को आपने कार्य में रख लिया है, ठीक है, तो वो बच्चे से जो आप कार्य करा रहे हैं उसको प्यारे बच्चे आपका क्या कहेंगे? आप क्या कहते हैं उसको, क्या बोलते हैं उसको? आप कहेंगे कि उसको बेगार कहा जाता है। और धर्म इनका वैष्णव।
वर्धन वंश की शक्ति और प्रतिष्ठा का संस्थापक कौन था? वर्धन वंश, सोचो जरा, वर्धन वंश कौन सा है? तो वर्धन वंश आप कहेंगे भैया वर्धन वंश तो वो है जो आपका कहाँ था? थानेश्वर में था। अच्छा, थानेश्वर से ये लोग कहाँ आ गए थे? मुझे पहले तो यही बताएं, थानेश्वर भारत के किस राज्य में स्थित है? थानेश्वर से इन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी प्यारे बच्चे कन्नौज। कन्नौज जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है और थानेश्वर जो कि आपका हरियाणा में स्थित है। तो इनकी प्यारे बच्चे जो स्थापित किया है, ये स्थापित किसने किया था? या प्रभाकर वर्धन ने या फिर हर्षवर्धन ने? तो बोलेंगे शुरुआत इसकी प्यारे बच्चे जो की थी वो प्रभाकर वर्धन ने की थी, हर्षवर्धन ने नहीं। हर्षवर्धन ने तो इसको आगे चलाया है। हर्षवर्धन के समय थानेश्वर से ये कन्नौज आएंगे, क्योंकि कन्नौज पर जो हर्षवर्धन के बहनोई थे वो मोखरी वंश के थे, गृहवर्मन। क्या बोलोगे? मोखरी वंश के थे। ठीक है, तो जब उनका वंश उजड़ गया तब ये लोग यहां पर आए। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से सॉरी थानेश्वर से कहां स्थानांतरित की थी? तो कहां पर स्थानांतरित की थी प्यारे बच्चे? कन्नौज पर स्थानांतरित की थी। ठीक है, निम्न में से किसको द्वितीय अशोक के रूप में जाना जाता है? द्वितीय अशोक कौन है? तो क्या बोलेंगे? द्वितीय अशोक के रूप में जाना जाता है भैया जी समुद्रगुप्त को, चंद्रगुप्त मौर्य को, स्कंदगुप्त को या फिर हर्षवर्धन को। तो सेकंड अशोक कौन है आपका? आप कहेंगे हर्षवर्धन है। हर्षवर्धन के बारे में जो कुछ आप जानते हो उसको एक बार रिमाइंड करिए। जैसे 606 से 647 ये गद्दी पर बैठा, चाहे वो महामोक्ष परिषद हो, चाहे इसके दरबार में हैंसवांग आया हो, या फिर अगर हम बात करें इसकी नीतियों की, कैसे इसने दिवाकर मित्र की मदद से अपनी बहन को खोजा था, तो क्या बोलोगे? ये 606 से 647 हैं। ठीक है, इतने वर्षों का शासन किसका था आपका? द्वितीय अशोक के साथ साथ प्यारे बच्चे शिलादित्य। अच्छा बताइए शिलादित्य किसने कहा? तो आप कहेंगे शिलादित्य भैया जी वेन सांग ने कहा, जिसको हम बोलते हैं वेन सांग। किसने कहा था? वेन सांग ने कहा था। निम्न में से कौन सी रचना हर्ष द्वारा रचित नहीं है? कौन सी रचना है जो हर्षवर्धन द्वारा रचित है? ठीक है, तो रत्नावली की रचना की है क्या? नागानंद, हर्षचरित या फिर प्रियदर्शिका लिखा हो? तो आप कहेंगे हाँ जी, रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका। लेकिन हर्षचरित्र को किसने लिखा है? ये प्यारे बच्चे आपका बाणभट्ट ने लिखी है। किसने? बाणभट्ट ने लिखी है। और बाणभट्ट की पुस्तकें और कौन कौन सी? कादम्बरी, क्या बोलोगे? कादम्बरी नहीं भूलेंगे जी। चंडी शतक किसकी पुस्तक है? ये बाणभट्ट की पुस्तक है चंडी शतक। ठीक है, पूर्व पीठिका किसकी पुस्तक है? पूर्व पीठिका आपकी बाणभट्ट की पुस्तक है, जो एक दरबारी था। किसका? हर्षवर्धन का एक दरबारी था। ठीक है, आगे।
प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स नामक किसे नाम प्रदान किया गया था? प्रिंस ऑफ पिलग्रिम कौन है? जिसको हम बोलते हैं क्या आपका यात्रियों का राजकुमार। क्या बोलते हैं? यात्रियों का राजकुमार जिसको हम कहते हैं। रात्रियों का राजकुमार कौन कहलाता है? तो क्या बोलेंगे भैया जी, वो तो हेनस्वांग है। मेगस्थनीज जी ने इंडिका लिखी चंद्रगुप्त मौर्य के समय। फाहियान ये प्यारे बच्चे आपका चंद्र द्वितीय के समय पर आया था। इसकी रचना है फाक्यों की। कौन सी रचना है इसकी? फाक्यों की इसकी रचना है। और प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे, हेनस्वांग की रचना का नाम है सी यू की। क्या बोलोगे? सी यू की रचना किसकी है? ये हेनस्वांग की है। बस एक बार कमेंट सेक्शन में लिखें हेनस्वांग किस वर्ष में भारत आया था। तो बहुत जगह इसकी गलत डेट लिखी रहती है छह सौ उनतीस। आप हमेशा लिखेंगे प्यारे बच्चे 630 से 645। तो क्या बोलोगे? 630 से 645, यानी 15 वर्षों तक ये भारत में रहा और हर्षवर्धन को इसने शिलादित्य कह करके पुकारा है। ठीक है, चलो भाई सर पोल गलत लग रहा, पोल गलत लगा रहे हो क्या भाई निखिल? हैं सही है? अब की बार दिखाना कितने परसेंट बच्चे सही आंसर कर। चलो भाई इस वाले प्रश्न पर प्यारे बच्चे मैं आपके आंसर देखूंगा सबके कि कितने आंसर आप कर पा रहे हैं, कितनी मेहनत आपने अब तक की थी। प्राचीन भारत के विद्वानों साहित्यकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पाणिनि पुष्यमित्र शुंग के अधीन थे, अमर सिंह हर्षवर्धन से संबंधित हैं, कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित हैं। एक ठीक बता दो कौन सा ठीक है। टोटल क्वेश्चन कितने हैं? संगम शर्मा पूछ रहे हैं बेटा 170 है मेरे भाई, 170। क्या बोलोगे? तो पाणिनि क्या पुष्यमित्र शुंग के दरबार में थे? पुष्यमित्र शुंग के दरबार में थे पतंजलि, जिन्होंने इनके लिए क्या कराए थे? अश्वमेघ यज्ञ कराए थे। अमर सिंह क्या हर्षवर्धन के दरबार में? नहीं जी, ये तो भैया जी चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक थे, ठीक है नहीं, चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक थे। हाँ, कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है। तो कौन सा एक ठीक है? इसमें सिर्फ एक ठीक है, ठीक है, याद है ना प्यारे बच्चे। एक तो इनके दरबार में कौन थे? वराह मिहिर थे। कौन थे? वराह मिहिर, जो ज्योतिष से संबंधित रखते थे। वररुचि याद है, जिनका संबंध व्याकरण से था। जादूगर याद है, बेताल भट्ट। बेताल भट्ट कौन था? ये जादूगर था, ठीक है। तो अमर सिंह कौन थे प्यारे बच्चे? जो इन्हीं के दरबार में रहने वाले एक व्यक्ति थे जिन्होंने अमरकोश की रचना की थी। एक थे प्यारे बच्चे धन्वंतरी, चिकित्सा से। घटकर्पर थे एक, घटकर्पर का संबंध किससे था? काव्य रचना से था। एक महाकवि कालिदास थे, क्या बोलोगे, जिनको भारत का शेक्सपियर हम कहते हैं। एक शंकु थे और एक थे प्यारे बच्चे आपका क्षपणक। क्या बोलोगे? क्षपणक, ठीक है। क्षपणक थे आपका ज्योतिष सबसे ज्यादा पूछा गया है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहने वाले क्षपणक का संबंध किससे था? तो ज्योतिष से संबंध था। और जो शंकु है, शंकु का संबंध किससे था प्यारे बच्चे? तो हमेशा याद रख लेना शिल्प से, स्थापत्य से, जो आपका बिल्डिंग डिजाइनिंग होती है, आर्किटेक्चर होता है, उससे इनका संबंध था।
चलो भाई, राजशेखर अभी बताया, कर्पूर मंजरी और प्यारे बच्चे जिन्होंने काव्य मीमांसा लिखी, बाल रामायण भी इन्होंने लिखी, किस प्रतिहार शासक के दरबारी कवि थे? महेंद्रपाल प्रथम, नागभट प्रथम, मिहिर भोज या फिर वत्सराज। तो क्या बोलेंगे, किसके दरबार में आए प्यारे बच्चे? महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में आए, जो कौन थे? गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक थे। और इसकी जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? ये एहोल अभिलेख इसकी जानकारी देता है। क्या बोलोगे? एहोल अभिलेख इसकी जानकारी देता है। अगर संस्थापक बात करें प्रतिहार वंश के, वास्तविक संस्थापक कौन थे? तो वास्तविक संस्थापक आप कहेंगे नागभट्ट प्रथम थे। क्या बोलोगे? नागभट्ट प्रथम थे। इसी में प्यारे बच्चे आदि वराह क्या बोलते हैं, मिहिर भोज आते हैं। क्या बोलोगे इसमें? आदि वराह कौन है? आदि वराह प्यारे बच्चे इसमें आपका मिहिर भोज का वर्णन मिलता है। कौन थे? मिहिर भोज जी का वर्णन इसमें मिलता है, ठीक है। और एक याद रख लेना, एक बगदाद से आया था अल मसूदी, पूछते हैं अल मसूदी कहाँ से आया था? ये बगदाद से आया था। ये प्यारे बच्चे किसके समय पर आया था? तो आपका आंसर आना चाहिए कि भैया ये महेंद्र पाल प्रथम के समय पर आया था। इसके महेंद्र पाल फर्स्ट के समय पर ये आए थे, ठीक है। तो दिक्कत आगे आएंगे। चंदेल वंश की स्थापना किसने की थी? भारत में एक वंश हुआ है प्यारे बच्चे, चंदेल वंश। संस्थापक बहुत पूछता है, युद्ध बहुत पूछता है प्यारे बच्चे, सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं इनके पूछे जाने के। तो नन्नुक ने की है, वासुदेव ने, उपेंद्र ने या फिर कीर्तिवर्मन ने? तो बोलेंगे चंदेल वंश की स्थापना की है भैया नन्नुक ने। ऐसे ही प्यारे बच्चे कुछ वंश हैं, चेदी वंश में आपसे पूछ लूं तो आप कहेंगे महामेघवाहन थे। क्या बोलोगे? महामेघवाहन है जिन्होंने स्थापना की। इस कुषाण वंश आप बोलेंगे एक बार, कुषाण जितने आप जानते हो एक बार आप बताएंगे। कुषाण पूछ लूं मैं आपसे, मैं पूछ लूं गंग वंश के स्थापक कौन है, मैं आपसे पूछ लूं पाल वंश के संस्थापक कौन है, मैं आपसे पूछ लूं सेन वंश के संस्थापक कौन है, मैं आपसे पूछ लूं राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन है, मैं आपसे प्यारे बच्चे पूछ लूं चौहान वंश के संस्थापक कौन है। ठीक है, ये सभी आपको आंसर करने। तो कुषाणों के कौन थे प्यारे बच्चे? कुजुल कुडफिशेष हैं। क्या बोलोगे? ये थे आपका कुजुल कुडफिशेष है। गंग वंश की बात अगर हम करें, कुजुल कुडफिशेष है, हमेशा याद रखेंगे। अगर गंग वंश की बात करें तो तालकाड है। क्या बोलोगे? तालकाड है। पाल वंश के प्यारे बच्चे गोपाल हैं। और सेन वंश के क्या बोलोगे आपका? सेन वंश के सामंत सेन है। क्या बोलेंगे? सामंत सेन है। राष्ट्रकूट वंश के प्यारे बच्चे दंती दुर्ग है। क्या बोलोगे? दंती दुर्ग है। और चौहान के कौन थे प्यारे बच्चे? आपका वासुदेव है। क्या बोलोगे? वासुदेव है। क्या बोलोगे? वासुदेव है। ये याद रखने। नेक्स्ट, सेन।
सेन वंश का संस्थापक कौन है? सामंत सेन, लक्ष्मण सेन, विजय सेन या वल्लाल सेन? तो क्या बोलेगा भैया? आप कहेंगे भैया जी सामंत सेन है, सामंत सेन है। वेंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? वेंगी के चालुक्य भानुवर्धन है, विष्णुवर्धन है, विजयादित्य प्रथम है या फिर पुलकेशिन फोर्थ है, या फिर पुलकेशिन फोर्थ होगा। तो वेंगी के चालुक्य और वातापी के चालुक्य, तो जैसे हम बात करें किसकी, वातापी जिनको हम बादामी के चालुक्य बोलते हैं, बादामी के चालुक्य, इनके संस्थापक थे प्यारे बच्चे पुलकेशिन प्रथम, पुलकेशिन प्रथम। और इसी समय के कुछ अन्य वंश है आपके, तो क्या बोलोगे? वेंगी के चालुक्य वंश के विष्णुवर्धन हो गए। जैसे मैं बात करूं कलचुरी वंश था, इसके संस्थापक कौन है? जो भी कलचुरी कैलेंडर भी आया था, तो कलचुरी वंश के संस्थापक हैं कोक्कल। क्या बोलोगे? कोक्कल है, कोक्कल प्रथम जिसको हम कहते हैं, कोक्कल प्रथम। एक मैत्रक वंश था, इनका ही करीबी बहुत छोटा सा वंश था, तो मैत्रक वंश के संस्थापक कौन थे? तो आप कहेंगे भट्टारक थे। क्या बोलोगे? वो कौन थे प्यारे बच्चे? वो भट्टारक थे, मैत्रक वंश के संस्थापक। ठीक है, हाँ बिल्कुल हिस्ट्री फैक्ट्स एकदम ठीक लिख रहे हैं आप। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? पल्लव वंश का सिंह विष्णु, महेंद्र वर्मन, नरसिंह वर्मन या नरसिंह वर्मन द्वितीय थे। तो क्या बोलोगे भैया? तो पल्लव वंश और फिर इसके करीबी, तो पल्लव वंश के आप कहेंगे सिंह विष्णु थे। क्या बोलोगे? सिंह विष्णु थे। और गहड़वाल वंश आपसे पूछ लो, गहड़वाल वंश के संस्थापक कौन थे प्यारे बच्चे? सोलंकी वंश में आपसे पूछ लूं, सोलंकी वंश के संस्थापक कौन थे? मैं आपसे पूछ लूं परमार वंश के संस्थापक कौन थे? तो आप कहेंगे गहड़वाल वंश के तो भैया जी चंद्रदेव थे। सोलंकी वंश नहीं पता जिनको, वो लिखे मूलराज थे। कौन थे? मूलराज प्रथम थे। ठीक है, और आपका परमार वंश की अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, तो क्या बोलोगे? कृष्ण राज थे। कौन थे? कृष्ण राज थे। ठीक है, क्या बोलेंगे? कृष्ण राज थे। चोल शासक का नाम बताइए जिसने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त कर ली थी, वो कौन थे प्यारे बच्चे? वो चोल शासक कौन थे? राजराज प्रथम थे, राजेंद्र प्रथम थे, परांतक प्रथम थे या फिर आदित्य प्रथम थे? बोलेंगे भाई, तो क्या बोलोगे? ये है भैया राजराज प्रथम। कौन थे? राजराज प्रथम। अगर मैं चोल की बात करूं तो इनके संस्थापक कौन है चोल साम्राज्य के? कमेंट सेक्शन में प्यारे बच्चे एक बार सारे बच्चे आंसर करेंगे। चोल राज्य के संस्थापक या इनका प्रतीक साइन क्या था, तो, तो आप कहेंगे इनका प्रतीक था भैया जी बाघ। और सबसे इंपॉर्टेंट एक वेणी का युद्ध मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ, वेणी का युद्ध हमेशा याद रखें क्योंकि ये आपका कौन है? चोल लोग हैं और चोलों के खिलाफ इनके पड़ोसी थे। तो यहाँ पर एक शासक हुए करिकाल, जिनको कराईकल भी हम बोलते हैं। तो करिकाल ने क्या किया था आपका प्यारे बच्चे, चेर और पांड्यों के और साथ में इनके साथ ग्यारह शासक थे, इनको इकट्ठे हराया था। तो वेणी का ये युद्ध दक्षिण भारत में बहुत प्रचलित, याद रखेंगे। तो संस्थापक कौन है चोल के? बहुत सारे बच्चों का कमेंट सेक्शन में एकदम से सही आंसर आता हुआ विजयालय है। कौन है? विजयालय है। गंगकोंड चोलपुरम की स्थापना प्यारे बच्चे किसने की थी या ये उपाधि किसने धारण की थी आपका? गंगकोंड चोलपुरम, राजराज प्रथम, राजाधिराज, राजेंद्र प्रथम या फिर विजयादित्य? तो ये आप कहेंगे भैया ये तो राजेंद्र प्रथम, ये तो उंगलियों पे तुम्हारी होना चाहिए। क्या बोलोगे? आपका राजेंद्र प्रथम थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित तमिल ग्रंथों में से किसे लघुवेद की संज्ञा दी गई है? लघुवेद किसको कहा गया? तमिल साहित्य में बहुत प्रचलित है, मैंने आपको बताया कि इसको तमिल साहित्य का पांचवा वेद भी कहते हैं। जैसे चार वेद है ना, इसको पंचम वेद कहा जाता है। जैसे उत्तर भारत में नाट्य शास्त्र को माना जाता है पंचम वेद, ये दक्षिण में तमिल साहित्य में कहते हैं कि प्यारे बच्चे ये जो कुरल है, तिरुवल्लूर का तिरुकुलर, क्या बताया था मैंने आपको, इसको हम बोलते हैं तिरुकुरल, इसका नाम है ये पूरा। लेकिन इसके प्यारे बच्चे जो लेखक हैं, जो राइटर है, उसका नाम भी ऐसा ही है। क्या बोलेंगे उसको? तिरुवल्लुवर है। तिरुवल्लुवर कौन है? इसके लेखक हैं। तो यही है पंचम वेद। शिल्पाधिकारम का लेखक कौन था? एक पुस्तक लिखी गई। ये प्रश्न आप देखोगे ना, पिछले अगर हम बात करें एसएससी के दिल्ली पुलिस 2020 से, फिर आप एमटीएस ढूंढो, सीएचएसएल ढूंढो, पिछला वाला 2021 का आपने देखा होगा जीडी का, ये आपका तमिल साहित्य की पुस्तक मोस्ट इंपोर्टेंट, बार बार पूछी जा रही है। ठीक है, तो क्या बोलेंगे प्यारे बच्चे, शिल्पाधिकारम का लेखक कौन था? इलंगो अदिगल था। क्या बोलोगे? इलंगो अदिगल था। तो इलंगो कई बार लिखा मिलता है इसका नाम, इलंगो अदिगल इसका पूरा नाम है। अच्छा, मैंने आपको बोला था दक्षिण की पार्वती कौन थी, जरा बोलो। कोवलन, याद है कोवलन? और प्यारे बच्चे मैंने आपको कोवलन और कन्नगी की कहानी मैंने बताया, इसी में जिक्र मिलता है। कन्नगी जिसको हम दक्षिण भारत की पार्वती कहते हैं। क्या बोलेंगे? दक्षिण भारत की पार्वती कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक पुस्तक है प्यारे बच्चे एहना नूर, इसी के समय की, बड़ी इंपॉर्टेंट है। एहना नूर किसने लिखी है? रुद्र सरमन ने लिखी है, ये याद रखेंगे। किसने? रुद्र सरमन ने।
महाकाव्य मणिमेखले का संबंध किससे है? महाकाव्य एक मणिमेखले लिखा गया, इसका संबंध किससे है? बौद्धों से संबंध है, जैन से संबंध है, शैव से संबंध है या फिर वैष्णव से संबंध है? तो क्या बोलोगे? ये भैया जी सतनार का बौद्ध से संबंध है। और मणिमेखले के प्यारे बच्चे जो राइटर हैं, जो लेखक हैं, वो हमेशा याद रखें कौन है आपका? शीतले। क्या बोलोगे? शीतले सतनार उनको हम बोलते हैं। कई बार इनका नाम सिर्फ सतनार लिख के आता है, ठीक है। अब मैं तमिल साहित्य की कुछ पुस्तकें आपको बताने जा रहा हूँ प्यारे बच्चे। पहली बात तो आप लोग तमिल साहित्य जो बच्चे नहीं जानते वो तमिल जाने। तमिल साहित्य कौन से, ये प्यारे बच्चे इसको हम बोलते हैं संगम। क्या बोलते हैं? तमिल साहित्य को हम संगम नाम देते हैं। इसको प्यारे बच्चे किसने? पांड्य शासकों ने संश्रय दिया। पांड्य जो साउथ के शासक थे, पांड्य शासकों के सामने, तो किसके लिए? ताकि तमिल भाषा को बढ़ावा मिल पाए। तो इसमें तीन आपकी संगीति हुई थी। पहली मदुरै में हुई, बहुत पूछी जाती है। दूसरी प्यारे बच्चे कपाटपुरम में हुई, ठीक है, कपाटपुरम में हुई। और तीसरी भी कहाँ हुई थी? मदुरै में हुई थी। ये हमेशा याद रखें। और इसमें एक पुस्तक लिखी गई तोलकापियम। क्या बोलोगे? तोलकापियम पुस्तक लिखी गई। तो ये तोलकापियम के लेखक कौन है? तो तोलकापियर ही हैं। क्या बोलोगे? तोलकापियर ही इसके लेखक। कहोगे भैया ऐसे तुक्का मार के ठीक कर देते हम हैं। Puneet Sagar ji too much thank you प्यारे बच्चे, टू मच thank you. आगे आएंगे नेक्स्ट। चेर राज्य की राजधानी कहाँ थी? जो चेर राज्य था उसकी राजधानी कहाँ पर थी? बोलेंगे एक बार। वज्जी थी, पुहार थी, कावेरी पत्तनम थी या फिर कोर के थी? तो क्या बोलोगे भैया? वज्जी थी और या हम बोलेंगे उरेयूर थी। क्या थी? उरेयूर थी, ये याद रखेंगे। संस्थापक बताएंगे चोर के, चोर के नहीं, चेर वंश के संस्थापक कौन थे? संस्थापक प्रतीक इनका क्या था? जैसे चोलों का आपका प्यारे बच्चे बाघ था, और अगर बात करेंगे संस्थापक तो क्या बोलेंगे आप इसमें? उदयन जेरल थे। कौन? उदयन जेरल इसके संस्थापक थे। और प्रतीक क्या था प्यारे बच्चे? इनका धनुष था, याद रखेंगे। अच्छा, एक शासक है जिसको लालचेर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लालचेर कहा जाता है। तो लालचेर किसको कहा जाता है? सेन कुट्टू वन को कहा जाता है। किसको? सेन कुट्टू वन को कहा जाता है प्यारे बच्चे आपका लालचेर, ठीक है। तो दिक्कत इस बात में, आगे आएंगे। पांड्य राज्य की राजधानी कहाँ थी? फटाफट से बोलो सर, डेटा खत्म हो गया। कोई दिक्कत नहीं, बात में कर लेना, ऐसी कोई इमरजेंसी नहीं है कि तुम्हें अभी क्लास करनी है, आराम से आप कर सकते हैं, कभी भी क्लास कर लो। लेकिन आप ये है ना, क्लास आगे डिले करोगे तो कल की फिर क्लासेस हो जाएंगी, इसीलिए ठीक रहता है कि हम आज का काम आज ही ख़त्म कर लें।
ठीक है विशाल कुमार, आगरा मेरे दोस्त, बहुत स्वागत है। पांड्य वंश की राजधानी उरेयूर, मदुरे, पुहार और वज्जी थी। तो मदुरे में मैंने बताया ना, पांड्य शासकों ने मदुरे में वो कराई। संस्थापक कौन है पांड्य वंश के? एक बार फटाफट से आप लोगों से मैं संस्थापक जानना चाहूंगा, मैं इसको थोड़ा भूल गया हूं। प्रतीक तो प्यारे बच्चे इनका क्या था? मछली था। प्रतीक चिन्ह क्या था इनका? मछली था। और इनका जो संस्थापक है उसी ने क्या शुरू कराई थी? समुद्र पूजा भी शुरू कराई थी। बोलेंगे भाई फटाफट से। नहीं मोनू, कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत बढ़िया। नेडियोन, सबसे पहले उत्तर किसका आया दिखाएंगे? Mangal Singh Rajput, very good very good, बहुत शानदार। चलो भाई, प्रतीक प्यारे बच्चे मछली हो गया आपका। और अगर हम बात करें क्या आपका, क्या बोलेंगे इसमें, संस्थापक कौन हो गए जिन्होंने समुद्र पूजा शुरू कराई? नेडियोन। कौन है? नेडियोन है। शाहनामा का लेखक जो महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित था वो कौन है? शाहनामा किसने लिखी? तो सुबुक्तगीन है क्या? बोलेंगे नहीं जी। फिरदौसी है क्या? बिल्कुल ठीक बात है, याद है ना फिरदौसी ने शाहनामा किन शर्तों पर लिखी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी तो अल्पतगीन कौन था प्यारे बच्चे? ये आपका गजनी वंश का संस्थापक था, ये अल्पतगीन जो गजनी वंश था उसका संस्थापक। महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया था? महमूद गजनवी ने, गजनवी 1001 में आया, मैंने आपको बोला शुरुआत उसकी 1001 से है, हिंदू शाही शासक जयपाल के विरुद्ध। लेकिन सोमनाथ पर आक्रमण उसका सोलहवां आक्रमण है। क्या बोलोगे? सोलहवां आक्रमण है प्यारे बच्चे। और 1018 का उसका कन्नौज भी याद रख लेना, कन्नौज भी याद रख लेना, इसने 17 बार आक्रमण किया था। ये किस इतिहासकार ने कहा है? बोलो, गजनवी ने, जो ये डॉग गजनवी था, इसने 17 बार भारत पर आक्रमण किया। तो प्यारे बच्चे किसने कहा है? हेनरी इलियट ने कहा है। किसने? हेनरी इलियट ने। अब एक बात बताओ कि महमूद गजनवी इतना ब्रेव नहीं था, वो कौन से चंदेल शासक थे जिन्होंने महमूद गजनवी को बुरी तरह हराया था? तो याद रख लेना, विद्याधर थे। क्या बोलोगे? विद्याधर थे। आपका इसी बार आपका सीसेट प्रीलिम्स में पूछा गया। क्या क्या बोलोगे? विद्याधर। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान था अबुल फजल। अबुल फजल, क्या इसने प्यारे बच्चे पुराणों का अध्ययन किया जिसने अकबरनामा लिखी थी? अकबरनामा 3 भागों में विभाजित है। अब्दुल कादिर बदायूनी है क्या? क्या अलबरूनी है? तो क्या बोलेंगे भैया जी? अलबरूनी है। और अलबरूनी की पुस्तक आप मुझे बताओ एक बार कौन सी है?
अल बरूनी ने कौन सी पुस्तक लिखी है? तो क्या बोलोगे भैया? इसने लिखी है किताबुल हिंद। क्या बोलोगे? किताब उल हिंद, जिसको हम तहकीक ए हिंद भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? तहकीक ए हिंद भी उसको हम कहते हैं। ये दारा शिकोह याद है? मजमु उल बहरीन किसकी रचना है? मजमु उल बहरीन इसी की रचना है, ठीक है। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे सीरे अकबर, तो सीरे अकबर में कितने उपनिषदों का इसने प्यारे बच्चे बोलेंगे एक बार, सीरे अकबर में कितने उपनिषदों का इसने प्यारे बच्चे अनुवाद कराया था फारसी में, एक बार जानना चाहूँगा। बहुत बढ़िया, बावन बावन, fifty two fifty two fifty two, very good. तो कितने? बावन उपनिषदों का अनुवाद कराया था। मोहम्मद गोरी का संबंध निम्नलिखित में से किस वंश से है? जो गोरी भारत में आया, इसी गोरी के गुलामों ने भारत में गुलाम वंश की नींव डाली और फिर वो दिल्ली सल्तनत में बदल गया। दिल्ली सल्तनत के बाद में फिर मुगल आ गए और ये लोग मतलब फाइनली फिर अठारह सत्तावन तक भारत पर राज करते रहे, ठीक है। देखो एक बार आएंगे तो मोहम्मद गोरी का प्यारे बच्चे निम्नलिखित में से किस वंश से हैं? तो यामिनी वंश या फिर आपका ससवनी वंश से। तो क्या बोलोगे? ये प्यारे बच्चे आपका किससे है? ये ससवनी वंश से है। यामिनी वंश से आपके गजनी के शासक थे, क्या बोलोगे? उसी के लिए किताबुल यामिनी लिखी गई। क्या बोलोगे आप? ससवनी वंश से इसका संबंध है। एक बच्चा कह रहा भैया जी पचपन को एक बार देखें, क्या हो गया पचपन में, एक बार बताएंगे, देख लेते हैं, रिलोड हो जाएगा क्या? बताएंगे प्यारे बच्चे, क्या डाउट है पचपन बार? पचपन में क्या हो गया? चोल शासक का नाम बताइए। चलो आ जाओ भाई, आ जाओ। <laughs> आगे आएंगे प्यारे बच्चे। नेक्स्ट क्या बोलेंगे? युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना की गई। क्या बोलेंगे? युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना की गई। तो मुस्लिम शक्ति की स्थापना क्या तराइन के युद्ध से हुई? नहीं, इसमें तो गोरी हार गया, तो स्थापना कैसे होगी? यहां पर मोहम्मद गोरी जीता, तो ये प्यारे बच्चे वो युद्ध है जिसने शुरुआत कर दी थी भारत में किसकी? मुस्लिम शक्ति की स्थापना की। क्योंकि ग्यारह सौ बानवे में ये युद्ध किनसे हुआ था? आपका राय पिथौरा पृथ्वीराज, पृथ्वीराज तृतीय से ये युद्ध हुआ था और गोरी इसमें जीत गया था। पहले में प्यारे बच्चे यहाँ पर गोरी की क्या हो गई थी? हार हो गई थी, गोरी की हार हो गई थी। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ। बाबर इब्राहिम लोदी को तो हम नहीं कह सकते कि ये आपका प्यारे बच्चे मुस्लिम शक्ति की स्थापना के लिए, क्योंकि इससे पहले हो चुकी थी। पानीपत का दूसरा युद्ध ये पंद्रह सौ छप्पन में तो बहुत बाद में हुआ, तो क्या बोलेंगे हम? तराइन का दूसरा युद्ध था। ठीक है, आगे आएंगे। मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की? बोलेंगे भाई।
फटाफट से आएंगे। मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बख्तियार खिलजी या फिर यलदौज था। तो ऐबक तो नहीं की, ऐबक तो दिल्ली में रहा आपका, ना इल्तुतमिश ने की, ना प्यारे बच्चे कौन है, बख्तियार खिलजी है, जिसने बंगाल और बिहार में तबाही भी बहुत मचाई थी। तभी इसी दौरान इसने नालंदा कई विश्वविद्यालयों को नष्ट किया। ठीक है, तो क्या बोलेंगे प्यारे बच्चे, ये बख्तियार खिलजी थे। कौन है ये, क्या था प्रश्न? मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय, कौन था? बख्तियार खिलजी था ये। कौन था? बख्तियार खिलजी था। कुतुबुद्दीन ऐबक को किस उपनाम से जाना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को तो बोलेंगे एक बार प्यारे बच्चे, लाख बख्श कहा जाता है क्या, क्या कुरान खा कहा जाता है, या कलंदर कहा जाता है? कलंदर तो बाबर को बोलते हैं, पानीपत प्रथम के बाद में बड़े दिल की वजह से, उदारता की वजह से उसको कलंदर बोला गया। जिल्ले इलाही प्यारे बच्चे ये कौन है? ये बलबन है। क्या बोलोगे? ये बलबन है। कुरान खां भी बोलते थे, लाखों का दान देने वाला, लाख बख्श भी बोलते थे, पील बख्श भी कहते थे। इसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को। ऐबक प्यारे बच्चे जब कोई शासन शासक आए ना, उसका शासनकाल जरूर लिख देना एक बार, या अपने दिमाग में इमेज बना लेना। तो क्या बोलोगे? लिखना जरूरी नहीं है, आपको आंसर पता होना जरूरी। ना लाइक की जरूरत, ना कमेंट की जरूरत, ना शेयर की जरूरत, आपका यहाँ प्रश्न बनना चाहिए सबसे इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो कौन कौन सी हैं प्यारे बच्चे? एक और दो है। कौन सी है? एक और दो है। अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बाबर ने, बलबन ने, बाबर नहीं, बलबन ने, बलबन ने भव्य उपाधि धारण की थी। बलबन ने किसकी उपाधि धारण की थी? तोताए हिंद, ये तो अमीर खुसरो है। केसरे हिंद, ये तो भैया गांधी जी हो जाएंगे। तो क्या बोलोगे? ये जिल्ले इलाही की उपाधि धारण की। बाबर, क्या बोलोगे? बाबर नहीं, सॉरी, बलबन, जो बारह सौ पैंसठ से सतासी, जानते हो ना इसकी करतूतें बलबन की। छोटा सा बलबन क्या कहता था? सब घुटने पे बैठ जाओ। तो क्या बोलेंगे? आपका सिजदा, ठीक है, फिर आओ रगड़ते हुए खुद को, पाबोस मेरे कदमों को चूमो। इसी ने प्यारे बच्चे गैर इस्लामिक विधियां, गैर इस्लामिक यानी कि जो ईरानी विधि थी, पारसी विधियां थी, जिसको हम नवरोज के नाम से जानते हैं, तो नवरोज त्योहार इसी ने शुरू कराया था। और इसी के समय बंगाल में क्या हुआ था प्यारे बच्चे? विद्रोह हुआ था 1279 में, जो तुगरिल खां ने किया। ठीक है जी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? बलबन के बारे में सही नहीं है। उसने नियामत खुदाई के नियामत खुदाई के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, ठीक है। उसने इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ किया, एकदम से गलत है।
इक्तादारी तो किसने शुरू की थी प्यारे बच्चे? क्या मैं आप लोगों से जान सकता हूँ? जो इक्ता सिस्टम था, जो इक्ता प्यारे बच्चे प्रथा थी आपकी, ये इक्ता सिस्टम किसने शुरू किया था? तो आप कहेंगे भैया ये तो इल्तुतमिश का था। किसका था? ये तो इल्तुतमिश ने शुरू किया था, जो आपका दिल्ली का वास्तविक संस्थापक। उसने तुर्कान चहलगानी, हाँ तुर्क चहलगानी जो चालीस सरदार थे वो इसी ने नष्ट किए थे। उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया था। हाँ जी, 1279 में जो तुगरिल खां ने, याद है तुगरिल खां का क्या हाल किया था इसने? बताना जरा लिख करके। अब लिखो कि तुगरिल खां का क्या हाल कर दिया था इसने, कौन जानता है? बोलेंगे एक। नेक्स्ट आगे। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। फैमिलियन पार्टी है भैया? नहीं, कोई पार्टी नहीं है, ठीक है, अपनी तो कोई पार्टी नहीं। <laughs> रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उनके पति का क्या नाम है? महाराणा प्रताप सिंह है उनके पति का नाम, रणजीत सिंह है, राजा मान सिंह है, या फिर राणा रतन सिंह उनके पति का नाम है? तो क्या बोलेंगे? राणा रतन सिंह उनके पति का नाम है। प्यारे बच्चे आपको याद है मैंने आपसे कहा था अलाउद्दीन के उत्तर के अभियान और दक्षिण के अभियान कभी ना भूलना। तो उत्तर के अभियानों में अगर हम अलाउद्दीन की बात करते हैं प्यारे बच्चे, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। बारह सौ निन्यानवे उसने कहाँ पर अभियान किया था, जरा बताएंगे मुझे? बारह सौ निन्यानवे उसने कहाँ पर अभियान किया था? तेरह सौ एक कहाँ पर अभियान किया था? तेरह सौ तीन उसने कहाँ पर अभियान किया था? या मैं पूछूं तेरह सौ पाँच उसने कहाँ पर अभियान किया था? क्या बोलोगे? ये गुजरात पर अभियान था बारह सौ निन्यानवे में। तेरह सौ एक में प्यारे बच्चे रणथंबोर पर अभियान था। क्या बोलोगे? रणथंभौर पर अभियान था। तेरह सौ तीन में चित्तौड़गढ़, जिसका नाम बदल करके इसने क्या कर दिया, आपका खिजराबाद कर दिया था। और मालवा पर, कहाँ पर? मालवा पर युद्ध किया था। यहाँ पर कौन थे शासक? कर्णदेव थे। रणथंभौर में प्यारे बच्चे शासक कौन थे? ये हमीर देव थे। चित्तौड़गढ़ में शासक कौन थे? राणा रतन सिंह थे। कौन थे? राणा रतन सिंह थे। और प्यारे बच्चे मालवा में थे महलक देव। क्या बोलोगे? महलक देव थे। इसी तरह आपको दक्षिण के अभियान भी फिंगर टिप्स हमेशा होने चाहिए। निम्नलिखित में से किसने सबसे अधिक दिनों तक शासन किया था? कौन है जिसने सबसे अधिक दिनों तक शासन किया था? बोलेंगे, कमेंट्स पढ़ाएंगे, क्या कहते हैं बच्चे? सर जी आज बच्चे कहाँ चले गए? अरे बच्चे सुबह से पढ़ रहे हैं, आज बच्चे के फोन में इंटरनेट खत्म हो जाता है, सुबह से क्लास चलते चलते दी एंड हो जाता है शाम की क्लास।
बच्चे बेचारे कॉमन है। बारह सौ सत्तानवे से अट्ठानवे लिखवाया है आपने, क्या बेटा उस समय मेरे दिमाग पे बिजली गिर गई होगी। बारह सौ अट्ठानवे में क्या गुलाम वंश भी रहा है? आप थोड़ा सा सोचें। बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक गुलाम वंश है, तो मैं बलबन को बारह सौ अट्ठानवे तक कैसे लिखवा दूंगा? तो क्यों ही बेकार की बात करते हो। <laughs> बच्चू पटेल ऐसी बातें नहीं करते। निम्नलिखित में से किसने सबसे अधिक दिनों तक शासन किया है? अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह शासक रहा। मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन तक शासक रहा, ठीक है, दूसरा शासक था ये। इब्राहिम लोदी, इब्राहिम बहलोल लोदी आपका आया कब? आपका चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी। बहलोल लोदी चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी था। दिल्ली सल्तनत में अड़तीस वर्षों का सबसे बड़ा शासनकाल है इसका। बहलोल लोदी के बाद में प्यारे बच्चे सिकंदर लोदी आपका चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह, और ये था पंद्रह सौ सत्रह से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस। शेरशाह सूरी पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस था। तो सबसे बड़ा शासनकाल इसका पाँच वर्षों का, इसका नौ वर्षों का, इसका छब्बीस वर्षों का, अलाउद्दीन खिलजी का बीस वर्षों का। सबसे बड़ा शासनकाल का है मोहम्मद बिन तुगलक का, ठीक है, समझ रहे हो? अगर शासनकाल पता होगा तभी तो बता पाओगे। इसलिए मैं आपसे कहता था प्रमुख राजा जो रहे हैं, प्रमुख जो लुटेरे रहे हैं, इनके आपको क्या, आपको हमेशा इनका शासन का वर्ष पता होना चाहिए, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने निम्नलिखित में से किस एक नवीन विभाग की स्थापना की? तुगलक ने दीवान ए बंदरगान, दीवान ए मुस्तकराज या दीवान ए आरिज। क्या बोलोगे आप भैया जी? इसने दीवान ए अमीर कोही की स्थापना की थी। किसके लिए? दोआब में किसानों की मदद के लिए। किसके लिए? किसानों की मदद के लिए इसने तकावी ऋण दिया था, ठीक है। तो कौन सा था? दीवान ए अमीर कोही था। वेरी गुड, सारे बच्चों का आंसर ए आता हुआ। और तुमने रट रखा है क्या सब कुछ? <laughs> आगे आ जाओ। निम्नलिखित में से कौन पहला सुल्तान था जिसने भारत में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया? यही है प्यारे बच्चे जिसने राजधानी राजधानी दिल्ली से देवगिरी पहुंचाई और देवगिरी पहुंचा करके उसको दौलताबाद नाम धर दिया। कराचिल अभियान जिसका विफल रहा, कराचिल अभियान जिसका विफल रहा, ठीक है, क्या बोलेंगे कि उसमें उसको आपका मुंह की खानी पड़ गई। और प्यारे बच्चे साथ में टोकन टोकन करेंसी भी किसने चलाई? ये मोहम्मद बिन तुगलक था। ये बेचारा विफल ही रहा अपने बहुत सारे अभियानों में। तो क्या बोलोगे? मोहम्मद बिन तुगलक था। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दारुल सफा क्या है? दारुल सफा, तो दारुल सफा अगर बात करें एक दानशाला थी, या फिर एक खैराती अस्पताल था, एक पुस्तकालय था, या तीर्थ यात्रियों के लिए अतिगृह, क्या बोलेंगे, अतिथि गृह था। तो क्या बोलेंगे? एक खैराती अस्पताल था। जैसे अभी पीछे आया था दीवान ए बंदरगान, क्या बोलोगे? दीवान ए बंदरगान, ये गुलामों के नियंत्रण के लिए था, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं दीवान ए मुस्तक राज की बात करते हैं, सॉरी, मुस्तखराज, दीवान मुस्तकराज की अगर हम बात करते हैं तो ये बकाया विभाग था, कितना टैक्स आदि बचा हुआ है उसके लिए था। दीवान आरिज की अगर हम बात करें, जिसको दीवान अर्ज भी बोलते हैं, वो एक सैन्य सैन्य विभाग था। क्या था वो? एक सैन्य विभाग था। ऐसे ही एक आता दीवान इस्तिहाक। दीवान इस्तिहाक का संबंध किससे था? ये आपका पेंशन से संबंधित था। किससे? पेंशन से। तो फिरोज शाह तुगलक जो आपका प्यारे बच्चे मोहम्मद बिन तुगलक के बाद गद्दी पर आया तेरह सौ इक्यावन से अठासी तक। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? जो सैयद वंश है उसका संस्थापक कौन था? अच्छा मुझे बताओ, दिल्ली की जो दिल्ली सल्तनत है उसमें कितने वंश हम पढ़ते हैं? आप कहोगे भैया जी दिल्ली सल्तनत में हम पढ़ते हैं आपका पांच वंश, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी। गुलाम रहे बारह सौ छह से नब्बे, ठीक है, और आपका खिलजी रहे बारह सौ नब्बे से लेकर के तेरह सौ बीस, तुगलक रहे आपका तेरह सौ बीस से लेकर के या चौदह सौ चौदह तक, सैयद रहे चौदह सौ चौदह से लेकर के चौदह सौ इक्यावन तक, और लोदी रहे चौदह सौ इक्यावन से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस तक। सबसे बड़ा शासनकाल किसका है प्यारे बच्चे? बोलेंगे एक बार, तुगलकों का है। आपसे कभी पूछे दिल्ली की सल्तनत पर सबसे छोटा शासनकाल किसका है? वो खिलजी का है। किसका है? वो खिलजियों का था। तो सैयद वंश जो चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन था, इसके संस्थापक कौन थे? ये खिज्र खां है। कौन है? खिज्र खां कौन है इसका संस्थापक? सल्तनत काल में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया? कौन सी भाषा थी? अरबी थी, फारसी थी, तुर्की थी या फिर उर्दू थी? तो क्या बोलोगे भैया जी? वो आपका फारसी भाषा थी। कौन सी थी? फारसी भाषा थी। और ये चलती रही फिर मुगल काल तक ये चलती रही। ठीक है, बहुत बढ़िया। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? दीवान ए मुस्तक राज अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया, दीवान ए अमीर कोही तुगलक ने बनवाया, दीवान ए खैरात फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया और दीवान ए रियासत बलबन ने बनवाया। तो हमेशा याद रखेंगे दीवान ए रियासत पहले से चलता आ रहा था, तो ये बलबन नहीं, सॉरी, दीवान ए मुस्तक राज तो पहले से चलता आ रहा था फिरोज शाह तुगलक से पहले से अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन दीवान ए रियासत ये बलबन के समय नहीं था, ये अलाउद्दीन ने ही इसकी स्थापना की। क्या बोलेंगे? अलाउद्दीन ने ही दीवान ए रियासत की स्थापना की थी। अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? अमीर खुसरो जानते हैं आप, एटा में जन्म हुआ, हिंदी भाषा के लिए जाना जाता, आठ सुल्तानों का दरबार देखा। अगर हम बात करें नूर सिपिहिर जैसी पुस्तक लिखी, अगर हम बात करें प्यारे बच्चे तुगलकनामा जैसी पुस्तकें लिखी, तो अमीर खुसरो का नाम क्या था? मूल नाम अबू रेहान, महेश दास, अबू तादिल या अबुल उस्मान था। तो क्या बोलेंगे? महेश दास तो भैया बीरबल का है, ये तो अकबर के नौ रत्नों में से एक बीरबल का प्यारे बच्चे मूल नाम है। और क्या बोलोगे? अबू रेहान था। और यहाँ इसको क्या उपाधि दी गई? तोता ए हिंद। क्या बोलोगे? तोता ए हिंद की उपाधि इसको यहाँ पर दी गई, ये याद रखेंगे, ठीक है। यही प्यारे बच्चे खड़ी बोली के लिए जाना जाता है। इसके लिए खड़ी बोली के लिए जाना जाता है। और ये दरबारी कवि किसका था, ये मैं आपसे जानना चाहूँ। दरबारी कवि ये अलाउद्दीन का था। किसका? अलाउद्दीन खिलजी का था। क्या बोलेंगे? अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था। और प्यारे बच्चे मुझे बताएं जरा, ये रेहला बुक किसने लिखी? रेहला बुक किसने लिखी? एक पुस्तक इस समय की है तबकात ए नाशिरी। तबकात ए नाशिरी बुक किसने लिखी है? ये एसएससी बहुत पूछता है इन किताबों को। ताजुल माशिर किसने लिखी है? ताजुल माशिर बुक के लेखक कौन है? पर बोलेंगे तो आपका आंसर आना चाहिए रेहला। तो प्यारे बच्चे कौन है? इब्न बतूता है। क्या बोलोगे? इब्न बतूता है। इसने तेरह सौ तैंतीस में, नहीं तेरह सौ तैंतीस में तो भारत आया था ये मोरक्को से, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक के समय। किसके समय? मोहम्मद बिन तुगलक के समय। तबकात ए नासिरी की अगर हम बात करते हैं, ये मिनहाज उस सिराज है, जो गुलाम वंश के समय लेखक था, मिनहाज उस सिराज, ठीक है। और ताजुल मासिर पुस्तक है हसन निजामी की। इसकी बुक है प्यारे बच्चे हसन निजामी की, ये छाप के रखना, ठीक है। जिन बच्चों ने क्लासेस में पढ़ा होगा। अच्छा, कितने बच्चे जानते हैं इन सबके लेखक? एक बार थम्स अप कर, ईमानदारी से बताना, ऐसा झूठ नहीं, ये जटिल नाम है, बोलेंगे मैं। निम्नलिखित में से तारीख ए फिरोज शाही के रचनाकार कौन है? तारीख ए फिरोज शाही, शमसे सिराज अफीक, जियाउद्दीन बर्नी, ख्वाजा अब्दुल समद इशामी या ए और बी दोनों। तो याद रख लेना, जियाउद्दीन बर्नी की पुस्तक है तारीख ए फिरोज शाही, लेकिन मदद की है इसमें शमसे सिराज अफीक ने। किसने? शमसे सिराज अफीक ने भी इसमें मदद की है, ठीक है। बहुत बढ़िया, रटे हुए हैं भैया, <laughs> वेरी गुड। आगे आएंगे। दिल्ली सल्तनत में दीवान अर्ज विभाग की स्थापना किसने की थी? दीवान अर्ज जो प्यारे बच्चे एक सैन्य विभाग था, एक सैन्य विभाग था, इसकी स्थापना किसने की थी? तो क्या बोलेंगे? ये सैन्य विभाग की स्थापना भैया जी बलबन ने की थी, बलबन ने की थी। प्रमुख तेलुगु कवि श्रीनाथ किसके दरबार में थे? एक तेलुगु कवि रहे आपका श्रीनाथ, हरिहर द्वितीय, देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय या कृष्णदेव द्वितीय के दरबार में रहे। तो क्या बोलोगे भैया जी? देवराय, सॉरी देवराय प्रथम नहीं, देवराय द्वितीय के दरबार में ये रहे। किनके? देवराय द्वितीय के दरबार। तो ये देवराय द्वितीय कौन है प्यारे बच्चे? ये संगम वंश के, संगम बोलने से अच्छा है मैं आपसे बोलूँ क्या, विजयनगर साम्राज्य।
अच्छा, विजयनगर साम्राज्य में कितने वंश हुए जरा बोलेंगे प्यारे बच्चे? विजयनगर साम्राज्य के लिए सस्ता याद है? सस्ता, सस्ता क्या बोलोगे? ये सालुव वंश था। क्या बोलोगे? सॉरी <laughs> सालुव नहीं, सबसे पहले इसमें आता था संगम वंश, संगम, फिर आता था आपका सालुव, सालुव वंश के बाद में कौन सा वंश था इसमें? तुलुव वंश था। और तुलुव के बाद में कौन सा था? अरावीडु वंश था। तो बोलोगे अरावीडु वंश इसमें था। संगम वंश को किसने स्थापित किया था? पहला शासक इसमें हरिहर और बुक्का थे। सालुव वंश की अगर बात करें, इसको किसने स्थापित किया था? नरसिंह ने स्थापित किया था, नरसिंह। और तुलुव वंश की बात करें तो वीर सिंह, जो द्वितीय बलापहार है, ठीक है, इसने हत्या कर दी थी सालुव वंश के अंतिम शासक की। और तिरुमल ने अरावीडु वंश की स्थापना की। इसमें भी प्यारे बच्चे एक क्वेश्चन पूछा जाता है बड़ा जोरदार, 1336 से 1485, और सालुव वंश था 1485 से लेकर 1505। तो पूछा जाता है विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य में सबसे कम शासनकाल किसका? तो सबसे कम था आपका सालुव वंश। और प्यारे बच्चे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किस राजा के समय पर हुई थी? दिल्ली पर कौन था जब विजयनगर साम्राज्य बना, एक बार बोलेंगे तो आप बोलेंगे वीर सिंह। प्यारे बच्चे ये 1505 से लेकर के 1570 तक तालुव वंश रहा, और 1570 से लेकर के 1650 तक क्या रहा आपका? अरावीडु वंश रहा था। प्रथम बलापहार किस शासक के शासनकाल को कहा था? बलापहार मतलब बल के द्वारा पिछले राजा को, अपने ही परिवार के राजा को गद्दी को छीन लिया गया, वो नरसिंह सालुव है। कौन था वो? ये नरसिंह सालुव है, और इसने सालुव वंश की स्थापना की थी संगम वंश के अंतिम राजा को हरा करके। ये कौन है आपका? नरसिंह सालुव था। आपसे कभी पूछ ले इसमें द्वितीय बलापहार कौन है जिसने बल के द्वारा आपका क्या गद्दी को लिया, तो प्यारे बच्चे वो द्वितीय बलापहार था आपका, क्या बोलोगे उसको? सालुव वंश की स्थापना करने वाला, क्या बोलोगे वो था आपका, सॉरी वीर सिंह, नरसिंह नहीं, नरसिंह तो प्रथम बलाहार हो गया, नरसिंह, और द्वितीय बलापहार हो गया आपका प्यारे बच्चे वीर सिंह, जिसको वीर नरसिंह भी हम कहते हैं। कृष्ण देवराय ने अमुक्त मालद्य नामक ग्रंथ की रचना किस भारत में, किस भाषा में की थी? कौन थे आपका? कृष्ण देवराय। याद है कृष्ण देवराय जिनको हम बोलते हैं, इनका जो समय है प्यारे बच्चे तेलुगु साहित्य का स्वर्णकाल है। क्या है इनका समय? तेलुगु जो भाषा है, तेलुगु साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, तेलुगु साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है, ठीक है।
तो ये तेलुगु में की इन्होंने, तो बिल्कुल सीधी सी बात है किस भाषा में की होगी, तेलुगु भाषा में इन्होंने की। लेकिन याद है इनके समय कि इस तेलुगु में कौन इंपोर्टेंट वो व्यक्ति है जिसको तेलुगु व्याकरण के लिए जाना जाता है, तो वो है अल्लसानी पेद्दन। याद रख लेना, अल्लसानी पेद्दन। ये क्यों नाम इंपोर्टेंट है भैया? ये इसीलिए प्यारे बच्चे इंपोर्टेंट है क्योंकि ये तेलुगु कविता के पितामह हैं। तेलुगु कविता, तेलुगु कविता के पितामह ये हैं। तेलुगु कविता के पितामह ये हैं। एक आध शब्द प्यारे बच्चे बोर्ड पर अगर कोई शब्द इधर उधर लिख जाया करे तो उसके लिए माफ़ करना, कभी कभी हो जाता है जल्दी में। अच्छा, ये जो प्यारे कृष्ण देवराय हैं इनको सबसे ज़्यादा जाना जाता है अष्ट दिग्गज के लिए। क्या बोलेंगे? अष्ट दिग्गज के लिए, क्योंकि इनके दरबार में क्या रहती थी, इनके दरबार में प्यारे बच्चे आठ विद्वान व्यक्ति रहते थे। अकबर के समय नौ, आपका आप हम बात करें चंद्रगुप्त द्वितीय के समय नौ, इसके दरबार में थी अष्ट दिग्गज, जिसमें प्रमुख कौन थे आपका तेनाली रामा कृष्णन थे। क्या बोलोगे? तेनाली रामा कृष्णन, जिनको हम बोलते हैं पंडित तेनाली राम। और ये अल्लसानी पेद्दन भी इन्हीं अष्ट दिग्गज में से एक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? मार्को पोलो इटली के हैं, इब्न बतूता मोरक्को से, निकितिन रूस से, और प्यारे बच्चे सैयद अली रईस जो है ये तुर्की से आया। किससे? सैयद अली रईस कहाँ से? ये आपका तुर्की से आया। तो क्या बोलेंगे आपका, ये सभी भैया जी एकदम से एकदम से सुमेलित हैं, सारे के सारे ठीक मिले हुए हैं। किस बहमनी शासक को दक्कन का नीरो कहा जाता है? हुमायूं को, हसन गंगू को, अलाउद्दीन अहमद द्वितीय को या मोहम्मद तृतीय को? तो बहमनी साम्राज्य में प्यारे बच्चे एक शासक हुआ था हुमायूं, इसको बोलते हैं दक्कन का नीरो। बहमनी साम्राज्य जानते हो? ये तेरह सौ सैंतालीस में प्यारे बच्चे हसन गंगू ने स्थापित इसको किया। हसन गंगू, अच्छा बोलेंगे किसके समय हुआ? ये भी प्यारे बच्चे मोहम्मद बिन तुगलक के ही समय पर हुआ था, और हसन गंगू को ही हम अलाउद्दीन हसन के नाम से जानते हैं। कभी कभी परीक्षा में इसका नाम अलाउद्दीन हसन आता है। और इसने जो अपनी कैपिटल बनाई थी, इसने अपनी कैपिटल बनाई थी कौन सी? गुलबर्गा। याद रखेंगे क्या? गुलबर्गा इसने अपनी कैपिटल बनाई थी। ऐसे ही प्यारे बच्चे बहमनी के साथ साथ में मैं आपको बताऊं, एक स्थापना हुई थी बीजापुर की। किसकी? बीजापुर की। और बीजापुर की स्थापना जो की थी वो की थी आपका, अगर हम बात करें बीजापुर की, आदिल शाह ने। किन्होंने? आदिल शाह ने स्थापना की प्यारे बच्चे। और आदिल शाह सबसे इंपोर्टेंट वो शासक है जिसने बोला कि मैं फारसी भाषा की जगह हिंदवी भाषा का प्रयोग।
तो बहुत बार पूछा जाता है फारसी की जगह हिंदी का प्रयोग, क्या बोलेंगे? फारसी की जगह हिंदवी का प्रयोग, हिंदवी का, फारसी की जगह हिंदवी का प्रयोग। तो ये तो बीजापुर हो गया, और बीजापुर में गोल, आप कभी मत भूलना, गोल गुंबज है। गोल गुंबज कहाँ है? ये बीजापुर में है, ठीक है। अहमदनगर की स्थापना किसने की? बोलेंगे एक बार, अहमदनगर की स्थापना की थी आपका, क्या बोलोगे, मलिक अहमद ने। इंपॉर्टेंट है, मलिक अहमद ने। और गोलकुंडा एक थी गोलकुंडा, इसकी प्यारे बच्चे स्थापना किसने की थी? ये था कुली कुतुब शाह। क्या बोलोगे? कुली कुतुब शाह या कुली शाह इसको हम कहते हैं। कुली कुतुब शाह या कुली शाह इसको हम कहते हैं। बारबक शाह के शासनकाल में रामायण का बांग्ला भाषा में अनुवाद किसने किया? बांग्ला में अनुवाद, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे कि अगर भाई रामायण के महाभारत के बहुत अनुवाद हुए हैं, सभी भाषाओं में हुए हैं, गीता के बहुत हुए हैं, लेकिन बांग्ला एक ऐसी भाषा है, बांग्ला एक ऐसी भाषा है प्यारे बच्चे जिसमें क्या बोलेंगे आप, आप कहेंगे कि सबसे ज्यादा अनुवाद 25 अनुवाद हुए हैं। तो किसने किया है? ये कृतवास ने किया है। किसने? कृतवास ने किया है। और ये इंपॉर्टेंट है। उड़िया पूछे तो जगन मोहन नारायण है। उड़िया में कौन है? जगन मोहन नारायण। क्या बोलोगे? जगन मोहन नारायण है। तेलुगु में पूछे आपसे, क्या पूछ ले? तेलुगु में किसने अनुवाद किया प्यारे बच्चे? भास्कर ने किया है। किसने किया? भास्कर ने किया है। कन्नड़ में पूछे तो कुमदेंदु ने किया है। किन्होंने किया है? कुमदेंदु ने किया है। फारसी में पूछ ले तो बदायूनी ने किया है। किसने? बदायूनी ने किया है, ठीक है, ये याद रखेंगे। गुजराती पूछ ले आपसे तो श्रीधर कह देना। क्या बोलेंगे? गुजराती में किसने किया है प्यारे बच्चे? वो आपका श्रीधर ने किया है। तो दिक्कत निखिल पानी है भाई, बहुत बढ़िया। अब एक बार बताओ, रामायण को अंग्रेजी में किसने अनुवादित किया? इंग्लिश में रामायण किसने ट्रांसलेट की? तो आंसर आना चाहिए आरटीएच ग्रिफिथ। जौनपुर में सरकी वंश की स्थापना किसने की थी? तो क्या बोलोगे? ये प्यारे बच्चे मलिक सरवर ने की थी। किसने की थी? मलिक सरवर ने की थी। मलिक सरवर ने की थी। भैया वाल्मीकि ने कैसे लिखी? यार वाल्मीकि तुम्हें इतना तो पता होना चाहिए। वाल्मीकि ने लिखी है प्यारे बच्चे संस्कृत में। क्या लिखी है? वाल्मीकि ने लिखी है आपका, वाल्मीकि ने लिखी है प्यारे बच्चे आपका किसमें? संस्कृत में लिखी है। तुलसीदास ने।
प्यारे बच्चे, पोल क्रिएट नहीं हो पा रहा है किसी वजह से, हो गया, कर दो। <laughs> मेवाड़ में सिसोदिया वंश की स्थापना किसने की थी? सिसोदिया वंश जिससे हमारे महाराणा प्रताप जी आते थे, राणा सांगा आते थे, तो ये किसने की थी सिसोदिया वंश की? चित्तौड़ के कौन थे? आपका हमीर देव थे। राणा कुंभा याद है, जिन्होंने क्या बनवाया था? आपका कीर्ति स्तंभ बनवाया था। और प्यारे बच्चे वो फोर्ट और किले याद हैं जो मैंने आपको बताया था कि एसएससी इनसे सबसे ज्यादा क्वेश्चन। होयसलों की प्राचीन राजधानी द्वार सुंदरम का वर्तमान नाम क्या है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया, अब की बार ही एमटीएस पिछले वाले में, इसी वर्ष सीएचएसएल में पूछा गया 21 वाले में कि होयसल की राजधानी क्या। ये हमने पढ़ा था होयसल को, पता है कहाँ पर? जब हम अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान पढ़ रहे थे, याद है, वहां पर उसने आपका द्वार समुद्रम में जाकर के आप दक्षिण में जीत लिया था। तो क्या बोलेंगे इसको? हैलेबिड है। क्या है? हैलेबिड है। शंकर के दर्शन को क्या कहा जाता है? जो आदि गुरु शंकराचार्य थे उनके दर्शन को क्या कहा जाता है? एक बार बोलेंगे, शंकर के दर्शन को प्यारे बच्चे क्या कहा जाता है? एकत्ववाद, समग्र एकत्ववाद, द्वैतवाद या फिर अद्वैतवाद? तो क्या बोलते हैं? उनके दर्शन को कहा जाता है भैया जी अद्वैतवाद। अच्छा, द्वैतवाद किसका है जानते हैं? द्वैतवाद किसका है? ये था माधवाचार्य जी। क्या बोलेंगे? माधवाचार्य जी का है। अगर आपसे बात करें विशिष्टाद्वैतवाद किसका है, क्या बोलेंगे? विशिष्टाद्वैतवाद से कौन जुड़े हुए थे? तो आप कहेंगे भैया रामा, सॉरी, विशिष्टाद्वैतवाद से कौन जुड़े हुए थे? तो आप कहेंगे रामानुजाचार्य जुड़े हुए थे। रामानुजाचार्य, ये बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हिंदी साहित्य के प्रश्न है लेकिन जीएस में खूब पूछे जाते हैं। निम्बार्काचार्य किस मत से संबंधित हैं? द्वैता द्वैतवाद से, भक्ति से, विशिष्टाद्वैतवाद से या बहुदेववाद से? तो क्या बोलोगे? ये भैया जी हमारे जुड़े हुए। विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य का हो गया, ये तो किसका हो गया? रामानुजाचार्य का हो गया। द्वैताद्वैतवाद क्या बोलोगे? द्वैता द्वैतवाद से जुड़े हुए हैं निम्बार्काचार्य। ठीक है, किससे जुड़े हुए हैं? निम्बार्काचार्य जुड़े हुए हैं। तो अद्वैत हो गए, द्वैत हो गए माधवाचार्य, अद्वैत शंकराचार्य हो गए, विशिष्टा आपका निम्बार्काचार्य हो गए और द्वैता द्वैतवाद से कौन हो गए? निम्बार्काचार्य हो गए। शेख निजामुद्दीन की दरगाह स्थित है, शेख निजामुद्दीन की दरगाह कहां पर स्थित है? आगरा में है, अजमेर में है, दिल्ली में है या फिर फतेहपुर सीकरी में है? तो क्या बोलोगे? निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है दिल्ली में। हाजी अली बहुत प्रमुख है दरगाह, कई बार पूछा गया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हाजी अली की दरगाह कहाँ है, तो आप कहेंगे भैया जी वो मुंबई में स्थित है। लेकिन आपसे मैं पूछ लूं मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है, तो क्या बोलेंगे? मोइनुद्दीन चिश्ती मोइनुद्दीन चिश्ती, इनकी दरगाह कहाँ पर है प्यारे बच्चे? ये अजमेर में है, अजमेर शरीफ। क्या बोलोगे? अजमेर शरीफ अजमेर में है, ठीक है। आगे आएंगे। किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया? किसने? बाबर ने। और बाबर ने नींव डाली किसकी? आपका बाबर ने नींव डाली आपका मुगल वंश। तो बताएंगे एक बार। तो इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया 1527 में किया था क्या? 1526 में। यही है पानीपत प्रथम। अच्छा, 1527 में कौन सी लड़ाई हुई थी एक बार बोलेंगे? 1527, 1528 और 1529 में, क्योंकि 30 में तो बाबर लुढ़क गया आपका। तो 1527 में खानवा हुआ राणा सांगा जी के साथ में, 1528 में प्यारे बच्चे मेदिनी राय के साथ चंदेरी और अफगानों के साथ घाघरा की लड़ाई हुई थी 1529 में। 1526 ये क्या था आपका? दिल्ली सल्तनत का खात्मा था और शुरुआत थी किसकी? आपका मुगल साम्राज्य की एक शुरुआत थी, मुगल साम्राज्य की एक शुरुआत थी। निम्न नामों में से उसको चयनित कीजिए जो हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं था। हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं था। तो कामरान था, अस्करी था, हिंदाल था, बाबर के बेटे, उस्मान कोई नहीं था। नो वन उस्मान, उस्मान कोई था क्या? नहीं जी। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। दोराहा का युद्ध कब हुआ? कन्नौज का युद्ध कब हुआ? तो देवरिया का युद्ध हुमायूं ने 1532 में, 1532 में, कन्नौज का युद्ध प्यारे बच्चे 1540 में, सामूगढ़ का युद्ध 1558 में, ठीक है, याद है ये सभी नहीं? ये उत्तराधिकार का है आपका। किसकी बात करते हैं उत्तराधिकार में हम? ये हम कहते हैं कि आपका औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच की लड़ाई, ये कन्नौज है आपका शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच, ये आपका देवरिया अभियान हुमायूं का था। चौसा कब हुआ प्यारे बच्चे? आपका 1539 में हुआ, ठीक है। इनको क्रम से लगा लो, एक चार दो तीन, एक चार दो तीन, ऑप्शन बी एकदम ठीक है। राजपुताना के निम्न राज्यों में से किस एक ने अकबर की संप्रभुता स्वयं स्वीकार नहीं की थी? मतलब खुद स्वीकार करने को तैयार नहीं हुए, तो वो कौन थे? आमेर, मेवाड़, मारवाड़ या फिर बीकानेर? तो क्या बोलोगे आप? आमेर। क्या बोलेंगे? आमेर से थे, ठीक है। नेक्स्ट, अकबर काल में भू राजस्व व्यवस्था की एक प्रसिद्ध नीति आईने दहसाला पद्धति, आईने दहसाला पद्धति।
बोलना भाई, अकबर काल में भू राजस्व व्यवस्था की एक प्रसिद्ध नीति आईने दहसाला पद्धति किसके द्वारा निर्मित की गई थी, जिसमें प्यारे बच्चे आपका दस साल भूमि का उत्पादन देखा जाता था और उसी हिसाब से टैक्स को टैक्स को प्यारे बच्चे इंप्लीमेंट किया जाता था, अप्लाई किया जाता था। तो टोडरमल, क्योंकि टोडरमल कौन था? टोडरमल था भैया वित्त मंत्री। कौन था ये? अकबर का वित्त मंत्री था। अकबर के दरबार के सभी लोगों को जानते हो ना, पढ़ के जाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उनसे क्वेश्चन बनता है प्यारे बच्चे। अकबर ने दीन इलाही किस वर्ष प्रारंभ किया था? और अगर हम बात करें इलाही संवत की, किसकी बात करें? इलाही संवत, वो उसने शुरू किया था आपका पंद्रह सौ तिरासी में, अगले ही वर्ष। तो क्या आंसर आएगा आपका सबका? पंद्रह सौ बयासी। वेरी गुड। तो पंद्रह सौ बयासी में क्या बोलेंगे? पंद्रह सौ बयासी में पंद्रह, ओ सॉरी नाइन्टी सेवन पे प्यारे बच्चे मैंने सोच लिया स्वयं स्वीकार की थी। नाइन्टी सेवन में क्या बोलेंगे? निम्न राज्यों में से किसने अकबर की संप्रभुता, तो मेवाड़ ने नहीं स्वीकार की थी, नहीं पूछ रहा। यहां पर मैंने एक गलती किया, ध्यान से देखेंगे। यहां पर मैंने आमेर, आमेर ने तो प्यारे बच्चे अगर बात करें पंद्रह सौ इकसठ में तो राजा भारमल ने स्वयं की थी, तो मैंने थोड़ी गलती की है यहां पर, स्वयं स्वीकार की थी समझा, ठीक है। नेक्स्ट आगे आएंगे। किस मुगल सम्राट ने मनसबदारी व्यवस्था में दुअस्पा या सिंह अस्पा पद्धति अपनाई? तो कौन था? तो हुमायूं के बाद में कौन आया आपका प्यारे बच्चे? अकबर आया। अकबर के बाद में भी आया था जहांगीर। क्या बोलोगे? मनसबदारी प्रथा में सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस इसी जहांगीर को जाना जाता है। इसके लिए न्याय की जंजीर के लिए। याद है इसकी कॉमन चीजें? अगर बेटा कॉमन चीजें आपने परीक्षा में जो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हमने की हैं, अगर इतनी चीजें आप गलत करके आए ना, फिर तुम अपने सच्चे साथी नहीं हो। प्रॉमिस करो गलत नहीं करके आएंगे, बहुत ध्यान से चीजों आता हुआ प्रश्न कभी गलत नहीं होना चाहिए। तो क्या बोलेंगे? जहांगीर सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस। नेक्स्ट, चलो भाई चले जाओ तुम, कोई पोल के लिए मैं मना करता। प्यारे बच्चे अभी प्लीज तीन चार क्वेश्चन तक पोल नहीं लग पाएगा, है ना, कॉम्प्रोमाइज करें <laughs> उन्हें कहीं जाना है, <laughs> थोड़ा साथ दें, है ना। उपनिषदों का फारसी अनुवाद, कोई दिक्कत तो नहीं कि यही वो पोल से ही प्रश्न याद होता हो कभी। <laughs> उपनिषदों का फारसी अनुवाद सीर अकबर नाम किसने किया? तो सीर ए अकबर नाम किया प्यारे बच्चे किसने? दारा शिकोह ने किया है। किसने? दारा शिकोह ने किया है। और इसने बावन उपनिषदों का, बावन उपनिषदों का अनुवाद कराया था। बावन उपनिषदों का अनुवाद कराया था, है? तो प्यारे बच्चे एक काम करो, आ, मैं आप लोगों के सामने बस एक मिनट में आया, बच्चों का जन्मदिन है, उसमें थोड़ा शामिल होकर एक मिनट में।
बाहर ले चलें, बताओ एक बार, दो मिनट सुबह से पढ़ रहे हो, बोलेंगे भी एक बार, सारे बच्चे बताएंगे। बालक कह रहे हैं जी अब तो देखना होना। <laughs> मैं एक मिनट में आया। आजा। बंद कर दो इसे।
चलो भाई आगे कर देंगे। प्यारे बच्चे मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं आप? नहीं, आपको ज़रूर दिखाएंगे एक बार प्यारे बच्चे, देख लेना तुम। अरे वो छोटी सी बच्ची है, उसके लिए भैया बुला रहे हैं इसलिए जाना पड़ा, रियली सॉरी। ठीक है, वापस आएंगे। और ये कैमरा इसलिए नहीं ले जाया जा सका क्योंकि इसकी केबल छोटी है, नहीं तो ये कैमरा भी चला जाता। <laughs> दारा शिकोह को किस स्थान पर दफनाया गया? दिल्ली, आगरा, औरंगाबाद या लाहौर? मैंने आपको प्यारे बच्चे बताया था कि जो दिल्ली है, दिल्ली में अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, आपका हुमायूं का जो मकबरा है, मैंने बोला था वो आपका क्या है, वो मुगलों की कब्रगाह है। क्या है वो? मुगलों की कब्रगाह है। और वहां लगभग मुगल परिवार की प्यारे बच्चे अगर हम बात करें तो 200 से ज़्यादा 200 से ज़्यादा डेड बॉडीज वहां पर दफन की गई हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, निम्नलिखित युद्धों को कालाकुरम कालानुक्रम के हिसाब से <laughs> बात करोगे?
हाँ हाँ। बच्चों आप सबका प्यार है, नवीन सर को दोबारा विश करने का मौका मिल रहा है। इनको पहली क्लास में भी किया गया था। अभी छः मिलियन का केक कटा है। वैसे तो हम जगह जगह जाकर के हर जिला हर मुलाकात में केक काटते थे, इस बार नहीं काट पाए क्योंकि हमें पता था कि अगर अब जाएंगे ना तो आप बच्चों का एग्ज़ाम है, आप डिस्टर्ब होगे, हम लोग भी डिस्टर्ब होंगे, कहीं ना कहीं आपकी क्लास डिस्टर्ब होंगे। इस वजह से इस बार छः मिलियन का केक स्किप किया गया। सात मिलियन पे फिर कहीं पहुंचेंगे, उम्मीद है शायद इस बार सहारनपुर पहुंचे। और आप लोगों से मिलके आपके बीच केक काटने का आनंद कुछ और है। आज पूरी टीम के साथ हम लोगों ने केक काटा। आज छोटी बेटी का बर्थडे भी था तो उसका उसके हाथों से ही कटवाया। और सारे टीचर बहुत खुश हैं आप लोगों की वजह से। और जितनी कॉन्ग्रेचुलेशंस आप हमें दे रहे हो, आप सब उसके बराबर के हकदार हैं। और ऐसे ही ये परिवार बढ़ता रहे, यही प्यार आप लोगों से मिलता रहे, यही टीचर्स में जो आज प्यार देखा देख रहे हो आप, ये हमेशा बना रहे, बस ये कोशिश करते रहेंगे और rwa परिवार परिवार बना रहेगा। नमस्कार, धन्यवाद। नवीन सर कंटिन्यू करेंगे।
हेलो हेलो हेलो, वापस आएंगे प्यारे बच्चे। निम्नलिखित युद्धों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर दीजिए। एक है इसमें सरनाल का युद्ध, नहीं सरनाल का नहीं, करनाल का युद्ध हो गया। क्या बोलोगे? करनाल का युद्ध है, और बिलग्राम का युद्ध है, धर्मट का युद्ध है और जाजऊ का युद्ध है। तो धर्मट का युद्ध तो प्यारे बच्चे अगर हम बात करें सोलह सौ अट्ठावन में हुआ, ठीक है। क्या बोलेंगे? जब औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच उत्तराधिकार की लड़ाई हुई। बिलग्राम का युद्ध कब हुआ है प्यारे बच्चे? कन्नौज शेरशाह सूरी हुमायूं के बीच हुआ है। और करनाल का युद्ध सत्रह सौ उनतालीस में हुआ जब नादिर शाह भारत में आया। जाजऊ का युद्ध प्यारे बच्चे जब आपका सत्रह सौ सात की बात कर रहे हैं, जब औरंगजेब खत्म हो गया, तो औरंगजेब के बाद में जो आपका उत्तराधिकार की लड़ाई हुई, और उस उत्तराधिकार की लड़ाई में अगर हम मुख्य रूप से बात करते हैं आपका कौन कौन लोग थे गद्दी पर आया था, इसमें बहादुर शाह प्रथम, और बहादुर शाह जो था उसने किसको हराया था आपका? इसके ही दूसरे पुत्र औरंगजेब के आजम को हराया था, ठीक है। इसका क्रम बना लेंगे आप एक बार, कैसे, सही क्रम या घटता हुआ क्रम? तो सही क्रम में लगाना है प्यारे बच्चे। दो तीन दो तीन चार एक, दो तीन चार एक हो जाएगा। नेक्स्ट, मुगल प्रशासन में मुहतसिब था। जो मुगल प्रशासन था उसमें मुहतसिब कौन हुआ करता था? एक सैनिक <coughs> एक सैनिक अधिकारी हुआ करता था, एक धर्म संबंधी अधिकारी हुआ करता था, लोक आचार शास्त्र का प्रभारी अधिकारी हुआ करता था, या पत्राचार विभाग का प्रधान हुआ करता था। एक बार बताएंगे वो कौन हुआ करता था। तो ध्यान से देखेंगे प्यारे बच्चे, आप कहेंगे भैया जी वो हुआ करता था लोक आचार शास्त्र का प्रभारी अधिकारी। एक ऐसे ही मीर आतिश आपको पता होना चाहिए। मीर आतिश कौन हुआ करता था? मीर आतिश हुआ करता था प्यारे बच्चे, आतिशबाजी से याद रख लेना, तोप खाने का। हरकारा कौन हुआ करता था? हरकारा जासूस हुआ करते थे, जासूस थे ये। और सर्वोच्च अधिकारी कौन हुआ करता था? सबसे बड़ा अधिकारी कौन हुआ करता था? सर्वोच्च अधिकारी होता था प्यारे बच्चे आपका कौन? मीर बख्शी। क्या बोलोगे? मीर बख्शी हुआ करता था। नेक्स्ट, मीर सैयद अली और अब्दुल समद किसके समय दरबारी चित्रकार थे? और साथ ही आप मुझे बताएंगे किसके समय को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। तो एक तो चित्रकला का स्वर्णकाल, तो चित्रकला का स्वर्णकाल जो है प्यारे बच्चे वो तो जहांगीर का समय है, सभी जानते हैं। और स्थापत्य कला का जो स्वर्णकाल है, golden period of architecture and golden period of art, ये कौन है आपका? तो स्थापत्य कला आपका शाहजहां और चित्रकला जहांगीर। तो प्यारे बच्चे ये मीर सैयद अली और अब्दुल समद, ये क्या बोलोगे? ये हुमायूं और अकबर के, अकबर के चित्रकार थे। नेक्स्ट, मुगल सम्राट अकबर निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था?
कौन सा वाद्य यंत्र वो बजाते थे बोलेंगे एक बार। तो अकबर कौन सा? अकबर आपको पता होना चाहिए 1556 से 1605 तक आपका शासक था। इसकी सारी चीजें, सारी प्रथा, सारे अभियान जरूर प्यारे बच्चे रिपीटेशन में आपके होने चाहिए। तो क्या बोलोगे? नगाड़ा बजाने में निपुण था। किसको बजाने में? नगाड़ा बजाने में ये निपुण था। वीणा नहीं, वीणा के लिए समुद्रगुप्त को याद रखें और औरंगजेब को याद रखें। वीणा से अकबर का कोई लेना देना नहीं है, वीणा से अकबर का कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। बोलेंगे भी फटाफट से, आगे आएंगे। सामूगढ़ युद्ध सोलह सौ अट्ठावन होगा, रागनी कह रही हैं, रागनी गुप्ता rwa. बिल्कुल प्यारे बच्चे सोलह सौ अट्ठावन है, सोलह सौ अट्ठावन ही तो लिखा था मैंने, क्या कुछ गलत लिख दिया? धर्मट का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन तो कहीं और आया था क्या? छियानवे में सोलह सौ अट्ठावन होगा, क्या कर दिया है मैंने? हम्म, ओ हो हो हो, नहीं सोलह सौ अट्ठावन है। ये सामूगढ़ का युद्ध मैंने बोल के भी बताया आपको प्यारे बच्चे कि ये आपका किस किस के बीच में हुआ था। ये हुआ था आपका दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में। तो औरंगजेब अपनी गद्दी के सर्वाइवल के लिए कब लड़ रहा था? सोलह सौ अट्ठावन में ही लड़ रहा था। गलती से मैंने लिख दिया, इसके लिए रियली सॉरी। आगे आएंगे। एतमा उद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? एतमा उद्दौला अकबर ने, जहांगीर ने, नूरजहां ने या फिर शाहजहां ने बनवाया था? तो एतमा उद्दौला प्यारे बच्चे कौन है आपका? तो आप कहेंगे मिर्जा ग्यास बेग, इसके लिए नूरजहां ने बनवाया। और यही है जिसमें सबसे पहले सफेद संगमरमर का इस्तेमाल हुआ था। क्या? सफेद संगमरमर से निर्मित पहली, क्या बोलोगे? सफेद संगमरमर से निर्मित ये पहली इमारत है, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? बोलेंगे एक बार, क्या बोलोगे? कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? अनारकली का मकबरा, एतमा उद्दौला का मकबरा, रबिया उद्दौरानी का मकबरा या प्यारे बच्चे औरंगजेब का मकबरा? तो क्या बोलोगे? अनारकली मत लिख देना, रबिया उद्दौरानी। ये कौन है? ये प्यारे बच्चे औरंगजेब की एक पत्नी थी। क्या बोलोगे? औरंगजेब की पत्नी थी। औरंगजेब कब से कब तक शासन रहा? सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात। तो औरंगजेब के बेटे ने ये बनवाई है। किसने? औरंगजेब का जो बेटा है आजम शाह, बनी तो औरंगजेब के आदेश पर ही, लेकिन बनवाई किसने है? औरंगजेब के बेटे ने। तो इसी को बोलते हैं प्यारे बच्चे द्वितीय ताजमहल, क्योंकि नकली ताजमहल सा ये लगता है। मैंने आपको फोटो भी इसका दिखाया था। तो ये ताजमहल की प्यारे बच्चे क्या है? फूहड़ नकल इसको हम बोलते हैं। ताजमहल की फूहड़ नकल इसको हम बोलते हैं। और ये कहाँ स्थित है? ये संभाजी नगर में स्थित है। कहाँ पर है? संभाजी नगर महाराष्ट्र में प्यारे बच्चे ये स्थित है, ठीक है, संभाजी नगर महाराष्ट्र।
निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी मुगलकालीन इमारत एवं स्थान सुमेलित नहीं है? शेरशाह का मकबरा सासाराम में है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, जहांगीरी महल सासाराम बिहार में पड़ता है, जहांगीरी महल क्या बुरहानपुर में है, बुलंद दरवाजा क्या फतेहपुर सीकरी में है? तो क्या बोलेंगे? जहांगीरी महल, ये एकदम से भैया गलत हो गया। जहांगीरी महल कहाँ पर है? अकबर ने बनवाया था आगरा में। क्या बोलोगे? जहांगीरी महल कहाँ पर है? हमारा आगरा में। इतनी बात याद रखेंगे, ठीक है। कहाँ पर है ये? आपका आगरा में स्थित है। और दरअसल में ये कुछ नहीं, एक कॉपी था। इसको अगर हम बात करें इसके इतिहास की तो अक-, अकबर ने इसको कॉपी कर लिया था। ग्वालियर के जो राजा थे ना मानसिंह, उनकी जो महल था उसका डिक्टो कॉपी इसको उसने बनवाया था। किस मुगल सम्राट ने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध यानी कि प्रतिबंध लगा दिया था? कौन था? तो क्या उन बोलोगे अकबर ने लगाया क्या? अकबर ने तो शुरुआत की थी पुर्तगालियों के साथ मिलकर के, मैंने बताया ना बर्नेल, उसने तंबाकू को इंट्रोड्यूस किया है। और प्यारे बच्चे तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगा दिया किसने प्यारे बच्चे? जहांगीर ने। क्या बोलोगे? जहांगीर। जहांगीर ने तंबाकू, मैंने बोला था ना आपसे, इसने सब चीजों पर रोक लगाई। खुद ये आपका नशे करता था, खुद नशे करता था और खुद की मौत नशे से हुई इसकी, बहुत अधिक शराब पीने की वजह से। आगे आएंगे, मुगल काल में, मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का या मक्का द्वार कहा जाता था? जहां से ये कहाँ जाते थे? आपका मक्का जाते थे। तो प्यारे बच्चे वो गुजरात का सूरत बंदरगाह था। कौन सा था? गुजरात का सूरत बंदरगाह था। विदेशी यात्री हैं और उनके भारत आने का वर्ष है प्यारे बच्चे, एक बार देखेंगे। हॉकिंस, हॉकिंस बोलेंगे एक बार, हॉकिंस भारत कब आया? 1608 में आया। थॉमस रो भारत जहांगीर के समय आए, ये दोनों ही 1615 में। मनुची वापस, मनुची कब आया? 1658 में आया। रॉल्फ फिच अकबर के समय आया 1583 में। ये प्यारे बच्चे मनुची आपका शाहजहां किसका चल रहा था आपका, क्या बोलोगे, शाहजहां के अंतिम समय में आया। तो क्या बन जाएगा आपका? दो एक दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे, एकदम से ठीक आंसर हो जाएगा। ठीक है। फर्रुख सियर ने 1717 ईस्वी में शाही फरमान के अंतर्गत अंग्रेजों को कहां शुल्क मुक्त व्यापार करने की अनुमति दी थी? फर्रुख सियर ने 1717 में, और याद करो 3000 रुपए में उसने क्या कर दिया था आपका, 3000 रुपए ने उसने बंगाल के अधिकार दे दिए थे ईस्ट इंडिया कंपनी को। और फर्रुख सियर को ही हम क्या बोलते हैं, इसी को ही घृणित शासक इसीलिए कहा गया। क्या बोलेंगे? घृणित शासक इसको कहा जाता है।
भारतीय इतिहास में किंग मेकर के रूप में किसे जाना जाता है? आप याद करें मुगलों में जिन्होंने प्यारे बच्चे क्या किया, फर्रुख सियर को गद्दी से हटा दिया और फिर जिसको वो चाहते मुगलों में गद्दी पर वो राजा होता, तो वो कौन थे आपका किंग मेकर? तो आप बोलेंगे वो दो भाई हैं जी, हुसैन अली और हसन अली। क्या बोलोगे? हुसैन अली और साथ में कौन था आपका? हसन अली था, जिसको अब्दुल्ला खान भी हम कहते हैं। ये कौन है? ये हसन अली है। इन दोनों ने प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे, फर्रुख शियर को हटा दिया था, फर्रुख शियर को हटा दिया था और फर्रुख शियर की जगह इन्होंने गद्दी पर बैठाया था मोहम्मद शाह को। किसको? मोहम्मद शाह को। और ये मोहम्मद शाह जो है प्यारे बच्चे, इसी को हम रोशन अख्तर के नाम से जानते हैं। तो कई बार पूछा जाता है कौन सा मुगल सम्राट है जिसको रोशन अख्तर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, मराठा प्रशासन में पागा क्या था? पागा स्वतंत्र सैनिक था, राज्य आश्रित सैनिक थे, पेशेवर सैनिक थे या दूसरे देश के सैनिक थे? तो मराठा प्रशासन में पागा थे प्यारे बच्चे राज्य आश्रित सैनिक। कौन थे? राज्य आश्रित सैनिक थे। ठीक है, राज्य आश्रित सैनिक जो मतलब राज्य की सुरक्षा के लिए लड़ते थे। संभाजी ने किस एक उत्तर भारतीय व्यक्ति पर विश्वास कर प्रशासन का सर्वोच्च अधिकार सौंप दिया था? बहुत जटिल प्रश्न है, उम्मीद करूंगा आप जटिल पढ़ा हुआ भी नहीं है आपका। कवि कलश पर, राम गोविंद पर, राज गोविंद पर या मनसुख द्विवेदी पर? तो क्या बोलोगे आप? बोलेंगे एक बार। अब बात आती है अष्टप्रधान की। अष्टप्रधान में प्यारे बच्चे जिनको छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने गठन किया, संभाजी ने उसको नष्ट कर दिया। तो संभाजी ने प्यारे बच्चे बोलेंगे फटाफट से बोलेंगे एक बार, नहीं गलत है प्यारे बच्चे, वो बोलेंगे वेरी गुड राधे। तो क्या बोलोगे? कवि कलश कौन थे? मैंने आपको बताया था ना, कवि कलश की आंखें निकलवा ली थी। किसने आंखें निकलवा ली थी? आपका औरंगजेब ने। तो ये कौन थे? ये विश्वास पात्र थे संभाजी के। वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों ने विवेक का प्रयोग करके उत्तर दिया है सही। वेरी गुड, बहुत शानदार। तो क्या बोलेंगे, निम्नलिखित में से किसे मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक का माना जाता है? बालाजी विश्वनाथ जी को माना जाता है, संभाजी महाराज जी को माना जाता है, या बाजीराव प्रथम को माना जाता है, या राजा राम को माना जाता है? तो द्वितीय संस्थापक कौन थे प्यारे बच्चे? क्या बोलोगे? बालाजी विश्वनाथ थे। यही बालाजी विश्वनाथ है जिन्होंने क्या बोला था, पेशवा परंपरा क्या होगी, पेशवा को वंशानुगत इन्होंने कर दिया था। क्या कर दिया था? वंशानुगत, कि पेशवा का बेटा ही पेशवा बनेगा। ठीक है। और पानीपत के बारे में प्यारे बच्चे अगर हम बात करें यहाँ पर, पानीपत पहला जानते हो आप, पानीपत दूसरा आप जानते हो, मुझे बताओ पानीपत तीसरा जानते हो ना? सत्रह सौ इकसठ किस किस के बीच हुआ था? मराठे अहमद शाह अब्दाली, मराठों की तरफ से कौन थे? सदाशिव राव भाव थे, विश्वास राव भाव थे, ये जानते हो ना इनको? ये जरूर आप सब लोगों को पता होने चाहिए।
निम्नलिखित में से किसने पुर्तगालियों से सालसेहे एवं बसीन के द्वीपों को छीना था? बसीन को छीन लिया था आपका किससे? पुर्तगालियों से। तो बाजीराव प्रथम ने छीना था, या बालाजी विश्वनाथ ने जीता था, या बालाजी बाजीराव ने जीता था? तो क्या बोलोगे? बाजीराव प्रथम। मैंने बोला था ना, छत्रपति शिवाजी महाराज जी के क्षेत्रफल को प्यारे बच्चे, जो मराठा साम्राज्य का क्षेत्रफल था उसको सबसे बड़ा बनाया था किसने? वो थे बाजीराव प्रथम। महान लीडर थे। इनकी कहानी आप लोगों को पता होगी, जब मैंने कहा था रंगीला ने इनका चित्र बनाया तो कितना सौंदर्य, कितना शानदार वर्णन उसने किया, तो उसने बोला कि इनको सब कुछ दे देना जो कुछ मांगे। तो ये प्यारे बच्चे क्या बोलोगे आप? बसीन के द्वीपों को पुर्तगालियों से छीन लिया था बाजीराव प्रथम ने। अच्छा, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की अवधि क्या है? प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध मैं आपको दूसरा बता दूं, दूसरा हुआ 1803 से 6। अगर हम बात करें तीसरे की तो 1817 से 18 हुआ, तीन ही युद्ध हुए, ठीक है। पहला हुआ 1775 से 82, और इसमें याद रख लेना 1775 में सूरत की संधि हुई और 1782 में इसमें प्यारे बच्चे सलबाई ट्रीटी हुई, क्योंकि शुरुआत में राघोबा ने की थी, राघोबा ने संधि कर ली थी किससे? आपका ईस्ट इंडिया कंपनी से, लेकिन इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी की हार हुई और पहले युद्ध को मराठे जीते थे, और फिर मराठों ने संधि की थी 20 साल के लिए किससे? अंग्रेजों से, सलबाई की संधि, ठीक है। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन था? क्या बोलोगे? तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन था? वॉरेन हेस्टिंग्स नहीं था, लेकिन नाम उसका हेस्टिंग्स ही था। क्या बोलोगे? वो हेस्टिंग्स था। अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? आप लोगों को पता होना चाहिए प्यारे बच्चे, जब आपका शासन कर रहा था मोहम्मद शाह रंगीला, क्या बोलोगे? मोहम्मद शाह रंगीला। तो मोहम्मद शाह रंगीला के प्यारे बच्चे शासन के समय पर, मोहम्मद शाह रंगीला के शासन के समय पर बहुत सारे राजाओं ने स्वयं को स्वतंत्र कर लिया। वो कौन राजा थे जिन्होंने खुद को स्वतंत्र कर लिया? इसमें प्यारे बच्चे एक तो अवध का नाम आता है। कौन थे? सादत खां, 1722 में खुद को स्वतंत्र कर लिया। और इसी अवध का अंतिम शासक था आपका वाजिद अली। याद है अंग्रेजों ने आपका कुशासन का आरोप लगा करके अवध को छीन लिया था 1856 में, यही अवध है। और ऐसे ही 1724 चिंकलिच खां मत भूलना, जिसको हम निजामुल मुल्क के नाम से जानते हैं। क्या बोलोगे? चिंकलिच खान, चिनकिलिच खान प्यारे बच्चे, चिनकिलिच खान, जिसको हम किसके नाम से जानते हैं? निजामुल मुल्क के नाम से जानते हैं। किस नाम से? निजाम उल मुल्क के नाम से जानते हैं। इसी को हम आसफ जहां बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसी को हम? आसफ जहां बोलते हैं। ये सारी चीजें हमने बहुत क्रम से पढ़ी।
प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ उनहत्तर, छियासठ नहीं सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी में कौन विजयी हुआ था? प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। तो आप सोचें आंग्ल मैसूर युद्ध कितने हुए, बता सकते हैं प्यारे बच्चे? क्या बोलेंगे? तो आंग्ल मैसूर युद्ध हुए थे प्यारे बच्चे सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर। एक बच्चा कह रहा सर जी ट्रिक से याद कराएं। प्यारे बच्चे मैं आपसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांग चाहता हूँ इस बात के लिए कि मैं आपको नहीं करा सकता हूँ, ये मुझ पे आता नहीं है <laughs> ये किसी और से आता होगा, ये आप ट्रिक से वहाँ सीखें, प्लीज़ रिक्वेस्ट। ट्रिक के चक्कर में मेरे दोस्त यहीं तुम रह जाओ, मत करो ऐसा, अपने जीवन के साथ क्यों खेल रहे हो, अच्छे से पढ़ाई करो। सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर प्यारे बच्चे कौन सी संधि हुई थी, एक बार मैं आपसे जानना चाहता हूं। बोलेंगे तो आप कहेंगे भैया जी यहाँ पर मद्रास की संधि से खत्म हुआ। सत्रह सौ चौरासी में मंगलौर की संधि हुई थी, ये यहाँ पर खत्म हुआ। सत्रह सौ बानवे में यहाँ पर श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी, किसकी? श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी, और यहाँ तो टीपू सुल्तान मारा ही गया था। तो क्या बोलेंगे, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन विजयी हुआ? तो पहले युद्ध में कौन विजयी हुआ था? हैदर अली विजयी हुआ था। क्या बोलोगे? हैदर अली इस युद्ध को जीता था, ठीक है। बाद में कमजोर हुआ फिर आपका मैसूर साम्राज्य, दूसरे में ये हारे, तीसरे में ये और हारे, पचास प्रतिशत देना पड़ गया इनको, और चौथे में तो ये प्यारे बच्चे टीपू सुल्तान मारा गया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, कौन सा सुमेलित है, एक सेकंड का टाइम देना। बोलेंगे भाई, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित है? प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हैदर अली पराजित हुआ था। ये कह रहे हैं कि पहला जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर, उसमें हैदर अली पराजित हुआ था। गलत बात है, हैदर अली इस युद्ध को जीता था, ठीक है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली ने अंग्रेजों को पराजित किया, नहीं, इसमें हैदर अली खुद पराजित हुआ था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध टीपू सुल्तान युद्ध जीता और अपना भूभाग अंग्रेजों को नहीं दिया, ऐसा कैसे हो जाएगा? है, टीपू सुल्तान हार गया था और इसने अपना साम्राज्य दिया था आधा। चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू पराजित हुआ और युद्ध के मध्य दिवंगत हो गया। ये सत्रह सौ निन्यानवे की बात है और एकदम से सही स्टेटमेंट ये है। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अकाल तख्त का निर्माण कराया था? गुरु रामदास थे, गुरु तेग बहादुर थे, गुरु हरगोविंद थे या फिर गुरु नानक थे? बोलेंगे भैया कौन से गुरु थे? भैया जी क्या हुआ आपके नेत्रों में? <laughs> नेत्रों में कुछ नहीं हुआ, मैं रात दरअसल में दो ही घंटे सो पाया। नेत्रों में कुछ नहीं हुआ, वो आंखें बस ऐसा हो लग रहा होगा तुम्हें सूझ गई हो आंखें, बाकी कोई दिक्कत।
बोलेंगे भाई फटाफट से। लाल लग रही है क्या आंख ज्यादा? हम्म, ज्यादा लाल लग रही है यहाँ से है? कोई नहीं, <laughs> आए भैया। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अकाल तख्त का निर्माण किया था? तो क्या बोलेंगे, अकाल तख्त किसने बनवाया था? प्यारे बच्चे गुरु हरगोविंद जी ने बनवाया था। गुरु हरगोविंद, आज सोएंगे बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, <laughs> ठीक हो जाएंगे। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? ये तुम्हारे फिंगर टिप्स होने चाहिए। प्लासी, बक्सर, सारे युद्ध आपके फिंगर टिप्स होने चाहिए। तो क्या बोलोगे, 23 जून 1757 को। कौन कौन भिड़ गए? एक तरफ क्लाइव भिड़ गया, एक तरफ सिराजुद्दौला भिड़ गया। कौन भिड़ गया? क्लाइव वर्सेस सिराज। ठीक है, प्लासी का युद्ध अंग्रेजों की एक शुरुआत थी, लेकिन बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने प्यारे बच्चे खुद को इस्टेब्लिश कर दिया था एकदम से। अंग्रेजी शासन की एक मजबूत शुरुआत बना। और इसमें 1764 में प्यारे बच्चे कौन था? एक तरफ मुनरो था, और मुनरो के खिलाफत में कौन थे? आपका कासिम था, अवध का नवाब शुजाउद्दौला था। अगर हम बात करें शाह आलम द्वितीय था, जो आपका कहाँ से था? दिल्ली से था। ठीक है, नेक्स्ट आगे आएंगे। बहुत बढ़िया सर, भैया 170 क्वेश्चन है। <laughs> निम्न में से कौन नीली जल योजना, जिसको ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित है कहते हैं, जो ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित है, कौन है? तो पुर्तगाली आए चौदह सौ अट्ठानवे में, वास्को डी गामा आया, सभी जानते हैं। तो जो पहला पुर्तगाली आया 1505 से 1509, उसने हिंद महासागर में प्यारे बच्चे कंट्रोल के लिए क्या लाया था? वो आपका ब्लू वाटर पॉलिसी लाया था, जिसको अल्बुकर्क जो 1509 से लेकर के 1515 तक था, इसने ब्लू वाटर पॉलिसी को क्या कर दिया था? रद्द कर दिया था। भारत में डच का प्रारंभिक उपनिवेश कहां पर था? जब डच लोग आए, डच कहां से आए थे? डच, आप कहेंगे भैया डच आए थे नीदरलैंड से। तो डचों ने, तो ये उपनिवेश पहले से बहुत क्वेश्चन पूछता है। गागर में सागर का यही मतलब है कि वो आपको बता दे कि प्रश्न किसके आसपास और कहां से पूछे जाएंगे। मसूलीपट्टनम, क्या बोलोगे? मसूलीपट्टनम में ये प्यारे बच्चे उनका पहला कारखाना खुला, और यहां पर पुलीकट में उन्होंने 1610 में कारखाना खोला। 1605 में प्यारे बच्चे मसूलीपट्टनम में खोजा। और प्रथम डच व्यक्ति कभी कोई पूछ लेना कौन था, तो कौन था? कार्नेलिस हाउटमैन था। कौन था? कार्नेलिस द हाउटमैन था। लेकिन वेदरा का युद्ध कभी मत भूलना। वेदरा सत्रह सौ उनसठ में क्या हो गया था? डच अंत हो गया था, क्योंकि डच टकरा गए किससे? ईस्ट इंडिया कंपनी से, और ये क्या हो गए? तबाह हो गए। ठीक है, किसके शासनकाल में भू राजस्व से संबंधित स्थायी बंदोबस्त स्थापित किया था? बोलेंगे भी फटाफट से।
<laughs> चलो आगे आएंगे। किसके शासन, किसने शासनकाल में भू राजस्व से संबंधित स्थायी बंदोबस्त स्थापित किया था? बोलेंगे एक बार, तो क्या बोलेंगे आप? जॉन शोर, क्लाइव या फिर कॉर्नवालिस। तो जानते हो ना, नागरिक सेवा का जन्मदाता है, नागरिक सेवा का, पुलिस सेवा का जन्मदाता है, ठीक है, तो दिक्कत क्या बोलोगे? नागरिक सेवा, पुलिस सेवा का जन्मदाता है और 1786 से 1793 और फिर ये बने थे 1805 में। ये बिल्कुल याद रखेंगे आप, बहुत इंपॉर्टेंट है कॉर्नवालिस। अच्छा, कॉर्नवालिस की समाधि कहाँ है बताओ एक बार, बोलोगे एक दिन। नेक्स्ट आगे आएंगे। भू राजस्व से संबंधित महालवाड़ी व्यवस्था, इसका जनक किसे माना जाता है? मैंने आपको मालवाड़ी व्यवस्था बताया, मद्रास भी बताया, 1820 भी बताया, सारी चीजें हमने बात की थी प्यारे बच्चे। किसको जाना जाता है? हाल्ट मैकेंजी को माना जाता है कि ये महालवाड़ी व्यवस्था का क्या है, जनक है। वर्ष 1921 में मोपला विद्रोह कहां पर हुआ था? मोपला विद्रोह के बारे में मैंने आपको कई बार स्टेटमेंट दिया है। मैंने आपसे कहा था कि ये मोपला था जिसको मोपला विद्रोह नाम दे दिया गया, दरअसल में एक नरसंहार था। तो इस नरसंहार में प्यारे बच्चे अगर हम बात करें तो ये कहाँ पर हुआ था? ये केरल में हुआ था और कई बार इसका क्षेत्र भी पूछा गया है परीक्षाओं में, मालाबार क्षेत्र में। इसमें मतलब लगभग मतलब अगर बात करें हम तो संख्या में अगर गिनते हैं, एनी बेसेंट ने लिखा है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने लिखा है कि पचास हजार हिंदुओं का कत्ल यहाँ पर कर दिया गया, ठीक है, विद्रोह के नाम पर। जब खिलाफत आंदोलन हमारे देश में चल रहा था उस समय पर यह कत्लेआम हुआ था। तो मोपला विद्रोह प्यारे बच्चे कहाँ पर? केरल में। और इसमें कौन जुड़ा हुआ था जो नेतृत्व कर रहा था इस नरसंहार को करने के लिए? वो था मुसलियार। कौन था? मुसलियार था, इसी ने यह नरसंहार मचाया था, ठीक है। अच्छा, एक चुआर विद्रोह याद रख लेना। चुआर विद्रोह ये ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह है कुछ। चुआर विद्रोह 1768 का है। किसने चलाया था? जो हमारे दुर्जन सिंह थे। कौन थे? दुर्जन सिंह थे, इन्होंने चलाया था, ठीक है। कोल विद्रोह आपसे पूछे प्यारे बच्चे, कोल विद्रोह कब का है? तो 1831-32 में हुआ। ये थे हमारे सुरगा और सिंगराय, इन्होंने चलाया था। दोनों जरूर याद रखेंगे, ठीक है। और संथाल विद्रोह, संथाल विद्रोह प्यारे बच्चे 1855 का, ये किसने चलाया था? ये सिद्धू कान्हू, इन्होंने नेतृत्व किया था। सिद्धू और कान्हू बोलते हैं, इन्होंने इसका नेतृत्व किया था। नेक्स्ट, गोपाल कृष्ण, गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल यानी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की? जानते हैं आप सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के बारे में? तो किसने स्थापना की थी बोलेंगे एक बार?
तो वर्ष 1902 में की, 1903 में की या फिर 1905 में की? तो क्या बोलोगे भैया जी 1905 में की। ये कौन थे? मोहनदास करमचंद गांधी के गुरु थे। कौन थे ये? मोहनदास करमचंद गांधी के ये गुरु थे प्यारे बच्चे। और याद रख लेना कहाँ पर हुई थी ये स्थापना? पुणे महाराष्ट्र में ये स्थापना हुई थी। और इनके साथी कौन थे इस काम में? सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। कौन थे? सुरेंद्र नाथ बनर्जी कौन थे इनके साथ में थे प्यारे बच्चे इस काम में, ठीक है। निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहला, जिसको हम कहते हैं कि उसने सोए भारत को जगाया है। जो भारत कहीं पर अपनी प्रथाओं के साथ कुछ थोड़े से सुधार की जरूरत थी, नाममात्र के सुधार की जरूरत थी, वो सुधार किया। तो किसने जगाया? राजा राम मोहन राय। सब कुछ जानते हो प्यारे बच्चे, सिर्फ एक क्वेश्चन बता देना, आत्मीय सभा का गठन किस वर्ष हुआ? अगर ये बता दिया तो मैं समझूंगा सारी चीजें आपकी तैयार हैं। आत्मीय सभा पूछे आपसे, ब्रह्म समाज पूछे, तो क्या बोलोगे? ब्रह्म समाज 1828 का है और आत्मीय सभा मैं देखना चाहूंगा आप लोगों के उत्तर 1815। बहुत गजब, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त मेरे, वेरी गुड। तो आत्मीय सभा प्यारे बच्चे 1815 में, और इन्हीं के प्रयासों से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा खत्म हुई, बेंटिक के प्रयासों से ठगी प्रथा खत्म हुई, शिशु वध पर रोक लगी, ठीक है। इन्हीं के अखबार हैं आपका मिरात उल अखबार, अगर बात करें हम क्या बोलोगे? मिरात उल अखबार किसका है? वो इन्हीं का है प्यारे बच्चे। संवाद कौमुदी किसका है? वो इन्हीं का है। क्या बोलोगे? संवाद कौमुदी इन्हीं का है। इन्हीं की उपा प्यारे बच्चे जो समाधि है वो कहाँ पर है? ब्रिस्टल में है। 1772 से लेकर के 1833 तक ये जिए थे, जीवन था इनका। नेक्स्ट, आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? पहले आधुनिक पुरुष, अब यही क्वेश्चन है। नाना साहिब को बोलेंगे, ए ओ ह्यूम को बोलोगे, राजा राम मोहन राय को बोलोगे या स्वामी विवेकानंद? तो क्या बोलोगे? राजा राम मोहन राय को। तो भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष इनको कहा था गोपाल कृष्ण गोखले ने। गोपाल कृष्ण गोखले, क्या बोलोगे? गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये याद रखें। किसने कहा था? गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा था। राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? बोलेंगे एक बार, राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? बहुत बढ़िया, मनोज कुमार, वेद प्रकाश तिवारी, दामोदर बघेल, विकास सोनकर, उपासना तिवारी, सीमा, अमन, संतोष, विराट मिठालिया, आशु सिंह गौर, रजत सिंह, विजय यादव, ऋतुराज राजपूत, वेरी गुड। राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? तो क्या बोलेंगे? बाल विवाह का विरोध किया, सती प्रथा का, मूर्ति पूजा का, पाश्चात्य शिक्षा का, वेस्टर्न जो एजुकेशन थी उसके प्यारे बच्चे वो क्या बोलते हैं आपका अग्रसर थे उसकी तरफ, वो चाहते थे कि लोग इस शिक्षा के सामने जुड़े।
प्रार्थना समाज संस्था के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती, ये तो प्यारे बच्चे किसके हैं? आर्य समाज के। आर्य समाज अठारह, क्या बोलोगे? 1875 का आर्य समाज। राजा राम मोहन राय नहीं है, स्वामी सहजानंद नहीं है, कौन थे? एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे थे। और महाराष्ट्र में यही प्रार्थना समाज प्यारे बच्चे किसके द्वारा? केशव चंद्र सेन। कौन थे? केशव चंद्र सेन। और इनके साथ एक अन्य व्यक्ति कौन थे? आत्मा राम पांडुरंग। क्या बोलोगे? आत्मा राम पांडुरंग। ठीक है, ये हमेशा याद रखेंगे आप, आत्मा राम पांडुरंग। और जो ये एम जी रानाडे हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? महाराष्ट्र का सुकरात कहते हैं। क्या बोलते हैं? महाराष्ट्र का सुकरात इन्हीं को कहते हैं। ठीक है जी। विवेकानंद जी ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में कब भाग लिया था? आएंगे 1872 में भाग लिया, 1890 में, 1893 में या 1901 में? 1893 में लिया। कब जन्म हुआ था एक बार बोलेंगे प्यारे बच्चे इनका, तो आपका आंसर आएगा 12 जनवरी 1863 को, और आपका 4 जुलाई 1902 को ये एक्सपायर हो गए थे। ठीक है, 4 जुलाई 1902। 12 जनवरी इन्हीं के लिए प्यारे बच्चे क्या मनाते हैं हम? आप लोग जानते हैं राष्ट्रीय युवा दिवस इन्हीं की याद में मनाया जाता है। क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय युवा दिवस इन्हीं की याद में प्यारे बच्चे मनाया जाता है। पुस्तकों की इनकी बात करें तो माई मास्टर से लेकर के प्यारे बच्चे आपका ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग, राजयोग, ये सब किसकी पुस्तकें हैं? ये स्वामी विवेकानंद जी की पुस्तकें हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। और इनका वो मठ मत भूलना, 1897 में जो इन्होंने बेलूर मठ की स्थापना की, रामकृष्ण मिशन की, सॉरी उसकी रामकृष्ण मिशन की, इनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। माँ थी शारदा मणि, याद है? आगे आएंगे। थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? थियोसोफिकल सोसाइटी प्यारे बच्चे अगर हम बात करते हैं 1875 में बनी, और कहाँ बनी थी ये? न्यूयॉर्क में बनी। कहाँ पर बनी? न्यूयॉर्क में बनी थी। एक तो कर्नल अल्काट थे और एक थी मैडम ब्लाटावस्की, उन दोनों ने मिलकर के इसको बनाया। और प्यारे बच्चे फिर ये भारत आई, तो भारत में जब इसका प्रयोग प्यारे बच्चे मतलब प्रसार शुरू हुआ तो इसका जो अड्डा बनाया गया वो बनाया गया अडियार मद्रास में। क्या बोलोगे? अडियार मद्रास में। क्योंकि जब कर्नल अल्काट की मौत हो गई तो कर्नल अल्काट की मौत के बाद में एनी बेसेंट फिर इसकी अध्यक्षता चुनी गई। यही एनी बेसेंट फिर भारत में आकर के काम करती हैं। इन्होंने ही होम रूल चलाया, होम रूल चलाया इन्होंने ही प्यारे बच्चे, और होम रूल लीग इन्होंने चलाया अप्रैल, अप्रैल 1916 में। अब तुम मुझे बताएंगे एक बार, नहीं, इन्होंने होम रूल चलाया आपका सितंबर 1916 में। क्या बोलोगे? जो इन्होंने होम रूल चलाया वो चलाया आपका प्यारे बच्चे सितंबर 1916 में। ठीक है, सितंबर 1916 में। और यही इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता कब बनी थी आपका 1917 में। अच्छा, दूसरे व्यक्ति कौन है जिन्होंने होम रूल चलाया था, बता सकते हो प्यारे बच्चे? भारत के दूसरे व्यक्ति कौन है जिन्होंने होम रूल आंदोलन को चलाया था?
बोलेंगे फटाफट से। महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता था? एम जी रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित रमाबाई या गोपाल हरि देशमुख? तो कौन है आपका प्यारे बच्चे? गोपाल हरि देशमुख है। इन्हीं को राव बहादुर भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था इनको? राव बहादुर भी इन्हीं को कहा जाता था। पंडिता रमाबाई कभी मत भूलना, आर्य, मैंने आपको पहले भी बताया था, आर्य महिला समाज के लिए जानी जाती हैं। आर्य महिला समाज, पंडिता रमाबाई 1881। और प्यारे बच्चे शारदा सदन की स्थापना किसने की थी? तो वो भी पंडिता रमाबाई। क्या बोलोगे? शारदा सदन की स्थापना भैया जी 1889 में किसने की थी? वो इन्होंने ही की थी। आगे अंग्रेजी पत्र इंडिपेंडेंट जुड़ा था। जो अंग्रेजी का पत्र है इंडिपेंडेंट, ये किससे जुड़ा हुआ था? बोलेंगे एक बार। महात्मा गांधी से, सी आर दास से, जवाहरलाल नेहरू से या फिर मोतीलाल नेहरू से जुड़ा हुआ था। तो अंग्रेजी का पत्र इंडिपेंडेंट किससे संबंध है इनका? क्या बोलोगे? मोतीलाल नेहरू से संबंध है। जवाहरलाल नेहरू का संबंध था नेशनल हेराल्ड से। किससे? नेशनल हेराल्ड से संबंध था किसका आपका? जवाहरलाल नेहरू का। सी आर दास की बात करते हैं, चितरंजन दास जो सुभाष चंद्र बोस जी के राजनीतिक गुरु थे, फॉरवर्ड मैगजीन थी इनकी, और महात्मा गांधी जी की यंग पत, यंग इंडिया तो थी ही, और एक हरिजन थी इनकी। क्या थी? हरिजन, और साथ में यंग इंडिया। क्या बोलोगे? यंग इंडिया मैगजीन, ये महात्मा गांधी जी की थी। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है? वैलेंटाइंस रोल, उसकी पुस्तक है इंडियन स्ट्रगल, तो ये तो इंडियन स्ट्रगल तो सुभाष चंद्र बोस जी की है। वैलेंटाइंस रोल नहीं समित हुआ। V D Savarkar unhappy India, ये भी नहीं है। ये दुखी भारत, ये लाला लाजपत राय जी की है, लाला जी की बुक है। वी डी सावरकर की जी बुक थी 1857 के ऊपर। सुभाष चंद्र बोस जी की इंडियन अर्नेस्ट किसकी है? वैलेंटाइंस रोल की है। क्या बोलोगे? वैलेंटाइंस रोल की है इंडियन अर्नेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ एक ही किताब आपका प्यारे बच्चे, the man, the man who, क्या बोलोगे? The man who divided India, the man who divided India, Rafiq Zakaria की पुस्तक है और ये एकदम मैच है। सही जोड़े बनाएंगे प्यारे बच्चे और बताएंगे। विपिन चंद्रपाल, अरविंद घोष, ब्रह्मबोधन उपाध्याय और मोहम्मद अली। विपिन चंद्रपाल की कौन सी मैगजीन थी? अरविंद घोष का संबंध किससे है? तो आप कहेंगे अरविंद घोष वंदे मातरम से हो गए, और मोहम्मद अली का खिलाफत आंदोलन के दौरान का कॉमरेड हो गया, ब्रह्मोबंदा उपाध्याय की संध्या हो गई और विपिन चंद्रपाल की न्यू इंडिया हो गई। ठीक है, न्यू इंडिया आप लोग याद रख लेना, वो किसकी है? एनी बेसेंट जी की भी है। तो क्या बन जाएगा आपका? एक तीन चार दो, एक तीन चार दो। तो ऑप्शन ए प्यारे बच्चे हमारा एकदम से सही बन जाए।
1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बारे में याद करो एक बार। तो आप कहेंगे कि जो देसी भाषा के अखबार थे उन पर रोक लगा दी। खतरनाक कौन आया था भैया? खतरनाक आया था लिटन, बहुत रोक लगाई इसने। 1878 में एक तो वर्नाकुलर हो गया, एक शस्त्र अधिनियम, भारतीयों के शस्त्र रोकने पर इसने क्या बोल दिया, रोक लगा दी। ऐसी तमाम रोक इसने लगाई। रिपन ने इसको खत्म किया था, रिपेल कर दिया 1882 में। 1882 में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को खत्म किया था। इस शस्त्र अधिनियम को भी रिपन ने ही खत्म किया था, ठीक है, याद रखें। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास निम्नलिखित में से किसने किया? मदन मोहन मालवीय, महाराजा विभूति नारायण सिंह, अप हार्डिंग ने, या फिर आपका एनी बेसेंट ने किया था। तो किसने किया था शिलान्यास? मदन मोहन मालवीय ने। गांधी जी ने यहीं पर जब भारत आए थे तो अपनी पहला पहला स्पीच यहीं पर दिया था। तो कौन थे? मदन मोहन मालवीय थे। कब बना था बीएचयू? तो आप क्या बोलेंगे? बीएचयू भैया जी बना था आपका 1916 में, ठीक है। और बीएचयू की अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, तो ये दरअसल में पहले सीएचसी था। सीएचसी ये बना था आपका अठारह सौ अट्ठानवे में। सीएचसी बोले तो सेंट्रल हिंदू कॉलेज, जो एनी बेसेंट ने बनाया था। किन्होंने बनाया था? एनी बेसेंट ने बनाया था प्यारे बच्चे, ये central CHC, central Hindu college, जो बन गया बाद में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक है। नेक्स्ट, किसके सतत प्रयत्नों से बंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? दयाराम गिंडुमल, डी के कर्वे, रमाबाई या फिर एम जी रानाडे। तो क्या बोलोगे प्यारे बच्चे? मैंने आपको बताया था, जब मैंने आपको भारत रत्न बताया था तो मैंने बोला था उन्नीस सौ अट्ठावन में महर्षि कर्वे जी को उनके सौवें जन्मदिन पर, एक बार थम्स अप करना जो इस बात को जानते हैं, कि उनके सौवें जन्मदिन पर उनको मिला था भारत रत्न। तो वो डी के कर्वे कौन है कि महिला शिक्षा के लिए उन्होंने बड़ा बेहतरीन काम किया। और महिला शिक्षा में प्यारे बच्चे अगर हम बोले तो उन्होंने एक स्कूल विश्वविद्यालय एस एन डी टी, इसको बोलते हैं श्री नाथीबाई ठाकरसी, ठाकरसी विद्यापीठ, ये मुंबई की है, 1916 की, 1916 की। तो किसने? डी के कर्वे, डी के कर्वे ने इसको स्थापित किया था। यही है डी के कर्वे, धोंदो केशव कर्वे, जिनको इनके जन्मदिन के सौवें या बोलते हैं सौवें जन्मदिन पर इनको भारत रत्न मिला। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? डलहौजी था क्या? आप बोलेंगे डलहौजी तो भैया नहीं है, अठारह अड़तालीस से छप्पन है। इस कार्यकाल में जो हुआ, चाहे रेल चली हो, चाहे डाक चला हो, चाहे रेल विधवा विवाह ड्राफ्ट किया गया हो, आपका डाक तार, ये सब इस समय के हैं। मिंटो था क्या? कैनिंग था? हाँ जी, कैनिंग है अठारह सौ छप्पन से बासठ। तो कैनिंग के समय पर प्यारे बच्चे क्या हुआ, ये विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन। इसका सिर्फ आप मुझे प्रतीक बता दो, प्रतीक क्या था इसका? तो आप कहेंगे रोटी बोलेंगे भी फटाफट से, एक एक बच्चे का आंसर आना चाहिए। रोटी और कमल, क्या बोलोगे? रोटी और कमल। बहुत बढ़िया सर, ये मेरा कॉलेज है S N D T, very good. Kanpur में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? बोलेंगे देखो बख्त खान कहाँ था? ये तो दिल्ली में था। कुंवर कुंवर सिंह कहाँ थे? ये प्यारे बच्चे बिहार में थे। मौलवी अहमदुल्ला कहाँ थे? ये आप लोग बताएंगे। और ये मैंने आप बता दिए आसान सा प्रश्न। कानपुर में कौन थे विद्रोह का नेतृत्व करने वाले? वो नाना साहेब थे। कौन थे? नाना साहेब थे। मेरठ में कौन थे प्यारे बच्चे? मेरठ में प्यारे बच्चे कौन थे? कदम सिंह थे। क्या बोलोगे? मेरठ में कदम सिंह थे। बागपत में कौन थे प्यारे बच्चे? बागपत में थे आपका क्या बोलोगे? शाहमल थे। क्या बोलते हैं इनको? राव कदम सिंह गुजर बोलते हैं। और बाबा शाहमल जाट ये बागपत में थे। हरियाणा में कौन थे आपका? हरियाणा में थे राव तुला राव, ठीक है, राव तुला राव, ठीक है। और आगे बात करेंगे गोरखपुर में कौन थे? गजोधर सिंह थे। गोरखपुर में कौन थे? गोरखपुर में थे गजोधर सिंह थे। कौन थे प्यारे बच्चे? गजोधर सिंह थे। अब मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था, अठारह सौ सत्तावन का सरकारी इतिहासकार कौन है, ये तुम मुझे बता दो एक बार। अठारह सौ सत्तावन का जो प्यारे बच्चे गवर्नमेंट जो सरकारी इतिहासकार था वो कौन था? तो क्या बोलो? एस एन सेन भैया जी, सुरेंद्रनाथ सेन था, ठीक है। लेकिन याद रख लेना the great rebellion, क्या बोलोगे? The great rebellion book किसने लिखी है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रेट रेबेलियन बुक लिखी है आपका अशोक जी ने। क्या बोलोगे? अशोक मेहता जी ने लिखी है, ये याद रख लेना। अठारह सत्तावन के संग्राम पर है। जैसे the war of independence 1857, ये भी पुस्तक लिखी गई थी आपका किसने? ये लिखी थी आपका प्यारे बच्चे कौन थे? तो हमारा आंसर आएगा भैया जी वो थे हमारे कौन? वी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन तो प्यारे बच्चे अठारह सौ पचासी में हुआ। कांग्रेस की स्थापना किसके समय पर हुई? डफरिन के समय पर हुई। और अठारह सौ पचासी के बाद में प्यारे बच्चे अठारह सौ छियासी, तो पहले में तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ठीक है, कहाँ पर? बंबई में व्योमेश चंद्र बनर्जी। और दूसरे में कौन थे आपके कलकत्ता में? क्या बोलोगे? फिरोज शाह मेहता थे क्या भैया? तो आप कहेंगे दादा भाई नेहरू जी थे। तीन बार रहे, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छह। याद है ना, बक मई बक। एक सौ बयालीस गलत है, एक बच्चा कह रहा है। देख लेते हैं भैया एक सौ बयालीस में क्या कुछ गलती कर दी क्या?
142 में क्या कुछ गलती कर दी? 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? बिल्कुल ठीक है, मैंने देखो बोला मैंने है, बस गलत मार्क कर दिया, इतना तो तुम कर सकते हो। मैंने बोला 1878 में शस्त्र अधिनियम लेकर के आया लिटन, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेकर के आया, ये मैंने यहाँ आपसे बोला भी है। रिपन ने, रिपन ने उसको खत्म कर दिया 1882 में। रियली सॉरी, मैंने ही गलत मार्क किया था, लेकिन तुम सुन भी लिया करो यार थोड़ा सा कभी कभार, ये बच्चे नहीं बन सकते ये सब कुछ चाहिए एकदम लिखा हुआ, डिजाइन बना हुआ करना चाहिए। सही है, मेरी ही गलती। जनगण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन अठारह सौ छियानवे, तो यहाँ तो अठारह सौ छियानवे तो वंदे मातरम, और यहाँ आपका रहमतुल्लाह शानी थे। कौन थे? रहमतुल्लाह शानी। और यहाँ थे अध्यक्ष बताना प्यारे बच्चे 1911 में कौन थे? तो आप कहेंगे पंडित बिशन नारायण धर थे। पंडित बिशन नारायण धर ये भी कलकत्ता का ही है, ठीक है। तो कहाँ पर? 1911 में, ठीक है। आगे निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1904 में क्रांतिकारियों की एक गुप्त सोसाइटी संस्था अभिनव भारत स्थापित की थी? मित्र मेला के लिए भी नाम जाता है। तो क्या खुदीराम बोस थे? नहीं जी। श्यामजी कृष्ण वर्मा इंडिया हाउस के लिए याद है? इंडिया हाउस मैंने आपको बताया था, ब्रिटेन में उन्हीं के तले श्यामजी कृष्ण वर्मा ने घर खरीद करके भारतीय छात्रों को स्कॉलरशिप दी थी। लाला हरदयाल 1913 किसके लिए? सैन फ्रांसिस्को में। कौन क्या बनाया था इन्होंने जरा बताएं? सैन फ्रांसिस्को में इन्होंने बनाया था प्यारे बच्चे आपका क्या? गदर पार्टी को। गदर पार्टी। वीडी सावरकर ये कौन है प्यारे बच्चे जिन्होंने किसकी स्थापना की थी? वीडी सावरकर जी ने स्थापना की थी आपका इसकी अभिनव भारत की। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आंदोलन की अवधि में जिस घटना में मतभेद के बीज थे और वह जिसने अंततः देश का विभाजन कराया था वो कौन सी घटना थी? 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई इसलिए देश का विभाजन हो गया। 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ इसलिए देश का विभाजन हो गया। गांधी जी द्वारा खिलाफत आंदोलन को समर्थन किया गया इसलिए देश का विभाजन हुआ। विधानसभाओं में मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों और स्थानों को जो आरक्षित किया गया यही कारण बना प्यारे बच्चे देश के विभाजन का। नेक्स्ट, क्रांतिकारी जो हार्डिंग बम कांड में शामिल नहीं था कौन है? मास्टर अमीचंद तो थे भैया, भाई बाल मुकुंद भी थे, अवध बिहारी भी थे, जानते हो ना, अवध बिहारी भी थे, बसंत कुमार विश्वास भी थे जिन्होंने बम फेंका था। बसंत कुमार विश्वास, पता है ना, हार्डिंग बम कांड 1912 का, जब कौन जा रहा था आपका, इसी को हम बोलते दिल्ली षड्यंत्र।
दिल्ली षड्यंत्र, हार्डिंग हाथी पर बैठा हुआ था, लेडी हार्डिंग भी बैठी हुई थी और महावत मारा गया था जो हाथी को चला रहा था, इन्होंने बम मार दिया उसके ऊपर। भगवती चरण वोरा नहीं थे। भगवती चरण वोरा की बुक का नाम आप बताएं, कौन सी बुक लिखी है इन्होंने? तो याद है ना, philosophy of bomb. Philosophy of bomb किसने लिखी है? वो भगवती चरण वोहरा ने लिखी। ठीक है। कांग्रेस के वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कौन सा मुख्य दूरगामी परिणाम वाला निर्णय लिया गया था? 1916, जिसमें एसी मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार थे, अंबिका चरण मजूमदार थे। तो मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग स्वीकार इन्होंने कर ली। कांग्रेस और मुस्लिम लीग का अस्थायी विलय हो गया। कांग्रेस का अध्यक्ष एक मुस्लिम व्यक्ति चुना गया, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या बोलेंगे भैया? कांग्रेस और मुस्लिम लीग का एक अस्थायी विलय हो गया, यानी नरम दल और गरम दल एक हो गए और साथ में मुस्लिम लीग भी इसमें शामिल हो गया था। और विभाजन कब हुआ था प्यारे बच्चे? तो विभाजन 1907, राज रास बिहारी आप याद रखेंगे, विभाजन हुआ था 1907 में कांग्रेस का। गदर पार्टी के, गदर पार्टी से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं था? लाला हरदयाल, पंडित रामचंद्र, बरकतुल्ला और खुदीराम बोस। तो क्या बोलोगे? खुदीराम बोस जी, आप सारे बच्चे समझ सकते हैं, ये तो एचआरए से संबंध रखते थे, एचआरए से संबंध रखते, ठीक है। गदर पार्टी क्या बोलते हैं? प्रशांत तट का हिंदी संघ किस संगठन को कहा जाता था? प्रशांत तट का हिंदी संघ किसको कहा जाता था? गदर पार्टी। जंग दा हो का नारा, ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई थी उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ तेरह सैन फ्रांसिस्को में, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले का समय था और इनको लगता था कि अब हमको ऐसा माहौल बनाना चाहिए ताकि देश हमारा क्या हो सके, अपने अधिकारों के लिए इस ब्रिटिश साम्राज्य से मांग कर पाए। ठीक है। लाला हरदयाल याद है ना आपको, वो सोहन सिंह भाकना भी इसी में थे। सोहन सिंह भाकना जो अध्यक्ष थे इसके। उपाध्यक्ष आप मुझे बता दो एक बार, कोई शानदार बच्चा तो जरूर बताएगा, कुछ नहीं बहुत सारे बताएंगे। तो उपाध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष तो ये हो गए, उपाध्यक्ष थे प्यारे बच्चे, जिन बच्चों को याद आए होंगे, एकदम से याद आए होगा नाम, केसर सिंह थतगढ़। क्या बोलोगे? केसर सिंह थतगढ़ थे। कामागाटा मारू क्या है? कामागाटा मारू क्या है? तो एक औद्योगिक केंद्र है ये, एक बंदरगाह है, एक जहाज है या फिर एक द्वीप है। दरअसल में ये एक जहाज है जो कहाँ जा रहा था आपके, अगर बात करते हैं, एक पंजाबी व्यक्ति थे, उन्होंने इसको खरीदा और ये पंजाब से कनाडा जा रहा था, लेकिन कनाडियन, कनाडा के लोगों ने वहाँ कुछ लोगों को उतार करके इनको वापस कर दिया, इन पर गोलियां चला दी गई। ये कांड है आपका 4 अप्रैल 1914 को ये चला था आपका प्यारे बच्चे, और 1914 के अंत में शायद आपका सितंबर अक्टूबर तक ये पहुंचा वहां पर और इन पर गोलियां वहां पर दाग दी गई। तो ये कामागाटा मारू क्या था? एक जहाज था, एक आपका क्या था?
आगे आएंगे नेक्स्ट। गांधी जी का चंपारण आंदोलन था। गांधी जी का जो प्यारे बच्चे चंपारण आंदोलन था वो क्या था? <laughs> हरिजनों के अधिकारों की सुरक्षा हेतु था, सविनय अवज्ञा आंदोलन था, हिंदू समाज की एकत्रता बनाए रखने के लिए था, या नील कर्मियों की समस्याओं के लिए था। जानते हैं ना, वहां तीन कठिया प्रणाली थी, तीन बटे बीस भाग पर खेती करनी जरूरी थी, ठीक है। राजकुमार शुक्ल जो गांधी जी से मिले थे, उन्होंने गांधी जी से प्यारे बच्चे क्या किया आपका, गांधी जी से निवेदन किया कि आप चलें, और राजकुमार शुक्ल के कहने पर गांधी जी वहां पहुंच गए थे। और ये गांधी जी का पहला आंदोलन भारत। खेड़ा सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? जो खेड़ा सत्याग्रह है उसका संबंध किस राज्य से है? महाराष्ट्र से, गुजरात से, केरल से या फिर तमिलनाडु से? क्या बोलेंगे भैया? गुजरात से संबंध। तो आप लोगों को पता होगा अहमदाबाद मिल मजदूर था गांधी जी का। वहीं गांधी जी को पता चला गुजरात में किसानों की जो फसल बर्बाद हो गई है, लेकिन सरकार उनसे जो है मांग कर रही है, टैक्स की, कर की मांग कर रही है, लगान की मांग कर रही है। तो उस लगान के लिए इन्होंने लोगों को वहां पे जागृत किया कि आप सत्याग्रह का पालन करो। तभी वल्लभ भाई पटेल जी अपनी वकालत छोड़ करके इसी खेड़ा सत्याग्रह में, क्या बोलते हैं, कौन कौन व्यक्ति थे इसमें? एक तो वल्लभ भाई पटेल जी थे, वल्लभ भाई पटेल जी थे, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल जी थे, और एक थे इसमें याज्ञिक जी। क्या बोलोगे? याज्ञिक नाम याद रखेंगे। ये कौन थे आपका? ये भी प्यारे बच्चे आपका शामिल रहे किसमें? खेड़ा में। ये दो व्यक्ति मतलब मुख्य लीडर रहे थे इसमें, याज्ञिक और पटेल साहब। इंदुलाल याज्ञिक इनका पूरा नाम था, इंदुलाल याज्ञिक और वल्लभ भाई पटेल। जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था। प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था किसको? जवाहरलाल नेहरू को, महात्मा गांधी को, सी आर दास को या फिर फजलुल हक को। तो कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट लिखने का किसको सौंपा गया था कार्य? ये महात्मा गांधी जी को सौंपा गया था। याद है जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919, क्या बोलोगे? तेरह अप्रैल 1919 भैया जी। और यही दिन था बैसाखी का, बैसाखी का। और किसकी गिरफ्तारी हो गई थी? विरोध कर रहे थे रॉलट एक्ट का। किसका? जो काला कानून था, बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील, उसके विरोध में डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी हो गई। गिरफ्तारी का प्यारे बच्चे जो भीड़ आई उस पर आदेश किए गए माइकल ओ डायर और जनरल डायर के द्वारा निहत्थी भीड़ पर गोलियां चलाई गई। इसमें जो जांच समिति बनी थी उसको बोलते हैं हंटर समिति। तो एक बार बोलेंगे हंटर जो समिति है प्यारे बच्चे, हंटर समिति में कितने मतलब सदस्य थे? आठ सदस्य थे। भारतीय कितने थे? भारतीय तीन थे इसमें। क्या बोलोगे? इसमें भारतीयों की संख्या थी तीन। एक तो थे चिमनलाल सीतलवाड़, क्या बोलोगे?
चिम्मन लाल सीतलवाड़ थे प्यारे बच्चे इसमें। एक साहबजादा सुल्तान थे, क्या बोलोगे? साहबजादा सुल्तान थे इसमें, और एक थे इसमें जगत नारायण। क्या बोलोगे? जगत नारायण थे। क्या बोलेंगे? जगत नारायण थे। निम्न में से कौन सा एक असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण नहीं था? असहयोग जानते हो ना, गांधी जी ने जब देश से वादा किया कि मैं आपको एक वर्ष में आजाद करा दूंगा, 1 अगस्त 1920 को। खिलाफत का प्रश्न, नमक कानून, पंजाब में अत्याचार या फिर रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट तो एक कारण था, नमक कानून क्या एक कारण था? नमक कानून तो बहुत बाद में आया, दांडी के समय की बात है। पंजाब में अत्याचार और खिलाफत जो 1919 में चल रहा था, इन सब के विरोधी थे कौन? आपका प्यारे बच्चे। असहयोग को शुरू करने के लिए गांधी जी ने प्रस्ताव लिया, क्योंकि पंजाब में अत्याचार हुआ किसानों पर, जलियांवाला बाग हुआ, रॉलेट हुआ, आपका प्यारे बच्चे, ये सभी कारण थे, नमक नहीं था। किनके नेतृत्व में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई? एचआरए कानपुर में बना, सचिंद्र सान्याल जी इसका नेतृत्व कर रहे थे 1924 कानपुर। और यही प्यारे बच्चे एचआरए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ये बन गया HSRA Hindustan socialist republican association. कब बना था? 1928 में। कौन? चंद्रशेखर आजाद जी इसको लीड कर रहे थे और भगत सिंह भी इसी में सहयोगी थे। और इसके साथ में आपका नवयुव सभा को इन्होंने अपनी 1926 में जो बनाई जोड़ लिया था। अब मुझे एक बार बताएं कौन से मैदान में घोषणा हुई थी? तो आप याद रख लेना फिरोजा शाह। तो अब क्या बोलते हैं हम, अब इसका नाम हो गया अरुण जेटली जी के नाम पर। निम्न घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों का सही उत्तर दीजिए। बोलेंगे साइमन आयोग की नियुक्ति, जलियांवाला बाग हत्याकांड, महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा और फिरोज सहता की, फिरोज साहब मेहता की मृत्यु। बोलेंगे भैया। तो साइमन आयोग का कमीशन को गठित किया गया 1927 में, जलियांवाला बाग 1919, महात्मा गांधी जी की जो दांडी यात्रा है आपका प्यारे बच्चे, इसको हम बोले तो 1930 हो गई, और फिरोज शाह मेहता 1916। याद है मैंने आपको कहा था कांग्रेस का नरम दल और गरम दल एक इस वजह से हुआ क्योंकि गरम दल के विरोधी फिरोज शाह की मौत 1916 में हो गई, इसीलिए वहां पर आपका नरम दल और गरम दल 1916 के कांग्रेस अधिवेशन में एक हो गई, इसीलिए वो चीजें आपको रिलेट करनी चाहिए। तो क्या हो जाएगा? 4 2 1 और 3, 4 2 1 और 3 हो जाएगा और एकदम से सही आंसर ये।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी की दांडी यात्रा के विषय में असत्य है? असत्य कथन ढूंढना है। यह पूर्णतः एक पैदल यात्रा थी। साबरमती आश्रम से आरंभ होकर इसका समापन दांडी में हुआ। साबरमती आश्रम से शुरू समूची यात्रा 24 दिनों में पूरी हुई और इसकी शुरुआत 15 मार्च 1930 को हुई। एकदम गलत है, 15 मार्च नहीं, 12 मार्च 1930 को ये शुरू हुई थी और 6 अप्रैल 1930 तक ये चली थी। नेक्स्ट, प्रथम गोलमेज सम्मेलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन एक सही नहीं है? गोलमेज सम्मेलन जानते हो ना, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड थे। भारतीयों के लिए तीन बार गोलमेज सम्मेलन हुआ, 1930, 1931, 1932। तो क्या बोलेंगे, यह वर्ष 1930 में आयोजित हुआ था पहला, ठीक है। इसे साइमन आयोग की रिपोर्ट पर चर्चा करनी थी, ठीक है। इसका आयोजन लंदन में हुआ था, ठीक है। कांग्रेस नहीं गई थी पहले, कांग्रेस ने प्यारे बच्चे सिर्फ दूसरे में भाग लिया। क्या बोलोगे? डी वाले सारे बच्चे, बी क्यों लिख रहे हो भाई? कांग्रेस, कांग्रेस मैंने कितनी बार आपको बताया है, पहला, दूसरा, तीसरा, कांग्रेस ने सिर्फ दूसरे में भाग लिया है। पढ़ते नहीं हो सारे कुछ ऑप्शन को। बहुत बढ़िया, चलो भाई आएंगे नेक्स्ट। निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू और मदन मोहन मालवीय। महात्मा गांधी जी ने लिया, सरोजिनी नायडू ने लिया, मदन मोहन मालवीय ने, मौलाना आजाद इसमें नहीं थे। इसमें गांधी जी के करीबी अगर हम बात करें, देवदास गांधी भी थे इसमें, घनश्याम दास बिड़ला भी थे, मैं आपको बता दूं, देवदास घनश्याम बिड़ला भी इसमें थे, लिख लेंगे, घनश्याम दास बिड़ला इसमें थे, ठीक है, और एनी बेसेंट इसमें थी। और याद है ना आपको, मैंने एक दिन आपको प्रैक्टिस सेट में बताया था, एनी बेसेंट और मदन मोहन मालवीय है खुद के खर्चे पर, और एसएससी ये क्वेश्चन पूछ चुकी है, कौन ऐसा व्यक्ति था जो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में खुद के खर्चे पर गया था? समझ रहे हो, कितने खुददार आदमी होंगे। <laughs> बहुत बढ़िया। तीनों में कौन गया भैया? तीनों में तेज प्रताप सकरू गए, आपका जयकर गए, भीमराव साहब अंबेडकर गए, तीनों में गए हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे 1942 में? चैम्बरलेन, चर्चिल, क्लीमेंट एटली या फिर मैकडोनाल्ड था? बोलेंगे भैया। आज ही ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया है शुरुआती दौर में। बहुत बढ़िया। मीरा बेन भी गई थी, महाकाल का लाडला स्पीकर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। अरिसा सैफी कह रही हैं my best teacher, मेरे बच्चा, thank you, thank you बच्चों। <clears throat> भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे चैम्बरलेन, चर्चिल, क्लीमेंट एटली या फिर मैकडोनाल्ड। क्या बोलोगे? चर्चिल थे। कौन थे आपका? चर्चिल थे। आईएनए के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था। आईएनए के अधिकारियों पर, आईएनए मतलब आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया। और आज़ाद हिंद फौज के वो प्यारे बच्चे अधिकारी कौन थे? तो लाल किला मुकदमा चला, लाल किले को तोड़ दो, आज़ाद हिंद फौज के साथियों को छोड़ दो। तो एक तो गुरबख्श थे, क्या बोलोगे? गुरबख्श सिंह थे इसमें, ठीक है। एक शाहनवाज खान थे इसमें, क्या बोलोगे? शाहनवाज खान थे, ठीक है, शाहनवाज खान थे। और एक थे आपका प्रेम कुमार सहगल, क्या बोलोगे? प्रेम कुमार सहगल थे। नेक्स्ट, नीचे कुछ स्थानों की सूची दी गई है, उसका नामोल्लेख कीजिए जहां भारत छोड़ो आंदोलन में समांतर सरकारों की स्थापना की गई थी। यानी भारत छोड़ो आंदोलन चला और देश में कई जगह ऐसा हुआ, उन्होंने बोला हम अपनी सरकार चलाएंगे, ठीक है। और लोगों को उसके लिए प्यारे बच्चे उन्होंने डायरेक्शन भी दिया। तो बलिया में याद करो, पुराने छात्र होंगे, मैंने चित्तू पांडे जी के बारे में आपको बताया है, बागी बलिया की धरती चित्तू पांडे 1942। और सतारा याद है, सतारा में कौन थे? क्रांति सिंह थे, क्रांति सिंह नाना पाटिल थे। ये दो जगह सरकारें बनी थी, एक और दो, बलिया और सतारा। बलिया उत्तर प्रदेश, सतारा महाराष्ट्र। लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था। लाल कुर्ती दल उन्नीस सौ उनतीस का है। खुदाई खिदमतगार इसको हम बोलते हैं प्यारे बच्चे, क्या बोलते हैं? खुदाई खिदमतगार के नाम से हम इसको जानते हैं। और ये आप एक बार बताएंगे कि इसको संगठित किया गया था क्यों? स्वतंत्र पख्तूनिस्तान बनाने के लिए, पाकिस्तान का सृजन निश्चित करने के लिए, अंग्रेजों को निकालने के लिए। एकदम से ठीक है, अंग्रेजों को भारत से निकालने के लिए इसका गठन किया गया। जानते हो ना लाल कुर्ती के संस्थापक कौन है? अगर जिन बच्चों को नहीं पता तो वो लिख सकते हैं इस बात को। वो कौन थे? सीमांत गांधी हैं, खान अब्दुल गफ्फार खान जिनको आप बोलते हैं, फ्रंटियर गांधी जिनको बोलते हैं, जो पहले भारत रत्न पाने वाले विदेशी हैं 1967 में जिनको भारत रत्न मिला था। भारतीय स्वाधीनता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। गांधी इरविन समझौता, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, भगत सिंह की फांसी और पूना समझौता। इसको तो वो बच्चा कर सकता है जिसने मेरी भगत सिंह की क्लास सुनी।
गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931। मैंने आपको कहा था भगत सिंह जी के लिए गांधी गांधी जी और इरविन के बीच क्या चर्चा हुई थी जब क्वेश्चन पूछा गया था। ये प्यारे बच्चे आपका अगर हम बात करें मार्च के अंत में था, 31 मार्च 1931, और भगत सिंह जी को फांसी हुई आपका 23 मार्च 1931, 23 मार्च 1931। पूना समझौता हुआ है 24 सितंबर 1932। ठीक है प्यारे बच्चे, पूना समझौता के लिए हमेशा याद रख लेना सांप्रदायिक पंचांट, कभी मत भूलना। कम्युनल अवार्ड जिसको बोलते हैं हम, सांप्रदायिक अवार्ड या फिर बोले कम्युनल अवार्ड, कम्युनल अवार्ड। ये दो वोट का अधिकार दे दिया गया था ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड के द्वारा, जिसके द्वारा प्यारे बच्चे आपका क्या बोलते हैं, फिर गांधी जी ने यरवदा जेल में क्या कर दिया था, आपका विद्रोह कर दिया था। तो क्या बोलेंगे भैया, क्या हो जाएगा इसका देखना जरा, एक तीन और दो और चार, एक तीन दो चार, एक तीन दो चार हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका संबंध कानपुर षड्यंत्र से नहीं है? निम्नलिखित में से किसका संबंध कानपुर षड्यंत्र से नहीं है? कानपुर षड्यंत्र मतलब कि कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र इसको हम बोलते हैं, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ कुछ लोग जासूसी के लिए इकट्ठे किए गए थे। ऐसे डांगे है, श्रीपाद अमृत डांगे, मुजफ्फर अहमद, नलिन गुप्ता, मुजफ्फर अहमद भी है, जयप्रकाश नारायण नहीं थे उस समय। क्या बोलोगे, ये 1924 का कांड है। क्या बोलोगे, इसमें शौकत उस्मानी जैसे लोग थे। क्या बोलोगे, फिर बाद में ये सब लोगों को चार चार वर्ष की सजा भी हुई थी। शौकत उस्मानी है इसमें, चेट्टियार थे, क्या बोलोगे, चेट्टियार थे, और एक प्यारे बच्चे इसमें थे गुलाम हुसैन। ये सरकार की जासूसी के लिए बनाए गए लोग, लेकिन बाद में खुलासा हो गया, इनके एक साथी ने इनके खिलाफ गवाही दे दी। हम हैं बलिया से, हम हैं बलिया से। <laughs> एकदम से किसी भी नाम आ जाता है ना, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का, किसी जिले का नाम ले दो तुम, अभी अयोध्या नाम आ जाए, एकदम से कहते हैं हम हैं जी अयोध्या से। <laughs> बोलो भाई फटाफट से। ब्लैक होल की घटना का वर्णन निम्नलिखित में से किस बंगाल के किस स्थानापन्न? ब्लैक होल जानते हो ना प्यारे बच्चे, 20 जून 1756 सिराजुद्दौला ने क्या हाल किया था अंग्रेजों का, ये हॉलवे ये खुद दबा हुआ था इसमें, इसी ने जिक्र किया था। चलो बहुत बढ़िया, बताओ एक बार क्या हाल चाल है तुम्हारे। चलो भाई आज की क्लास खत्म हुई, और मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ प्यारे बच्चे, परसों स्टेटिक जी के तन मन धन से तैयार रहना। तन मन धन समझते हो, जितना मतलब बच्चों तक पहुंचा सकते हो उस तन मन धन से तैयार, उस क्लास के लिए तुमको काम करना है जबरदस्त, जहां कहीं पहुंचा सकते हो अपने एफर्ट से, तुम्हारी ताकत की जरूरत है। <laughs> तो वो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट क्लास जिस भी बच्चे तक पहुंचेगी उनके लिए बहुत ज़रूरी वो क्लास साबित होगी, क्योंकि स्टेटिक जीके से अटपटे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं।
भैया जी सुनिए ना, सुनाइए ना भैया। <laughs> चलो भाई कुछ सुनाता हूँ मैं तुम्हें, सुनो ध्यान से सुनना। सुनाओ या नहीं सुनाओ ये बताओ, गर्मी में भी मर लिया यार। <laughs> चलो भाई, बात है, आसमान से भी ऊंचा अपना लक्ष्य बनाऊंगा, खुद अपनी मंजिल ढूंढूंगा, अपने नस्क बनाऊंगा। वीर चले जिस राह कभी थे, वीर चले जिस राह कभी थे, उसी राह निकलूंगा मैं, उसी राह निकलूंगा मैं, और सत्य अहिंसा संविधान को ही आदर्श बनाऊंगा। गर्दिश तूफान सुनामी फिर चाहे आ जाए, लेकिन टस से मस ना हो जो खुद को, मैं वो वृक्ष बन जाऊं। दूर कहीं हो या मुश्किल हो या फिर नामुमकिन ही हो, किसी इंतजार में बैठे बैठे मैं नहीं अस्क बहाऊंगा। अस्क मतलब आंसू। साथ कोई हो या ना हो फिर मैं अकेले लड़ लूंगा। कर्म से जाने दुनिया मुझको ऐसा अक्स बनाऊंगा। भले बली हो जाऊं जंग में, पलट नहीं देखूंगा, पर मैं महाभारत से अभिमन्यु सा, महाभारत से अभिमन्यु सा खुद को दक्ष बनाऊंगा मैं। तो तुम लिखना अपनी पंक्ति में और इसको बार बार पढ़ना, ये बहुत अच्छी है, ऊर्जा संचारित करने वाली है। अपना ख्याल रखिए बहुत सारा, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं क्लास आपको कैसी लगी, कितने क्वेश्चन आप लोग कर पाए। अपना ख्याल रखें बहुत सारा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। और जो आपने मेहनत की है ना प्यारे बच्चे, जो तुम मतलब प्रयास कर रहे हो, जिसने दिल से प्रयास किया है ना, और जो दिल से करता है, कहते हो कि उसके साथ मतलब प्रकृति हो जाती है। दिल से जो मेहनत करेगा उसके साथ प्रकृति होगी। और तुम किसी छलावे के साथ तैयारी कर रहे हो, खुद को धोखा दे रहे हो, प्रकृति धोखा देगी, ये सोच लेना। तो अभी भी नहीं करते थे, आज शुरू कर दो। आगे आने वाली परीक्षाओं में होगा, अब नहीं होगा, आज नहीं तो कल होगा, ठीक है। हर संकट का होगा। तो अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती। Thank you.